कुछ नमस्कार दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे केरान सामान ज्यान के बारे में यात रखिए इस पर लोग एक बहुत बड़ा पार्ट खतम कर चुके हैं और लाश्टी हम लाश्टी टॉपिक हम लोग बात कर रहे हैं तो इसमें आपका भारत का इतियास वीसुक ऊगई, सामान बग्यान हो गई उसके बाद बेग्ञान इवं पुरदगी की कंप्यूटर, इस सब के बारे में वे आज हमें बात करने ही पारम पर एक सामान ग्यान के बारे में इससे पहले आपको एक बात बता देना चाहता हूं कि अगर आपके पास सुविधा है और आप खरीद सकते हैं तो इस बुक्स को खरीद लें आपके पास अगर मिल रही हो तो आसपास क्योंकि इससे अगर आप पढ़ लेते हैं तो आपका SSC Railway Bank जो भी इस तरह की एकजाम होते हैं इन्हें तो आप कवर कड़ ही लेंगे साथ में आप कापियत तक State PCS Prelims भी इसे पढ़कर दे सकते हैं और निकल भी सकता है आपका Civil Service के लिए आप कापी कुछ questions solve कर सकते हैं लेकिन आप सभी जानते हैं कि विना NCEIT के कुछ नहीं उखड़ता है उसमें तो अगर आपको Civil Service की तैयारी कर रहे हैं तो NCEIT आपको पढ़ना जरूरी है NCEIT का दूसरा कोई बेकल्ब भी आपके सामने नहीं है तो अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो समय रहते हुए उन्हें भी पढ़ लें वैसे भी हम लोगों के द्वारा भी आपकी NCEIT कबर की जा रहे हैं तो उन्हें भी आप लोग देख सकते हैं तो आज की इस क्लास में लोग क्या-क्या कबर करेंगे पुरुसकार देखेंगे समान देखेंगे इन सभी का एक परिचे देखेंगे और यह स्थाई आकड़े हैं आपके और काफी अप्डेट करकर भी बता देंगे आपको ठीक है जो 2019 का भारत रतन है ज्यान पीर पुरु नोबल पुरुसकार हैं उनके बारे में भी हमने विस्तार से बात की हुई है एक बहुत अच्छे से सामान परचर भी देखा हुआ है जिससे आपका कोई भी कुश्चन्स गलत नहीं हुगा और यह इस्पेशल बीडियो पुर आई-एस-पी-स वाली प्लेलिस्ट सूची मे की बात करेंगे हम लोग ज्यानफीट पुरुसकार विजेताओं की बारे में बात करेंगे उसके बाद हम लोग सरस्ति और ब्यास सम्मान से विवोसित साहितकारों की बारे में बात करेंगे ब्यास सम्मान से सम्मानित साहितकारों को देखेंगे दादा साहब फाल के पुरुसकार से सम्मानित ब्यक्तियों को भी हम लोग देखेंगे नोबल पुरुसकार को एक समान जानकरी इसमें भी हम लोग बात कर लेंगे रेमन मैक्सेस पुरुसकार के बारे में भी बात कर लेंगे उसके बाद पुलिजिजर ग्रैमी मिस यूनिवर्स मिस इंडिया मिस वाल्ड पुरुसकार और उसके बाद आसकर पुरुसकार के बारे में भी हम लोग बात करेंगे कुछ मत्मूर्ट पुस्टकें देखेंगे और उनके लेखक भी देखेंगे पुस्टकें भी देखेंगे और लेखक भी देखेंगे यादर कि यह सभी cover हो जाएंगे उसके बाद हम लोग एक questions की series चिलाएंगे हल subject के कम से कब 500 से 1000 questions solve करेंगे उसमें भी आपकी मत्पूर्ण जो बुक्स हैं उनके बारे में बात करेंगे उनके जो लेखक हैं उनके बारे में भी बात करेंगे संचेप, सब्द संचेप का बारे में जानेंगे हम लोग जो मत्पूर्ण तिथी हैं आपकी सब्ता हैं और बर्स हैं और दसक हैं कुछ जानदा ही विस्तार से अवग परना है तो महत्पोंट संग्रतनों की नाम से प्ले लिस्ट में सूची बनी हुई है उन्हें आप लोग देख सकते हैं और मैं इतना कह सकता हूँ कि अगर आपने उन्हें कवर कर लिया तो आपका कोई भी questions नहीं चूटेगा फिर चाहे वो civil service में से आए civil service में आए बहुत विस्तार से समझाए गया हूँ फिर चाहे आपका विस्तो स्वास्त संगटन हो या फिर UN हो सभतराष्ट संग हो इस तरह एक जो भी संगटन अंतराष्टी और अंतराष्टी संगटन सब की बारे में बात की गई है विस्तो में पित्थम यह आपका सामान गया रहे जनरल नौलिज के इसाब से इने भी देखेंगे विस्तो में सरवादिक बड़ा छोटा और लंबा और उंचा इससे भी आपके questions आते रहते है विस्तो की पिरमुक समाचारी एजेंसियां देखेंगे हम लोग विविन्न देशों की पिरमुक राजनतिक दल विस्तो विस्त यात्री उनकी उपलब्दियां भी देखेंगे हम लोग विस्तो के साथ नई आश्चे अजूबिय जो कहते हैं आप लोग उन्हें देखेंगे भारत में पितम, भारत में सरवाधिक बड़ा, लंबा, उंचा यह आपका जनरल नॉलिज के साथ से देखेंगे महापुरसों की जैनतियां और प्रमुक उसके बाद प्रमुक ब्यक्तियों के उपनाम देखेंगे प्रमुक ब्यक्तियों का समाधी स्थल भी हम लोग जानेंगे एक बात आप लोग हमेशा याद रखें इस सामान ग्यान के लिए मुझे नहीं लगता है कि आपको अप पैसे खरच करने की जरूरत पड़े या फिर कहीं आपको जाने की जरूरत पड़े मद्ध प्रदेश को इतने बिस्तार से पढ़ा चुका हूँ कि जितने भी MPPST में कुश्चन पोचे जाएंगे वो सभी आपके कवर हो जाएंगे उससे और मद्ध प्रदेश के लिए इतना इतना मटेरियल उपलब्द करवा चुका हूँ कि आप MPPST प्रिलिम्ट और मैस निकाल सकते हैं ठीक है और NCEIT कवर होने के बाद आप सेविल सर्विस भी निकाल सकते हैं और बाकी टेक्स्ट बुक जो महत्पून है आपके लिए जैसे M. Lakshmikanth इन पर भी काम चल रहा है कुछ दिन में इनके भी लेक्चर आपको पूरे मिल जाएंगे कंप्यूटर सामान गयान आपका पूरा विस्तार से पढ़ा दिया गया है मुझे नहीं लगता है कि आपका आपका कोई टॉपिक बचता है और जो भी टेस्ट आप चलेंगे आपके जिनसे आपको और भी फायदा होगा तो चलिए इसमें हम लोग क्या देखेंगे पारंपरिक सामान गयान पूरुसकार सम्मान एक परिचय देखते हैं सबसे पहले यह आपके इस्थाई आंकड़े हैं कैसे हैं इस्थाई आंकड़े हैं और यह आपके बदलेंगे नहीं इसलिदी आपको क्या करना है कि इन्यायाद रख लेना है और जो आएस्था यांक्डे होतें उन्हें आपको क्या करना है Current से Update करते रहना है राश्टी ये पुरुसकार ये आपके पुरुसकार है नाम हो गये जो संस्थभ पिदान करते है इंपुरुसकारों को उस सस्ता का नाम हो गया पुरुसकार का विवरन यानि कि जिस छेत में दिया जाता है वो जब से दिया जा रहा है उसका नाम हो रासी यह रासी भी आपकी बदलती रहती है इसलिए इसके बारे में जांदा कुश्चन्स भी नहीं पूछे जाएंगे जब अपडेट होती है तभी पूछ सकता है उसी बर्स में लेकिन इससे इस्थापना बर्स भी इससे पूछा जाएगा तो सबसे पहले आप देखते हैं भारत रतन को इसे कौन देता है भारत सरकाद देती आपकी कला साहित्य बिज्ञान सारुजनिक सेवा या फिर जीवन में आसाधारन एबं अतियुत्तम कोटी की उखलब्दी के लिए दिया जाता है आपका भारत रतन आपने देखा है अटल विहारी बाचपरी साब को आपके मिला 2015 में उसके बाद आपने 2019 में देखा 2019 में आपके भूपेंद हजारी का उसके बाद आपके आपके उनका क्या नाम है राष्ट्पती साहब राष्ट्पती साहब एक से ग्रेंड रोक जाएए भूपेंद हजारी क्या होगा है पेड़ो मुखर जी साहब आपके राष्ट्पती और नाना जी देशमुख भूपयन हजारी का पेड़ों मुकर जी नाना जी देशमुख इनके बारे में विस्तार से हम लोग बात करेंगे अभी तक जितने भी भारत रतन मिले हुए हैं जन्भी व्यक्तियों को उनके बारे में बात करेंगे अभी अभी एक सामान जानकारी आप लोग सबसे मत्पूर्ण पुरुसकार है भारत सरकारी करमचारी जेवारा की गई सेवा से किसी भी ही चित में उत्किष्ट सेवा कि लिए दिया जाता है 19C 이용 t से ये भी दिया जारा है आपका बारतिये ज्नत्रोपार Tout Jewish प्रोषकार ये आपका भारतिये ज्नत्रोप्र लुखर्णी के दिया जाता है देश की माननता पर आप किसी भी भारती ये भासा में उपलब पितिष्टि साहितकार द्वारा कियेगे उत्कृष्ट येवुदान के लिए दिया जाता है ये आपका 1965 से दिया जा रहा है इसमें आपका 11 लाग रुपिय रासी दी जाती है मूर्ती देवी पुरुष्कार ये भारती ज्यान पीट के द्वारा दिया जाता है भारती जीवन के सस्वत मूलों को भारने के लिए किसी भी भारती भासा या फिर अंग्रेजी में रचित साहित पर दिया जाता है ये आपका 1983 से दिया जा रहा है एक लाग रुपिया इसके तहट दिया जाता है साहित अकादमी पुरुष्कार ये आपकी साहित अकादमी के दिवारे दिया जाता है अंग्रेजी सहत आपकी जो भारती है समिधान में 22 बासा है इनके गत पांच बरसों में पिकासी तुथकृष्ट रचनाओं पर दिया जाता है ये आपका 1915 से दिया जा रहा है एक लाक रुपी इसके तह रासी आपकी मातपूर नहीं है इसमें आपका एपूच सकता है इस्थापना या फिर किस चित में दिया जाता है और किस के द्वारां दिया जाता है ये आपके questions बन सकते हैं सरसुती संबान ये आपके के के बिड़ला फाउंडेशन के द्वारां दिया जाता है आठवी अनसूची में जो आपकी 22 भासा हैं सामिल है इनमें से किसी भी भासा में गत्त 10 बरसों में पिकासित उस्तकरिष्ट साहितिक किर्थी पर दिया जाता है 1991 से ये दिया जा रहा है इसके तहट 15 लाक रुपी रासी दिया रहे है वाजश्पती पुरुसकार ए भी के के बिड़ला फाउंडेशन के द्वारां दिया जाता है संस्कित साहित में विशिष्ट और एबं उल रिखनी ये योगदान हिता जाता है ए वी आपका 1991 से इंद दिया जा रहा है bit 5,9,00,00,000 रुपी इसकी तहे दिया जाता है संकर पुरुसकार क्या संकर पुरुसकार आपके बिड़ला फाउंडेशन के दुआ दिया जाता है गत 10 बरसों में पेकासित भार्तिये दर्शन कल संस्किती पर उत्किष्ट रचना ही तू दिया जाता है 1991 से ही दिया जा रहा है इसके ताहित एक तसमलों 5 लाक यानि की डेड़ लाक रुपे रासी दी जाती है पर ब्यास संबान या आपके के के बिड़ला फाउंडे संग को द्वारन दिया जाता है गत 10 बरसों की यहुदी के करीब आपकी रासी दी जाती है पर है आपका बिहारी पुरुसकार यह भी आपके के के फिड़ला फाउंडे संग के द्वारा दिया जाता है राजिस्थान के हिंदी इवं राजिस्थानी भासा के लेक्षकों के पुरुसकार यह तू दिया जाता है 1990 में इससे भी कितने 2,00,00 रुपे हैं उसके बाद है आपका आंगे चलते हैं भारत-भारती पुरुसका सम्मान भारत-भारती सम्मान यह आपका उत्तरपिदे हिंदी संस्थान द्वारण दिया जाता है साहत्र सेजन इवं हिंदी की एनवर्द सेबा एतु देते हैं 1986 से दिया जा रहा है दो दसम्मलाव 5,00,00 रुपे दिया जाता है एक बाद सम्मान यह आपकी मत्विदे साहत परिशत द्वादन दिया जाता है उर्दी भासा में उत्कृष्ट रचनात्मक लेखन एतु दिया साहत एक दसम्मलाव 59,00,00 रुपे यानि की 1,59,000 रुपे दिया जाता है पुरुसकार सरला संबान यह आपका उडिसा साहत दकादमी के द्वारां दिया जाता है उडिसा साहत के विकास में सराजनी यह उगदान के लिए दिया जाता है 1980 से दिया जा रहा है इसके तहट 30,000 रुपी रासी के रूम में दी जाते हैं पुर आपका निज्या भनोत पुरुसकार निज्या भनोत पैन एम इस मारक निदी द्वारां दिया जाता है अत्याचार के खिलाब आवाज उठाने एबं संगर्ष करने वाली साहिसी महलाओं क आपके फैमीना पत्तिका की द्वारां टाइमस ओप इंडिया गुरुप की द्वारां दिया जाता है भारतिय यह उत्तियों के सारेरे केवं बोद्धिक सुंदर को सम्मानित करने के लिए 1994 से यह दिया जा रहा है असोब चक किर्ति चक और सौर चक यह आपकी भारत सरकार क गोपाल रतन कौन सा है गोपाल रतन यह आपके भारत सरकार के द्वारां देश में सबसे अधिक दूद देने वाली गायों और बहेंसों की स्वामी को दिया जाता है यह आपका उन्निस सोचपन से दिया जा रहा है इसके तहत 5,000 रुपी रासी दी जाती है किर्सी पंडित पुरुसकार भारती किर्सी अनुसंधान परिश्यत के द्वारां दिया जाता है पिती एकड अधीक तम उपज पैदा करने वाली किर्सकों को दिया जाता है उन्निस सो नंचास से दिया जा रहा है इसके तहत 5,000 रुपी दिया जा रहा देते हैं याद रखिए रासी कभी म अत्मूर नहीं होती है जिसे पुरुसकार मिलता है उसके लिए रासी कोई मायने नहीं रखते हैं मैं रहता है पुरुसकार समझ रहें डॉक्टर अंबेड कर अंतराश्टी है पुरुसकार यह आपकी भाहरा सरकार देती है सामाजीक फरीवर्तन तथा दलीतों के उद्धा में बिशित ब्शुमів का निवाने वाले कीलिए निया जाता है उन्नीस सो निया जाया है इसके तहीत पंदरhig लाग रूपी दिया जाता है पर सब्सक्राइब दिया जाता है। फिर आपका ललित कला अकादमी पुरसकार। ये आपकी ललित कला अकादमी की द्वारें दिया जाता है। कई बार पूच लिए गया हैं तो इन्हें याद रखिए। और बैसे भी आपका MP Special MPPSC में जानदा MP का ही आता है। अगर आपके 100 questions आते हैं तो उनमें से 50-55 questions आपके MPPSC में MP सामन ग्यान यानि MP Special से ही पूच लिए जाते हैं। तो इसलिए आपका इतना पिस्तार से पढ़ा दिया गया है MP कि मुझे नहीं लगता है कि अब आपका questions कोई छूटेगा। अच्छे से पढ़ लें से। राष्टी इस्तर पर जन जाती है लोग कला के विकास में उन लेकनी है एकदान ही तू। ये आपका 1983 में से सुरू हुआ है एक लाग रोपे इसकेता है दिया जाता ह कालिदा सम्मान ए मदविदे सरकार देती है रूपारंकर कला किछित में नहात्मक सेष्टा ही तू देता है 1980 से दिया जा रहा है दो लाग रोपे इसके तहट रासी दी जाती है तानसन सम्मान मदविदे सरकार द्वारा सास्तिय संगीत गायन एबं बाद वाद किछित में उतकर्ष्ट तक एबं निष्टा ही तू दिया जाता है 1981 से 1.5 लाग रोपे इसके तहट दिया जाता है पर आपका लता मंगेश कर सम्मान ए मदविदे सरकार द्वारा सोगम संगीत के छेत में मत्पूर एउदान के लिए दिया जाता है ये आपका 1984 से दिया जा रहा है दो निष्टान के लिए दिया जाता है 1970 से दिया जा रहा है 10 लाग रोपे इसकित है दिया जाता है राष्टी फिल्म पुरुसकार सूचना एवं प्रसाण मंत्रा लाए भारत सरकार मिलकर देती है भारतिये फिल्मों में उच्छस्तरिये सौंदरबूद तकनीकी कुसलता तथ सिक्छा पर्द एवं सांस्केतिक मूलों में बिद्धी के लिए दिया जाता है 1905 से दिया जा रहा है कब से 1905 से फिल्म फियर पुरुसकार यह आपका टाइम्स ओप इंडिया गुरुप के द्वारां दिया जाता है पुरुसकार बर्ग में पिदर्शित भारतिये फिल्मो जाता है वीडी गुएन का पुरुसकार आपके इंडियन एक्सप्रेस ग्रूप और न्यूज पिपर्स द्वारां दिया जाता है पतिकार्गता की छित में उलेखनी एवुदान के लिए दिया जाता है 1984 में 3,000,000 रूप इसे दिया जाते हैं 1984 से तुरुगा फर आपके राजीब गांधी सद्वावना पुरुसकार राष्टी सद्वावना पुरुसकार ये आपकी राजीब गांधी समारक निदी से दिया जाता है देश में सांती एवं संबदायिक सद्वाव बढ़ाने में के लिए दिया जाता है इसके तहत 5,000,000 रुपी पुरुसकार की रूब में दीते हैं तिलक पुरुसकार लोकमान्तिलक्स इसमारक ने दी से दिया जाता है समास सिवा की छित में उलेखनी ये वुदान के लिए दिया जाता है एक लाग रोपी इसके ते दिया जाता है फिर आपका इंद्रा गांधी राष्टी अखंडता पुरुषकार कॉंग्रिस के द्वारन दिया जाता है देश की राष्टी अखंडता बनाय रखने की दिसा में अहम भूम कानेवाने के लिए दिया जाता है ये आपका 1985 से में दिया जाता है 85 से इसके तहट 5 लाख रुपी जिया जाता है महतमा गांधी सांधी पुरुषकार भारत सरकार के द्वारा महतमा गांधी की 125 भी बर्सगांट पर पिधानमंती नरसिंभा राव ने इस पुरुषकार की गुशना की थी यह पुरुस्कार, नोबल पुरुस्कार के ढाचे पर होगा 1995 से दिया जा रहा है एक करोड रुपिय इसके तैट दिते हैं संसदी अध्यन सुसाइटी के दवारें तेया जाता है सरप्सिष्ट सांशत को दिया जाता है 1993 से दिया जा रहा है एक लाग रोपे जमना लाल बजाज पुरुसकार जमना लाल बजाज फाउंटेशन के द्वारा दिया जाता है रचनात मकार एवं सामाजी गिरामीड विकास इतु बिग्यान एवं पुरुदूगी की वियोग तथा महलाओ एवं बच्चों के उध्यान एवं कल्याड इतु कि छेत में उल्ले की निये योगदान करने वाली भारती बिग्यानिकों को दिया जाता है 1958 से दिया जा रहा है इसके ताहित पांच लाक रुपी कितना पांच लाक रुपी दिया जाता है रासी की रूमें उसके बाद कलिंग पुरुसकार यह आपके यूनेश कू कि तत्व में कलिंग फाउंडेशन की दिया जाता है बेग्यान को लोग पीए बनाने के लिए दिया जाता है 1952 से दिया जा रहा है 1976 से एक लाक रुपी इसके ताह दिया जाता है धनवंत्री पुरुसकार यह आपकी धनवंत्री फांडेशन के द्वारा चिकिस्था के छित में आजीवन कि चिकिस्था के छित में आजीवन आजीवन सिभाहितु दिया जाता है यह आपकी 1901 तर से दिए जारा है कभ से 1902 से दिया जारा है उसके बाद हॉमी भावा पुरुषकार है यह आपकी भारति परमाडु ऊड़जा विभाग के द्वारा दिया जाता है परमाडवुर्जा के छेत में विश्ष्ष्ट यहुदान के लिए दे जाता है 1990 से दिया जा रहा है पांच लाग रुपी इसके दिया जाता है बिक्रम सारा भाई पुरुषकार या भी आपकी भारतिय अंतरिक चनुसंदान संगतन के द्वारा दिया जाता है अंतरिक चनुस चेत में विश्ष्ष्ट यहुदान हितु दिया जाता है यह आपका 1982 से दिया जा रहा है एक दसम्लों पांच लाक रुपी इसके देते हैं रासी की रूम में कोरियन पुरुषकार राष्टी डेरी अनुसंदान सहस्थान द्वारा भारतिय डेरी के विकास में उलेकनी यह विश्ष्ट विविणन साखाओं में विश्ष्ट यहुदान के लिए दिया जाता है यह आपका 1988 से दिया जा रहा है एक दसम्लों 01 लाक रोपे की रूम में राथी दी जाती है जीडी विडला विग्ज्ञान पुरुष्कार केके विडला फाउंडिशन के द्वारा दिया जाता है बारति विग्ज्ञान को तीस बर्स से कमायू को उच्छिस्तरीय सोथकारियों के लिए पुरुषायत करने हितु दिया जाता है तीस बर्स से कमायू के विग्ज्ञान मंत्राले भारत सरकार द्वारा दिया जाता है विविन खेलों में विशेश उवलब्दी प्राप्ट करने वाले खिलाडियों को दिया जाता है यह आपका 1961 ते दिया जा रहा है पांचलाक रुपे इसके तरह 83 दी जाती है दोड़ाचार पुरुसका खेल विवाग मानौ संसा प्रादन मंत्राले भारत सरकार द्वारा दिया जाता है खेल पिसी इक्षकों को उत्करिष्ट सेवाओं के लिए 1985 से दिया जा रहा है पांचलाक रुपे दे राजीब गांदी खेल पुरुसका और यह आपका खेलों में साराहनी पिदरसन के लिए दिया जाता है पिदरसन प्रुसकार एवी आपका खेलों मानुसंसाधन मंत्राले बारत सरिकार देती है खेल में जीवन वर्की उपलब्दिया हो इतुद दिया जाता है 2002 से दिया जाना है इसके तहित आपका पांच अलाक रुपे रासी के हमें दे दिया जाता है और आपका केके बिडिला खेलुर पुरुसकार बार्थी किर्किट कंट्रोल बोर्ड के द्वारा दिया जाता है बार्थी किर्किट के पिती आसाधान योगदान मैदान के अंदर या फिर बाहर ही तू दिया जाता है 1994 से दिया जा रहा है 15 लाक रुपी इसके तहत रासी दी जाती आपकी आपने लोग बात करते हैं अंतराश्टी ये पुरुसकार के बारे में पुरुसकार हो गया ये और ये संस्था हो गई जिसके द्वारा दिया जाता है जिस छेत में दिया जाता है उसका नाम हो गया ये स्थापना बरस हो गया ये रासी हो गई ठीकर नोवल पुरुषकार ये नोवल फांडेशन द्वारा दिया जाता है स्वेडन सांती नौवे की संसर समती और साहित स्वेडिस की अकाडमी अर्थसास्थ में बैंक आप स्वेडन चिकेसाइबं सरीर विग्यान के चित में नोवल असेम्ली नोवल असेम्ली ओप केरो लेंज का इस्टिट्यूट और भौतिक विग्यान एहुं रसायन विग्यान के लिए रोयल स्वेडन अकाडमी ओप साइंसेस तो आपको यहाँ याद रखना है क्या अलग-अलग वैसे नोवल फाउंडेशन के द्वारां दिये जाते हैं सभी लेकिन अलग-अलग दिये जाते हैं इस स्वेडन में सांती के लिए कौम देता है नोवल नौर्वे की सांसर की समिती साहित के लिए स्वेडिस अकादमी जो अर्थ साष्ट के लिए मिलता है नोबल प्राइच ए बैंक आप स्वेडन देती है चिकेसा इवं सरीर के लिए देता है जो नोबल असेंबली आप केरोलिंस का इंस्टिटीट देती है बहुत एक विज्ञान और रसायन विज्ञान के लिए रोयल स्वेडन अकादमी आप साइंसिस देती है यह आपका सायनती साथ साहित चिकिसा शरीर विज्ञान अर्थ सास्त बहुत तीक और रसायन के चित में भी दिशिष्ट उपलब्दी फेतु दिया जाता है यह आपका अगर जब से सुरू होने की बात करें तो साहित सांती रसायन बहुत की चिकिसा एवं सरीर विज्ञान इन सभी को आपका 1901 से दिया जा रहा है कब से 1901 से लेकिन जो अर्थ सास्त का नोबल पुराई यह 1979 से दिया जा रहा है कब से इसमें आपका आठ मिलियन स्वेडिस कौनर मिल दी है रासी के रूम में एक बात याद रुखे जो हमें ने बोला है ना कि तो आप वहां जाकर जरूर्द देख लेंगे गए फिर आपका मैक्सिस पुरुषकार यह आपका रह्मन मैक्सिस फांडेशन फिलिपिन्स के द्वारा लिया जाता है जिसे आप लोग एसिया की नोबल पुरुषकार की रूम में भी जानते हैं जन सेवा सरकाजी सेवा पत 6,000 की रूम में मैं पर आपका राइट लाइलिँह पुरुषकार इस राइट लेवलेबिन होड सुसाइटी लंदन की देप्धिया जाता है विकल्पिक नोबल पुरुषकार की रूम में ख्या sayThis की कहा जाते हैं तो परियाभाण इम सामाजी याई की लाल नहरू अंतराष्टिय सद्भावना पुरोषकार ये भारतिय सांस्कितिक संबंद परिसद्वादत दिया जाता है अंतराष्टिय सद्भावना एब मैत्री के लिए किये विशिष्ट योगदान के लिए दिया जाता है ये आपका 1965 से चालू है दिया जाता है इसकी स्थ मार्कनीदी से दिया जाता है भारा सरकार की द्वारा अंतराष्टी सांती निर्शस्ती करण इवन विकास के छेत में उलेखनी योगदान के लिए दिया जाता है यह आपका 1986 से दिया जारा है इसके दाहित 25 लाक रुपे राशी की रूम में दिया जाता है फुरे आपका व्योंड दाबार पुरोस्कार ये आपका व्योंड दाबार फांडिशन के द्वारा दिया जाता है विश्व थांती की दिशा में ओ लेकनी है फिरया जया जाता है यह भी आपका 1980 से दिया जारा है इंद्रा गांदी अंतराष्टी न्याय एवं सद्भाव पुरुषकार ये आपके इंडियन कांसिल ओफ वर्ल्ड अपियर्स के द्वारन दिया जाता है न्याय एवं अंतराष्टी सद्भाव के लिए बिसेश्ट युगदान गितु दिया जाता है ये आपका 1993 से शुरू है एक लाग रुपे इसके तहर दिया जाते है सीमन बोलीवर अंतराष्टी पुरुषकार ये इवनेस के द्वारन दिया जाता है लोगों की सुतंता मुक्ति तथा सम्मार रच्चा में युगदान एवं नभीन सामाजीक विवस्था की स्तापना में युगदान ही तु दिया जाता है ये आपका 1983 से दिया जा रहा है इसमें आपका 25,000 डॉलर रासी के रूम में दिया जाता है फिर आपका आँगे उप ठंट परुस्कार ये आपका चिनमाई पीस रेस ऑर्गनाईजेशन के द्वारा दिया जाता है विविन्ने देशों के मद्र सांस्कृतिक एवं विकास को प्रोसाहित करने के लिए दिया जाता है ये आपका मानाऊधिकार की रक्चा के लिए विशेष्टकारेतु1988 से दिया जा रहा है संती ऑर मार्टिन लूथर संती और एवं अहनसा परुस्कार ये आपकी संगार के समाधान में सा राहनी ये ये युगदान के लिए दे जाता है 1976 से दिया जा रहा है तो यह आपका फुल्बराइट पुरुस्कार यह फुल्बराइट एसोसियेशन के साइट राज जमेरिका में इसके द्वादान दिया जाता है अंतराश्टी सद्भावना के लिए उलेक ने यह कारीजितु दिया जाता है पचास अजार डॉलर इसके दाएट रासी दिया जाते है और पामे पुरुस्कार यह और पामे पाउंडेशन के द्वारा दिया जाता है स्वीडन के यह फिन देशों के मंद्ध पाराश्परिक संबंध मुझूद बनाने के एगदान में दिया जाता है 63000 ौलर दिय जाते है यूनस्को शांति पुरुसकार ठीलेक्स हो फ्थेंट वेगनी पुरुसकार इसे भी कहते हैं कि युनेस्कों को द्वारां दिया जाता है लिटिल नोबल पुरुसकार की रूम में भी इसे जानते हैं अंतराश्टी सांती की दिशा में विश्ष्ट प्रयासितु दिया जाता है 1989 से दिया जा रहे हैं कब से 1989 से 25,000 डॉलर के तराशी दिया जाती है कितनी 25,000 में भुकर पूरुसकार किसके द्वारां दिया जाता है बुकर मैको नल पंपनी इबन पब्लिसर्स पब्लिसर्स एसोसियेशन बेटेंट के द्वारां अंगरेजी में बैटिस आयरिस एउन कॉमन वेल्ट के लेककों के सरफ सिष्ट कथा साहित पर दिया जाता है यह आपका उनिस सो नतर से दिया जा रहा है पचास जार पॉंड इसके तहत रासी दी जाती है डेविड कोहन पुरुष्कार इबेटिस और बैस्टिस आर्ट काउंसल के द्वारा दिया जाता है बैटेन का सरबुच साहितिक पुरुष्कार इसके तहत आपका 49,000 पॉंड रासी दी जाती है कॉमन बैल्थ राइटर्स पुरुष्कार इवरीशा इवरोप एवं एसिया प्लक्स एवरोप के कॉमन बैल्थ देशों के लिए दिया जाता है याद रखी एवरेशा में आपका एसिया और इवरोप दोनों सामिल किया जाते है 1987 से इसे दिया जा रहा है 10,000 पॉंड इसके तहट रासी दी जाती है गॉंकु प्री एकादमी गॉंकु फ्रांस के द्वारे दिया जाता है फ्रांस का सर्वोच साहितिक पुरुषकार है यह आपका 1993 से दिया जा रहा है पुलितिजर पुरुषकार बोर्ड और कॉलंबिय अब इस विद्याले से उत्राज अमेरिका के द्वारां दिया जाता है पद्धिकालता साहित तोर्स संगीत की विमिन विधाओं में अमेरिकियों द्वारा पिसिट युगदान येतु दिया जाता है यह आपका 1977 से दिया जा रहा है इसके तैद 10,000 डॉलर रासी के रूम में दी जाती है मिस यूनिवर्स डॉनाल्ड ट्रंप इवं CBS टेलीविजन का मिस यूनिवर्स और्गनाइजिशन है बिसके विविन देशों की सुंदरियों में सरफसेष्ट बहुमुखी सौंदर का चैन करने ही तु दिया जाता है 1952 से दिया जा रहा है 70,000 डॉलर इसके तैद 80,000 जाती है कितनी 70,000 मिस वर्ड यापका मिस वर्ड इंको कॉर्पुरेशन लंदन की द्वारा दिया जाता है बिसके विविन देशों की सुंदरियों में सर्फसेष्ट बहुमुखी सौंदर का चैन करने ही तु दिया जाता है 1959 में इसे 1959 से दिया जा रहा है इसके तैद 50,000 पॉंड रासी की रूम में देते है बोई रामा इविस्व खाद संगटन के द्वारा दिया जाता है विस्व में खाद आबूर्ती में बड़ो त्रीवम सुधार लानी की दिसा में उलेखनी कारीतु दिया जाता है 1983 से दिया जा रहा है दो लाक डूलर इसके तैद 83 दिया जाती है फ्रयापका केम फोर्ड पुरुषकार रोयल स्वेड़ीज अकादमी ऑप साइंसेस के द्वारा दिया जाता है बिग्यान एवं पुरुद्गी की उन छेत्रों चित्रों में जिन में नोवल पुरुषकार नहीं दिया जाता है से सम्मंदित व्यक्तियों को उनके विसेट यह दान के लिए दिया जाता है यह आपका 1987 से दिया जा रहा है समय आपका 3,30,000 डॉलर रास्ति दी जाती है गोल्ड मेन पर्याबंड पुरुषकार यह आपकी गोल्ड मेन फाउंडेशन समय अमेरिका के दिया जाता है पर्याबंड में सरक्षण में पर्याबंड सरक्षण में उल्डेखनी यह दान के लिए दिया जाता है यह आपका 1989 से दिया जा रहा है 3.6 यानि की 3,60,000 डॉलर दिया जाती है फिर आपका सयुक्त राष्ट जनसंख्या पुरुसकार पॉपुलेशन काउंसल निवार्ट की द्वारा दिया जता है परिवार की निवजन के छित में विशिष्ट एवुदान के लिए दिया जता है सिप्रेज जिवाषा में पिदर सिस फिल्मों की पिदे ही बिदा में उतकिर्ष्टा के लिए दिया जाता है, याँ और Allah 29 सु राष्ट से दिया जाय जाय है कब सी ?298 सि साइन्सित, सेवद्राज अमेरिका के द्वारा, पश्चात संगीत की विभिन, विधाओं में विशिष्ट योगदान हीतु दिया जाता है, 1958 से दिया जारा है, गोल्डेन गिलोब पुरुषकार, हॉलिवोर्ड फॉरेंड प्रेस एसोसियेशन के द्वारा दिया जाता है, पुरुषकार बर्ग में फिदर्सित फिल्मों की पितेग विधा में उतकिर्ष्ट तिता हीतु दिया जाता है, एसिया में ग्यान एवं संस्किती के विकास, एवं सम्मर्धन में उलेकनिय ये उगदान येतु दिया जाता है, ये आपका 1990 से दिया जारा है, पांच लाग डॉलर दिया जाते हैं इसकिते हैं, सयुक्तरार्ष्ट, मानावधिकार, पुरुषकार, मानावधिकार की स्थापना में व्यक्ति गत्यकदान येतु हर छटे बर्ष्ट दिया जाता है, 1966 से दिया जारा है, जीडी बिड़ला अंतर अश्टी है पुरुषकार, बिड़ला कला और संस्किती पुरुषकार, हंडिसन के द्वारा दिया जाता है, बारती है संस्किती एवं गिरामीट छेत्रों में पर्याबयाण, तरक्चार एवं चिकिसी देखबाल के लिए कि गई सिवाहितु दिया जाता है, ये आपका 1991 से दिया जारा है, पाच लाग रोपीस के तर रासी दिया जाती है, जेसी ओवेंस पुरुषकार, ये आपका इंटरनेशनल अमिचियोर एथलेटिक फेडरेशन के दिया जाता है, ये आपका खेलों में उतकर्ष्ट पिदर्शन और विभिने देशों के लोगों में सहयो और साथ भावना पेदा करने जीतु दिया जाता है, जेसी ओवेंस गिलूबल पुरुषकार, अब बता देते हैं, भारत रतन से सम्भानित अभी तक जो ब्यक्ति रहे हैं, उन्हें याद रखेजिए, इनसे भी आपके कुश्चन समय सब पूँचते रहते हैं, मुझे लगता है कि करेंट में जिसे दिया जाता है, उससे कम कुश्चन पूँचे जाते हैं, क्योंकि भारत रतन हमारे देश का सरवोच पूरुषकार है, इसलिए सब को याद बना रहता है, हाल में जिये दिये, लेकिन पुराने अधिकतर कुश्चन आते हैं इसमें, यह आपका बरस हो गया, ब्यक्ति हो गया, और जनम और मित्ति हो इसकी, ब्यक्ति की, जैसे 1900 चंगन से आपने देखाया कि शुरूं हुआ, तो सबसे पहले किसे मिला, डॉक्टर सरवपल्ली राधा किश्चन, इस दार्षनिक थे, इने भारत रतन प्राप्त करने वाले पित्थम ब्यक्ति थे, यह आपकी 1888 से 1975 तक इने की जिंदिगी चलती है, और याद रख राष्ठपती थे, उसके बाद राष्ठपती बने इनके बारे में आप कई हूई है, एंवाइगराफी में, आपके सबी राष्ठपती, उप्यधान मंत्रियों और जो भी चर्चित वेकती है, उनके बारे में बात की थी, आपको सब कुछ मिल जाएगा, आपको, ठीली, थ चक्कवर्थी राजगोपालाचारी राजनितिक गित्ति इन्हें दिया गया है इनकी जिंदगी 1878 से 1972 तक चली यानि की 1878 में इनका जिनम होता है 1872 में इनकी मित्ति होती है 1915 मैं डॉक्टर चंद सेकर बैंकर रमन साहब को मिला था यह बैंक बिग्यानिक थे और 1888 में इनका जिनम होता है 1970 में इनकी मित्ति होती है तो यह आप रखना है 1905 में तीन वेक्तियों को दिया गया डॉक्टर सरपल्दी राधाकिष्णन चक्कवर्थी राजगोपालाचारी डॉक्टर चंद सेकर बैंकर रमन फिर आजते हैं 1955 में डॉक्टर भागवान दास यह दार्षनेक थे इनका जिनम होता है 1889 में और 1908 में इनकी मित्ति हो जाती है 1955 में ही डॉक्टर मोक्ष गुंडम विस्विस्वरिया बिज्ञानिक थे इनके भी दिया गया 1861 में इनका जिनम होया था 1961 में इनकी मित्ति हो कि 1905 में ही जवालाल नहरू साहब को दिया जाता है राजनितिक गिति आप सभी पर्चे थे इनके बारे में इनके बारे में भी हम लोगों ने विस्तार से बात की गुई है 1889 से 1964 तक इनकी जिन्दगी चलती है उनी सो संदावन में गोबंद बल्लब पंध साहब को दिया जाता है राजनितिक गिति या इनकी जिन्दगी 1887 से सुरू होती है और 1961 तक चलती है यानि कि कहने का मतलब ही कि 1887 में इनका जर्म होता है 1961 तक इनकी वित्ति हो जाती है डॉक्टर दुन्डो केसम करवे को दिया जाता है यह समास सुधारक थी इनकी जिन्दगी के बारे में बात करने तो 1858 में शुरू होती है और 1962 में खत्म हो जाती है 1961 डॉक्टर विधान चंदराय राजनेति की थी 1882 से शुरू होते हैं 1962 तक चलते हैं 1961 में फुरुसत्तमदाश टंडन साहब को दिया जाता है यह राजनेति की थी 1882 से इनकी जिन्दगी 1962 तक चली 1962 में डॉक्टर राजिन पिसाथ साब को दिया जाता है ये राजने थे कि थे आप जानते हैं कि पहले हमारे देश के राष्टपती थे राजिन पिसाथ ये आपका इनका 1884 से 1963 तक जीवन चलता है 1963 में डॉक्टर जाकर हुसेन साब को दिया जाता है यह भी राजनेतिकी थी 1897 से 1990 तक इनकी जिन्दगी चलती है 1963 में डॉक्टर पांडूरंग वामन कांडे को काने को दिया जाता है यह संस्कित तक गे थी 1880 से 1922 तक इनकी जिन्दगी चलती है या तो आपसे फश्ट पूचा जाएगा क्या पूचा जाएगा सबसे पहले किसे मिला था या फिर पूचेगा आपसे देखी इस तरह की कुश्चन से बनेगे 1966 में किसे दिया गया लाल भादू सास्त्री यह आपके राजनेते कि थे 1904 से 1906 तक इनकी जिन्दगी रहती है इन्हें मरुडवपांत दिया गया था यानि कि मरने के बाद इन्हें आपका भारतरतन दिया गया था तो आपसे कुश्चन किस तरह से बनेगा कि सबसे पहले मर प्रांत यानि कि मरने के बाद भारतरतन किसे दिया गया था तो लाल भादू सास्त्री सापको कि 1971 में शरी मती इंद्रा गांधी को दिया जाता है यह भी आपकी राजनेते कि थी आपकी पिदान मंत्री थी 1970 से 1984 तक इनकी जिंद्गी चलती है फिर 1975 में दिया जाता है वरहे गरी बैंकटर गरी इरवी राजनेते कि थी 1894 से 1980 तक इनकी जिंद्गी चली 1906 में दिया जाता है कुमारा स्वामी कामराज को राजनेतिक गिते 1903-1975 तक इनकी जिंद्गी चली इन्हें भी मरूडपांथ दिया गया था यानि कि मरने की बात दिया जाता 1980 एगनेस गोज बोजाक सीव इसी मदर टेसा इस समाज से भी का थी 1910 से 1997 तक इनकी जिंद्गी चली एक बात आप यहाँ याद रखने हैं स्रीमती इंद्रा गांदी को और मदर टेसा साब को इन्हें कई बार पूछ लिया गया है कि इन्हें कपप दिया गया था तो इंद्रा गांदी को 1971 में और मदर टेसा साब को 1980 में भारत रतन से सम्भानित किया गया था 1983 की बात करने तो अचार बिनुवा भावि साब इस समाज सो धारक थी इन्हें भी आपका मलने के बाद यानि की मर्डोपान दिया गया था इनकी जिंद्गी चली 1895 से 1982 तक फिर आपके 1987 खान अब दुल कपार खान है इस समाज सिवब के इन्हें विदिया गया था 1890 से 1988 तक इनकी जिंद्गी चली 우리가 इन्हें निस नब्समें मर्दुन गोपालन रामशंदन को दिया गया था 1917-1987 तक इनकी जिन्दील चलिए इन्हें भी मरने के बाद की दिया गया था 1990 में डॉक्टर बिमरावमिडकर कैoffer सब लोग जानते हैं इसी राजनिते के थी 1891 से 1956 नेकी जिन्दकी चलिए मरने के बाद इन्हें भी दिए गया था कि तुर्यापके 1990 में डॉक्टर नेलस नेलसन आर मंडिला यह राजनितिक गिती और इन्हें 1908 से 1923 तक इनकी जिंद्गी चली यानी कि 2003 में चल बसी 1991 में राजीव गांधी साफ को दिया गया 1994 से 1991 तक इनकी जिंद्गी रही इने भी मरने के बादी दिया गया 1991 में साजार बलाब भाई पेटल को इस राजनितिक दे ए 1875 से 1950 तक इन्हें भी मरुड़पांग दिया गया 1991 में मौराजची देशाइस आपको यह भी राज नेतिक थी इनकी जितनी की 1896 से 1995 तक चलती है 1992 में सुवाश्यंद वॉस पी आईयल की कारें सर्वोच नियाले द्वारा 1997 में निरस्थ कर दिया गया ऐसी 1897 से 1945 तक मौरुपांग मित्ति उदिनाग में भी बिद्वाद है इसलिए इसी दिया गया यह यादरी की चर्चा में बना रहता है तो इसे भी आप याद रख सकते हैं 1992 आता है मौलाना अगुल कलाम आजात यह भी राजनेति भी थी 1888 से 1958 तक इनकी जिंदगी चलती है इन्हें भी मरने के बाद ही दिया गया था 1992 ज्यारडी टाटा उद्वपति साहब को दिया गया था यह 1904 से 1993 तक इनकी जिंदगी रही गया भुल्जारी लाल-लंदशाहब को दिया गया था यह 1888 से ours हमौन roundy अशभ अलीशाब को दिया है और यह राजनेतिक ए वह 1909 से मिन्जाइन देट में और दों यह भी मरने के बाद ही दिया था 1999 में MS सुबलक्षमी को दिया गया एक गाय का थी 1906-2004 तक इनकी जिन्दगी चली 1999 में C सुबमन्यम राजनितिक को दिया गया इनकी जिन्दगी 1910-2000 तक चली 1999 में प्रोफेसर अमिर सेंड को अर्शास्त्री है इनका जनम 1923 में हुए 1999 में पंडेरवी संकर सितारवादक है 1920-2012 तक इनकी जिन्दगी रही 1999 में गोपिनाथ बार्दू लाई बार्दू लोई राजनितिक गया 1890-1990 तक इनकी जिन्दगी चलती है और इने भी मरने के बादी दिया जाता है पर आपके कौन है 1999 में जैपकास नारायन साब को दिया जाता है यह भी आपकी लोग से वक है 1902-1989 तक इनकी जिन्दगी चलती है इने भी मरने के बादी दिया गया एक पुरुसकार भारत रदन 2001 की अगर हम बात करें तो लता मंगिसकर को दिया गया था एक गाय का है इनका जनम 1929 में हुगा था 2001 में उस्ताद बिस्मल्ला खान को दिया गया था इस सहिनाई बाद अक्या 1916 से 2006 तक इनकी जिन्दगी चली और इन्हें मर्डव परांद दिया गया था क्या मर्णे के बाद दिया गया था 2009 में पंडित भीम सेंजोसी को दिया गया था सास्तिय संगीत के लिए इनकी जिन्दगी 1922 से 2011 तक चलती है 2014 में आप सभी जानते हैं सचिन तेंदूलकर को दिया गया एक रिकेट के लाड़ी है आप जानते हैं 1923 में इनका जनम होता हैं 2014 में अनीन सो चोर्थ में को दिया गया था इनका जनम 1934 में होता हैं कवो त है हम निन सो चॉटिश में की 1015 में अतल विहारी बाचकई साफ को दिया गया था किसे दिया गया था अटल विहारी बाचकई साफ को इस राजनितिक गया आपकी पेदान मंत्री भी रहे हैं और इनकी जिन्दगी 1924 में इनका जनम होता है और इनका जनम दो स्वरी इनकी मित्ती हो जाती है 2018 में कव 2018 में यह अदर की है और 2015 में ही 2015 में महामना यह मदन मोहन मालविय साफ को दिया जाता है इन्हें आप जानते हैं कि यह आपकी क्या है समास सिख्षाविद राजनितिक और समास सुधारक थी इनकी जिन्दगी 1861 से 1946 तक चलती है इन्हें भी मरने के बाद ही दिया गया था अब बच्चते हैं आपकी 2019 में जिसे नोबेल फ्रोसकार दिया गया है तो आपको बता देता हूँ इसमें अपडेट नहीं अपडेट कर देता हूँ ठीक है फिर भी आपको मैं बता रहा हूँ कि हर साल के अपडेट करते रहना है यहां तक आपके इस्तायाक्रे हो जाते हैं तो तेन लोगों को मिला था प्रणाव मुखाजी थी जो हमारे देश के राष्टपती भी रह समाज से भी थे और 2019 में भूपेंड हजारीका साब को दिया गया एक गीतकार और संगीतकार थे तो याद रुखे 2019 का तीन लोगों को दिया गया पड़ाव मुखर जी नाना जी देश मुख और भूपेंड हजारीका ठीक है उसके बाद आपके इन जवाहल लाल नेरू अंत 1965 में यहां का उठाट को दिया गया भूदपूर्ण महासचीब सेउक्दराश संकी थे 1966 में डॉक्टर मार्थिन लूथर किंग को दिया गया इस सेउक्दराजी अमेरिका की आसोइत निता थे 1967 में खान अब्दूलगफः खान को दिया गया यह बलूची नेता थे पाकिस्तान की सीमाद गांदी भी इन्हें कहा जाता है खान अब्दूलगफः खान को 1989 में मदर्टेशा सहां को दिया गया अल्वानिया की भीक्षच का आ PARत मिनोंने भारतिय नांगरिक दाभी ले ली थी 1989 में नेलसन आर मन्डेला सहां नितिया गया थे नशन अहठीड़िका की सुतनता सेंह निती us 94 में स्रिमति इंद्णरा गांधी को दिया गया थे बहरत की थी मरने के बाद दिया गया था मदर्वर्परांथ 1988 में यासे अराफाद को दिया गया था फिलिस्थीनी मुक्ति मोर्चा की अध्यविशी 1991 में सिरीमाथी अरुना असप अली को दिया गया थै यह बार्ती समाच से भी थी 2009 में एंजिला मार्किल को दिया गया था जर्मन चांशना गरती ग्यान पीट फुरुशकार की अगर हम लोग बात करें किसकी? ग्यान पीट फुरुशकार यह आपके किसे बरस हो गया प्राप्त करता हो गया है किड़ती हो गहीं कि जिसके लिए दिया गया है 1965 में क्या है 1965 में जी संकर कुर्व खिर्व को दिया गया था किसे जी संकर कुरुव था यह ओड़ा को जाई किर्थी के लिए मलयालम फिर 1966 में तारा संकर बंदोपाद्याय को दिया गया था गढ़ देउता बंगलाद किर्थी के लिए 1966 में केवी फुटपा एवं उमासंकर जोसी को दिया गया था केवी पुटपा को रामायड दर्शन कन्नड के लिए उन्डिसीद गुजराती के लिए उमासंकर को 1968 में सुमत्रा नंदनपंथ को चिदंबरा के लिए हिंदी में 1989 में फिराक गुरकमुकपूरी को गुल ए नगमा उर्दू में 1970 में विश्वनात सत्व नारायन को श्रीमद रामायड कल्प व्यक्चम तेलगु के लिए 1971 में विश्णुटे इश्मीती सत्ता भविस्यत बंगला के लिए 1970 में रामधारी सिंग्धिन का पुर्बरसी हिंदी के लिए 1973 में 1973 में आपका डॉक्टर दत्तादे ते रामचंद बिंदे गोपिनात मुहंती को दिया गया था इनके चारतार कंणड के लिए और दूसरा माट्टी मटाल उडिशा के लिए यायाती इन्हें के लिए और रामचंद बिंदे को चारतार के लिए तो आपके 1934 का विष्णु सखाराम खांडिकर को दिया गया यायाती मराठी के लिए 1975 में बीपी अकलंदन को दिया गया था चित्व पावन तमिल के लिए 1976 में 1976 में स्रीमति आसा पूर्ण देवी को दिया गया था इपिथम महिला थी इस तरह के कुष्चें साफ लोग हमेशा याद रखी करिए 1977 में स्रीमति आसा पूर्ण देवी को एपिथम महिला थी इस पिथम पिर्ति सुर्थि के लिए बंगला के लिए दिया गया 1977 में सिवराम कारंथ को मुकजिया कन सुगल कंणड के लिए दिया गया था 1980 में एस के उट्टे काट ओरू देशा तीने कथा के लिए दिया गया मलयालम 1961-81 में अमरत पिथम कागर्ष्थी कनवाज के लिए दिया गया पंजाबी में 1982 में महादेवी वर्मा यामा हिंदी के लिए 1983 में मस्ती बैंक टेस आयंगर को शिक बीर राजयंद के लिए कनणड में 1984 में तक्सी सिप संकर पिल्लाई को कायर मलयालम में ठीक है उसके बाद है आपका 1985 से यह 84 के बाद यह पुरुसकाल लेकर के समग यहुदान पर पिदैसन किया जाता है 1985 में पन्नालाल पटेल क्या पन्नालाल पटेल गुजराती साहित में उतकृष्ट यहुदान के लिए दिया गया थे है 26 में ससिदयानन्द राय को उडिशा साहित में उतकृष्टे उधान के लिए 1987 में बीवी सिर्व सुर्व वाड करको दिया गया मराथी सायतु में उत्किष्ट उत्किष्ण उधान के लिए 1988 में सी नायडू नारान रेड़ी को तेलगू सायत बोववववववववववववव गरिय नावशी में कुरेथ तूल एन हैदर को उर्दु साहत की उतकर्ष्ट युदान के लिए, 1990 में बिनायक किष्ण गोकाप को, कन्नड साहत में उतकर्ष्ट युदान के लिए, 1991 में सुभास मुखोपध्याय को, बंगला साहत में उतकर्ष्ट युदान के लिए, 1992 में नरेस महिता को, हिंदी साहत में उतकर्ष्ट यु देवन नायर को यह मल्यालम साहत में उत्किष्ट युदान के लिए दिया गया था 1996 में स्री मती महा सुइता देवी को बंगला साहत में उत्किष्ट युदान के लिए दिया गया 1997 में मैं अली सर्दार, सर्दार जापरी, उर्दु साहित में उत्किष्टे उदान के लिए, 1998 में मैं ग्रीस कर्णार, कर्णार साहित में उत्किष्टे उदान के लिए, निर्मल बाबा को इंदी साहत में उतकिष्टे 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 उतकिष् कस्मीरी साहित में उतकिष्ट युगदान के लिए 2005 में कुवान नारायन हिंदी साहित में उतकिष्ट युगदान के लिए 2006 में रविंदर केलकर और सत्तवेद सात्त्री कॉंकडी और संस्कित में युगदान के लिए ने दिया गया थो दोनों 2007 में ON को मली आलम सायट में उत्किष्ट नियूदान के लिए 2008 में अक लाक ठाण सहर अर। उर्दू सायट में अमर कांथ इभं स्रीलाल、、। हिंदी सायट में उत्किष्ट говорит हम कि लिए 2010 चंद सके कंबर 먹어 &icaине कर्णड़ भासअ में 2011 में पितिवाप कोईशा सायट में 2011 12 12 घाथनी जाने ही सांइत में नगा। में केधार्नाथ सिंग 1 क्या केधार निस हिंदी सहहत में उतके स्थ एक यदिन 2013 में Center उस्थी के लिए 2014 भाइल चंद निवारी मराठी सहत में युसरी हो। हुआ है 혹시 210 हैं 15 में रगवी चौधरी गुजराती सहत में स। उत्किस्टेवृधान के लिए 2016 में संग्षश यह बंगला साहित पृषथ इसटी थित Arduino सौक्ति इनंहेगे था कि उत्किस्टे उत्किस्टेवृधान के लिए2018 2018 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 नमाध्री मले आलम के लिए ठीक है अक्कितम अच्शितन नमोध्री अमिताप इन्प सरत्सूती सम्मान है तो जिसे जिसे मिला है अभी तक उनने देख लेते हैं 1990 में हरीवन सराय वच्चन साहाब के लिए था हिंदी में दिया है ता से हम 25 फrals कर के लिए ने 1992 में रमाकां दुरभ ना की का लिए ओडिया में अभे किदे के लिए नीत काप किरथे के लिए उन्नीस तहराणवे युदा हर्भजन ऑन को दिए गया। और चृच्वर के प्रिमती एन वालमडी अम्मा को दिया गया था मलयालम में नियोध्धम कापव किट्री के लिए 1996 में समसुर रह्मान फरूकी को दिया गया था और्दू में सेर एसोर अंग्रेज के लिए 1997 में मनुभाई पंचोली दर्शक को दिया गया था गुजराती में कुरूचेत के लिए 1998 में संख घोस को दिया गया था बंगला में कविता संगराय के लिए गंधरव के लिए ठीक है उसके बाद है आपका 1999 1994 में में डॉक्तर इंद्रा पाझशाज्ति को दिया गया था तमिल में रामा नूज रामा नजम नाटक केरिया सं 2000 में मनुष्दास को दिया गया उडिशा में उडिया के लिए अमरेटफल उपन्यास के लिए सन 2001 में डॉक्टर दलीब को और तेवाना को दिया गया था पंजाबी में कथा कहो और वर्सी उपन्यास के लिए सन 2002 में महिस्त एल कुंचवार को दिया गया मराटी में योगांत के लिए नाट किर्थि के लिए सन 2003 में प्रोफेसर गोविंद चंद पांडे को दिया गया था संस्कित में भागी रती काभी किर्थी के लिए सन 2004 में सुनील गंखुपाध्या को दिया गया था बंगला में पितम आलो उपन्यास के लिए सन 2005 में प्रोफेसर के एपपा पडिकर को दिया गया मलयालम में एपपा पनी करूडे किती कल कापी किती के लिए सन 2006 में जगनात पिसाथ दास को दिया गया ओडिसा में परिक्मा के लिए सन 2007 में डॉक्टर नियर मसूत को दिया गया उर्दू में ताउस चमन की मेना के लिए सन 2008 में डॉक्टर लच्मी नंदनबोरा को दिया गया है हिंदी काया कल्प के लिए सन 2009 में डॉक्टर सुर्जीत पादर को दिया गया पंजाब में लबजान दी दरगाय के लिए सन 2010 में प्रोफिसर S. ल भैररपपा को दिया गए कंडर मंद में 2011 में ए दिया गया ए-e-e-rnd तमिल के लिए दे गया था इरमा, कत्युम, इरामा कलूम के लिए सन 2012 में सोगाता कुमारी को दिया गया मलयालम में मनाली चूतु के लिए सन 2013 में गोगिन मिस्रा को दिया गया था हिंदी में धूल पौधों पर सन 2014 का वीरप्पा मुईली को कंडर में रामाईड महान वेसम के लिए सन 2015 में पदमा सचदियों को दिया गया डौगरी में चित चेति के लिए सन 2016 के अगर हम बात करें तो यह महाबली सोर सेल को दिया गया था कौंकड़ी में हाउटन के लिए सन 2017 में एसितांसु एस्चंद्रा को दिया गया था गुजरादी में वखर के लिए जो 2018 का था, क्या, 2018 का जो सरस्वतिव संभान था एक किस सिवरेड़ी को दिया गया था, के सिवरेड़ी को इन्हें पक्की ओत्ती गिलेती कवितासंगरे के लिए दिया गया था और जो सन 2019 का है यह आपके वास्देव मोही को दिया गया है चेक बुक सिंधी भासा कहानी के लिए चेक बुक के लिए 2019 का वास्देव मोही को अभी तक अपडेट करके बता दिया है अब जो भी 2020 में आँगे मिले उन्हें आप अपडेट करते रहिए करेंट अपियस से ठीक है फिर आते हैं ब्यास सम्मान तो ब्यास सम्मान अभी तक किसे-किसे दिया गया है उन सब को बता देता हूं तो याद रखिए कई लगबग 2019 तक कि सभी अपडेट कर देता हूं और 2020 में जिसे भी मिले उसे आप लोग अपडेट करके पढ़ती रहना करें तो 1991 राम बिलास सर्मा को किरती इनकी थी भारत की प्राचीन भासा परिवार को हिंदी के लिए गया था 1992 में प्रोफेसर सिफ पिसाच सीन को किरती के लिए इनका था नीला चांग 1993 में गर्जापमार मातुर किरती में मैं बक्त के सामने हूं 1994 में डॉक्टर धरमबीर भारती किरती थी इनकी सपना अभीवी 1995 में कुंगर नारायन सीन इनकी किरती थी कोई दूसरा नहीं गया 1996 का दिया गया डॉक्टर रामसरूप चेतरवेदी इनकी किरती थी हिंदी साहत और संबेदना का विकास 1997 में प्रोफेसर क्यादार नात को दिया गया कभीता संग्राय के लिए उत्तरकबीर और अनकभीताहों के लिए 1998 में में गोविंद मिस्क को दिया गया इनकी किरती पांच आंगनों वाला घर 1999 का स्रीलाल सुकल को विष्रामपुल की संथ थी इनकी किरती के लिए दिया गया था सन 2000 में गृराज के सुर को इनकी कर्ति थी पहला गरी मिटिया सन 2001 में रमिश चंद साय को आलोचना का पक्ष इनकी इस कर्ति के लिए दिया गया था सन 2002 में केलास बाचपरी को दिया गया पिथवी का किष्ण पक्ष की कर्ति के लिए सन 2003 में चित्रा मुधगल को दिया गया आवा के लिए सन 2004 में मिदुलागर को दिया गया कट गुलाब के लिए सन 2005 में चंदकांतरा को दिया गया कथा सती सर के लिए सन 2006 में प्रोफेसर परमानंद स्रीवास्ताओं को दिया गया कवीता का अर्था 2007 में किठना सोपती समय सरक्म 2008 में मनुवंडारी एक कहानी ये भी 2009 में अमरिकांग किर्ती थी इनी हत्यारों से 2010 में डॉक्टर विस्वनात्य बारी फिर भी कुछ रह जाएगा 2011 में रामदरस मिस्रा आम की पत्ति 2012 में नरेंद कोईली ना भूतो ना भविस्वश्चति के लिए दिया गया 2013 की बात करें तो डॉक्टर विस्वनात्र पाटी इन्हें बेवम केस दर्वेष के लिए दिया गया सन 2014 का दिया गया डॉक्टर कमल किसूर गुएंड का को प्रैम चंदी की कहानियों का काल क्युमनसार अध्यन करने के लिए 2015 का सुनीता जेन को छमा के लिए 2016 का सुरेंद बर्मा को काटना समी का ब्यक्च पदम पंखुरी की धार से 2017 का ममतकालिया को सुखम दुखम के लिए किर्दी के लिए इनकी दिया गया था अब बचता है आपका 2018 का तो 2018 का मैं बता देता हूं कि 2018 का आपका ब्यास सम्मान 2018 का ब्यास सम्मान मिला है लीला धर जगूरी इस नाम को याद रखना है लीला धर जगूरी जितने लोग उतने प्रेम के लिए ने दिया गया था और 2019 की बात की जाए कब 2019 की तो एक कागच की नाव के लिए नासीरा सर्मा को दिया गया है 2018 का लेला धर जगूडी को जितने लोग उतने प्रैम के लिए किर्टी के लिए और नासीरा सर्मा को 2019 का दिया गया है कागच की नाओ के लिए ठीक है तो अभी 2019 तक मैंने कमट करेक्ट कर दिये है या निक अपडेट कर दिया है अब आगे आप लोग देख लेना ठीक है फिर है आपका दादा साहब फाल के पुरुसकार इसके देख लेते हम लोग सुरू से लेकर अभी तक 2019 तक किसे किसे दिया गया है 1970 स्रीमती देविका राणी रोरिक को पहला आपनों इयाद रखा करिएगा क्योंकि कुश्चान साब से बनेगा तो इससे भी आपका बन सकता है उसके बाद 1970 का बी एन सरकार को दिया गया है यह निर्माता थे 1971 का पिथवी राज कपूर का मर्डवपान तयानी की मरने के बाद दिया गया था यह अभीनेता निर्माता और निर्दे सकते 1972 का पंकज मलिक को गायक निर्माता निर्दे सकते 1973 का सुलोचना रूवी मेर्स अभिनेतरी को 1974 का बियन रेटी निर्माता निर्दे सको 1975 का धीरेण गांगोली अविनेटा निर्माता न ne ze सको 1976 का कानन देवी अभिनेत्री गाय का निर्मात्री 1977 का नितिन बॉस सेने मेट्रो गिराफर निर्माता ने दे सक्ते 1978 का आर्सी बुराल संगीट कारते 1989 का याकीस होह राप मोधी को दिया गया था अभिनेता निर्माता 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 निर्मा का बी नागा नागी रेट्टी निर्माता थे 1987 का राज कपूर अभिनेता निर्माता ने दे सकते 1988 असुक कुमार ये अभिनेता थे 1989 का लतामंगेश कर एक गाय का निर्मात्ति है निर्मात्री और 1990 ए नागेश रेट्टी को अभिनेता निर्माता है 1990 भाल जी पिंदार कर निर्माता ने दे सकते 1992 भूपेन हजारी का गाय क संगीत कार अभिनेता निर्माता ने दे सकते इनी को आपका भारतरतन 2019 में दिया गया है 1993 में मजरूव सुल्दानपुरी असरार होसेन खान को संगीत कारें 1994 में दिलीर कुबार अभिनेता है 1995 में डॉक्टर राजकुमार अभिनेता निर्माता ने दे सके 1996 में सिवाजी गडेशन अभिनेता है 1997 में कभीफिदी रामचन्द नार्यन जी दुवेदी हैं कभी गीतकार है 1998 में बीयार चोपड़ा को निर्माता ने दे सके 1999 का रिषी केश मुखर जी निर्माता ने दे सक 2000 का सन 2000 में आसा भोवसले को पारसो गाय का है 2018 में यस्चोपडा इनका सम्मंद निर्माता निदे सकें 2002 में देवानंद अभीनेता 2003 में मेडा मिनाल सेंड निदे सर्थ 2004 में अडूर गोपाल किष्णन याक के अभीनेता निदे सर्थ 2005 में स्याम बेनेगल याक के निर्माता निदे सर्थ 2006 में तपन सिंगा फिलिम निदे स 2007 में मनना डे पार्सुगाय, 2008 में बीके मूर्ती चाय अंकर निर्देश, 2009 में डी रामा नाइडू फिल्म निर्माता, 2010 में के वालंग चंदर फिल्म निर्माता, 2011 में सोमेत्री चटरजी फिल्म अभिनेता, 2012 में प्राण किशन सेकंद ए फिल्म अभिनेता थे, 2013 में संपून सीन गुल्जार को फिल्म ने गर्रितकर निर्दे सक, 2014 में सशीक कपूर फिल्म अभिनेता, 2015 में मनुष कुमार, फिल्म अभिनेता, 2016 में केविज, विस्सुनात, फिल्म निर्देचा, 2017 में बिनोध खन्ना, फिल्म अभिनेता, और 2019 की अगर हम बात करें तो, जो भी आपका 66 वा, राष्टी पुरुस्का था, ये दादा साप पाल्व के पुरुस्वार, ये आपको 2019 में दिया गया है, अभिताब बच्चन को, 2018 के लिए, ठीक है, तो अब 2020 में मिलेगा, 2019 के लिए, और आप ये बात एक रियाद हमेशा रखना, कि इतने नाम रठ पाना आपके लिए संभाव नहीं है, जब भी पेपर देने जाते हैं, उस समय कोई अगर वैक्ती चर्चा में रहता है, उसे इस तरह कि जो भी पुरुस्कार मिले होते हैं, तो उसे आप लोग या कर लिया करिएगा, उसी से कुश्चन पूछे जाएगा, या फिर पूछा जाए इस सर्वोच तथा सर्वाधिक पूरुसकार, रासी वाले इस अंतराष्टी पूरुसकार को, उसके संस्थाफक स्वेडिस रसायन साक्स्त्री तथा उद्धोपती अलफेड वर्नार्ड ने नुबल, इनका 1833-1996 तक जिन्दिकी रही है, एक बात बोलूगा या, क्या, आप लोग उससे पढ़ लें, जो मैंने बता दिया था पीछे, और मुझे लगता है कि आपका उससे questions उसके बाहर नहीं जाएगा, जो भी होगा आपका, उसी से पूंचा जाएगा, क्योंकि बहुत अच्छे से आपका पूरा इतिहास बता द तो याब रखिए, इस special video पूरा इस PCS में आपका डवार लागा है, नोबल पूरसकाल का इतियास की नाम से उसे अच्छे से देख लें, यहां भी बता देता हूँ, जो यहां दिया गया है लाइक करी, लेकिन अब डेट करते रहिए इसे, और अधिकतर भारत की याद रख किनके चेत्रों में बावतिक सास्त, रसायन सास्त, सारी रिक्यरिया विग्यान, चिकिसा विग्यान, साहिस्त और 207 के लिए, सांती के चेत्र में यह आपका 1901 से प्यारम हो चुके थे, लेकिन अरध सास्त की अगर हम लोग नोबल पुरसकार की बात करें, त यह 19 69 में शु सवेटिस जएसिट द्वारा में 1997 में फरुस्कार अब तक एब दो मैट ब्यक्तियों को यह पुरुसकार दिया गया पहली बार एरी एक्सेल काल फल्टर को 1971 में और दूसरी बार आपका दूसरी बार दिया गया था सेवतराष्ट की महासचिब डेग हैमर सोल्ड को 1961 में ठीक है? 1994 में नियम बना दिया गया कि मर्डो प्रांथ किसी भी नोबल पुरुसकार नहीं दिया जाएगा यानि कि मरने की बाद तो इन दो नाम को आप याद रखिए International Committee of Red Cross को सांती का नोबल पुरुसकार तीन बाद दिया जाएगा है 1970 में 1970 में 1946 में 1963 में सबसे कम उम्म में नोबल पुरुसकार पराप करने वाली बेकती हैं Lawrence Bragg इनकी जब इने नोबल पुरुसकार दिया गया इनकी आयू 25 वर्स थी कितनी 25 वर्स सबसे अधिक उम्म में Leonid Harquis ने नोबल पुरुसकार जीता था उन्हें 2007 में 87 का नोबल पुरुसकार दिया गया उनकी उम में थी उस समय 90 वर्स नोबल पुरुसकार पाने वाली व्यक्तियों की बात करना इनने 1903 में रेडियोग सक्क्रिघ्यता यानी की बहुत की के चेता उन्हें 2012 में सुद्ध रेडियम निसकर्शन के लिए दिया गया था यानि कि मेडम कुई रुभी को दो बार दिया गया 1903 में भी और 1911 में भी फ़र आपके लीनर स्पोलिंग 1905 में हाई ब्रडाईज कप्छिय सिधांत रसायन के लिए 1922 में नापकी परिक्चन निसे संदी एक्टिव जम सांती के लिए दिया गया था यानि कि लीनर पॉलिंग को दो बार 1905 में और 1922 में जॉन बार्डीन उन्नी सो चपन में इने ट्रांजिस्टर बहुत की के लिए अभिस्काल के लिए 1972 में इन्सुलीन मॉल्क्यूल की सरचन रसायन के लिए और 1988 में वायरस नुक्लियोटाइड के स्विक्वेसिंग रसायन के लिए दोनों बार रसायन चेत में दिया गया पहली बार 1958 में दूसरी बार 1988 में यह आपके भारत के जो सम्मारित है उनका नाम दिया गया है यानि कि नौवल पुरुषकार से सम्मारित भारती है रवेंडाट टेगोर सबसे पहले इन्हें ही दिया गया था साहित गीता अंजली के लिए 1913 में इनसे आपका कुश्चन कही बार बन चुका है तो याद रखना है कि पहले भारती है नौवल पुरुषकार विजेता थी रवेंडाट टेगोर इन्हें इन्हें साहित के छित में दिया गया था गीता अंजली किर्थी के लिए इनकी 1913 की बात है चंदशिकर बैंकर रवन बहुत थीक विज्ञान के लिए रवन पिरभाव के लिए ने 1930 की बात है हर्गोविंद खुराना चिकिस्सा और सरीर विज्ञान के लिए अनुगांसिक क पूट और प्रोटीन सेंसलेशन के लिए दिया गया था 1968 में मदर टेशा इगनेस मोंच बुजाक की स्कूव ये सांती के लिए समाच सिवा 1989 में मदर टेशा को 1989 में फिर आपकी सोवा मन्यम चंदशिकर बहुत इक विज्ञान में चंदशिकर सीमा नक्षत्तों के बारे में के लिए 1988 में, अम्रोशन इन्हेंय अर्थसात किषत में दिया गया था कल्यार्ट कारी अर्थसात के लिए 1988 में, बी एरस नाBefore साहिते के लिए 2001 में, बेंकर रमन, राम किष्णनर, रसायन विग्यान के राइव सम के त्री आयामी चित ये 2009 में, कहला सत्यार्थी को संती किष स्बैक्रिट में बाल अधिकारें को पुरोषान करने ही तो 2014 में और अभी आपने देखा है 2019 में आपके अपजीत बनर्जी साहब को दिया गया है नोबल फुरुषकार ठीक है वो भी आपकी भालती हैं उलके है अब चलते हैं मैंट बुकर पुरुषकार की बारे में बात कर लिते हैं यह बेटेन का सरवोच साहित पुरुषकार है मैंड बुकर पुरुषकार बेटेन का सरवोच साहित पुरुषकार है 1979 में से दिया जाने वाला यह पुरुसकार साहित के चित में नोल पुरुसकार की बाद सबसे वड़ा पुरुसकार है यह पुरुसकार बुकर कमपनी और वेटिस पिकासक संग की द्वारा से पुरुप से दिया जाता है या पुरुसकार अंग्रेजी में लिखे उपन्यास के लिए राष्ट मंडल देशों, आयलेंड, जिंबाम्बे की नाग्रेकों को पिदान किया जाता है अगर इसकी पुरुसकार रासी की बात करने तो 50,000 पॉंड इसकी तरासी दी जाती है दोबार गुकर पुरुसकार प्राप्त करने वाली पहली मैला अबेटिस्ट नागरी हैलीरी मेंटल है जो 2009 में भी दिया गया थे ने और 2012 में भी इन्हें दिया गया अब बात करते हैं मेंगुकर प्राप्त करने वाली भारतिये मूल के बेखतियों की तो B.S. Naipol N.A. Free State के लिए दिया गया था पोस्तक के लिए 1971 में सलमान रूस दी Midnight Children के लिए 1981 में अनुधती राय The God of Small Things 1997 में किरन देशाई The Inheritance of Laws 2006 में अरविंद अडिगा The Bright Tiger 2008 में ठीक है फरे आपका Raymond Maxxis पुरुषकार Raymond Maxxis पुरुषकार को Asia का नौबूरुषकार कहते हैं किसे? यही कई बार कुश्चेंज बन चूका है Raymond Maxxis पुरुषकार को Asia का नौबूरुषकार कहते हैं जिसकी स्थावना 1957 में की गए थी Philippines के राष्टपती रेमन मैक्सेस की याद में दिया जाता है रेमन पुरुसकार से सम्मानित कुछ विशिष्ट भारतिये हस्ती आये जैकि सबसे पहले आपका आचार बिनोवा भावे इन्हें याद कर लीजे सबसे पहले उन्नी सो अंठावन में इन्हें दिया अमिताप चोदरी को 1961 मदर टेशा को 1962 बरगीज कुरियन डॉक्टर डारा एन कुरोधी को 1963 जैपिकास नारायन को 1965 कमला देवी चटोबध्याय को 1966 सत्य जी तरे कौन है? सत्य जी तरे इन्हें दिया गया था आपका 1967 में MS स्वामी नातन 1971 में MS सुब्बू लच्मी 1974 बुबली जौर्ज बरगीज 1975 सौंबू मित्रा 1976 इला भट 1977 मविली एरोल रजनीर कांथ एरोल इन्हें 1989 में गौर के सोर गोस और प्रमोद करन सेटी 1981 में दिया गया उसके बाद बीजी बरगीज मडी भाई देशाई इन्हें दिया गया आपका 1982 में त्रिवुवल दास पटेल चंडी परसाथ भट अरोन सूरी और आर के लच्मण बाबा आर के लच्मण को इन सभी को दिया गया था 1984 में बाबा आम्टे साब को दिया गया 1985 में लच्मी चंद जैन को 1989 केवी सुभान को 1991 पंडित रवी संकर को 1992 बानुव जहांगीर कोजी को आपका 1993 में किरन बेदी को भी मिला है 1994 में आई पीएस रेनी ना है हमारे दिश की पहली आई पीएस किरन बेदी साथ पानुरंग अठावली एवं टी एन सेशन सेशन को ये 1996 महसुत सुईता देवी महिश चंद मेहिता 1997 में अवना राय संद 2000 में राजिन सिंग सं 2001 में संदी पांडे सं 2002 में जेम्स माइकल लिंग दोय और इवं सांथा सिंगा इन्हें सं 2003 में फराय आपके एडमिरल रामदास 2004 डॉक्टर भी सांथा सं 2005 अरविंद केजरी वाल जो अभी दिल्ली केजरी वाल मुकमंत्री है इन्हें 2006 में पालागुमनी साइडा 2007 पिकास एन मंदाकनी याम्टी 2008 दीप जोसी 2009 नीलमा मिसरा और हरीस पांडे 2011 कुलंदा दीप फ्रांसीस 2012 अंसु गुप्ता संजीप चेतरवेदी 2015 थोदूर मदा बुसी किष्णा और बेजवाडा पिलसन को 2016 में 2019 में आपके पक्तिकारी था कि जाने माने पक्तिकार हैं रवीश कुमार उन्हें आपका 2019 में दिया गया था ठीक है? याद रुकना त्रे आपके पुलिसजर पुरुसकार या पुरुसकार नीवर्ग वाल्ड की पिकासक जो से पुलिसजर की इसमीती में 2017 से अमेरिका की कोलंबिया विस्विध्याले द्वारा पद्धीकार्टा और साहित के चित में दिया जाता है इसमें जन सेवा को छोड़का पितिक पुरुसकार की अंतरगत इसके अंतरगत आपकी 10,000 डॉलर की रासी पिदान की जाती है कितना? 10,000 या पुरुसकार सामन रेपोर्टिंग आदम कथा कभीता फीचर लेकर नाटक अंतराष्ठी रेपोर्टिंग जन सेवा के लिए दिया जाता है या पुरुसकार पिराथ कर चुके 5 भारतिये गोविंद बिहारी, लाल 1937, छुंपा लाहरी 2000 में, गीता आनन 2003, सिद्दात मुकरजी 2011, बिजज सिहाध्धरी 2014 में रवेनाठ टेगोर की अगर बात करें हम लोग रवेनाठ टेगोर अंतराष्टी इसान्ती पुरुसकार रवेनाठ टेगोर की जनम दिवस की 150 भी बर्षगाट पर 2011 में, भारत सरकार द्वारा इस पुरुसकार की सुरुवात की गए एक करोड रासी का पुरुसकार कभीयों एवं कलाकारों को दिया जाता है बस 2012 के लिए यह पुरुसकार पंडितरवी संकर को 2013 के लिए जुबिन मेहता को दिया गया था मिस यूनिवर्स 1992 में इस्थाफित मिस यूनिवर्स इन कॉर्पोरेशन द्वारा सर्फशिट वहुमुकी सौंदर एवं पितिभा को चैन करने के लिए दे जाता है इस पुरुसकार में आपके 70,000 डॉलर रासी दे जाती है बारत की सुस्मता सेंड ये पॉइंट याद रखना सुस्मता सेंड को 1994 में तथा लारादत को सन 2000 में ये किताब दिया गया लगाता दो बर्स 2008-2009 में इस किताब को जीतने वाली 22 जिलाग पहला राष्ट है सेउक्तराज अमेर्का ने सरवादिक आठ वार ये किताब जीता है मिस वोल्ड पुरुसकार 1959 में इस्था भी तिया पुरुसकार मिस वोल्ड इंको इन कॉर्पूरेशन 22 की सरवसिष्ट सारेरी के इवं बुद्धिक पितिवा को दिया जाते पुरुसकार में आपके 50,000 पॉंड दिये जाते है भारत में आपका रीता फरिया को 1966 में इस्वारिया राय को 1994 में डाइना हेडन को 1997 में युकता मुखी को 1999 और पेंका चोपड़ा को सन 2000 में यह पुरुसका दिया गया लगाता दो वर्स 1999 और सन 2000 में यह किताब जीतने वाला भारत पहला पहला भारत विस्ट का तीसरा राष्ट है सोरी बेनेव जोला ने सरवादिक छह बार यह किताब जीता है ग्रैमी पुरुसका 1998 में इस्थापित यह पुरुसका नेशनल एकेडमी फोर रेकॉर्डिंग आर्ट्स एंड साइंसिस द्वारा पश्चमी संगीत में विस्ट एउदान्त के लिए दिया जाता है 1973 में कंसर्ट फोर वंगलादेश नामक रेकॉर्ड के लिए अन्यकलारकारों के साथ भारत की सुपिस्थिद्य सितारवादत पंडित रवी संकर को ग्यमी अवार्ड मिला था फर उनके सिस्थ से विस्ट मुहन भट को 1994 मिला 2015 में वित्रित 57 बे बार्सिक ग्यमी पुरुसकारों में नेशनल अकेडमी ओप मोसन पिक्चर्स द्वारा फिल्म जगत के चित में दिया जाता है आसकर पुरुसकार इसका ओफिसली नाम है Academy Award of Merit किसका आसकर पुरुसकार का यह पुरुसकार पिती बस फरवरी माय में पिदान किया जाता है आसकर इवा नोबल पुरुसकार दोनों पाने वाले एकमात ब्यक्ति जॉज बनार्ड सु है उन्हें साहत में 1925 में नोबल पुरुसकार दिया गया 1938 में बेस्ट इसकीन पिले के लिए आसकर पुरुसकार भी मिला है आसकर पाने वाले पहली भारतिय भानू अथेया थी जिन्होंने गांधी फिल्म में रिचर्ड एटन बरों की कोश्टियूम डिजैनी की थी सत्य जीत रे को 1992 में आसकर लाइब टाइम अवार्ड दिया गया था आसकर में नामित भार्टी फिल्मों की बात करें तो मदड़ इंडिया उन्नीस वांठावन में सलाम बंबी उन्नीस वाठासी लगान संदोहजार में यह थी आपके कुछ महत्कून पुरुसकार ठीक है इनसे भी आपके कुष्चन से डारेक्ट बनते रहते हैं वह अंडे एकजाम में एक वन लाइनर में और आईये स्पीसिज में आपका पूंचेगा चार पांच लेखक देगा चार और चार आपको दूसरी तरफ उनकी किरती देगा यानि कि उनकी बुस्तके और पूंच ले पन विस्वनात मनु इसमेटी मनु हितोपदेश नारायन पंडित भगवत गीता बेद व्यास सिवराज विजय अमिका दत्त व्यास चाडक सुत्रोणचनी रामावतार यायाती चरित्तम इस्तियार देवधर मुदित मादालासा नाटक गोकुलनात युगाचर भूमी साथ आसंग तत्त कौमिदी तत्त बैसाल्दी नियायवर्थी का तात्वर एसा भी दामुदर्ज गुप्त की है नियाय सूची नेवंद वाचिस्पती मिस प्रवंद कोस जैनत नव संग सह सांख चरित ये पदमकुप्त परीमल हिंदी साहित की अगर हम बात करें तो इसमें आपका देखने को मिलिगा अनामिका हो गया गुण्यन हो गया परीमल जुही की कली ये सभी सूरकांत तिरपाटी निराला साहब की है दोहावली कभितावली विदैपतिका रामचरित मानस ये सभी तुलसी दास की है पदमाबत मलिक महमत जार्सी बीजग कभीर दास जीवत्षना युगवानी चेदमरा ये सभी आपकी सुमित्रा नंदन पंत शावकी है सूर सागर साहित लैरी ये सभी आपकी सूर्द दास की है सुधादमा चरित आपकी नरोत्तम दास की है रामचन्दिका किसोदास सतसई बिहारी पुरिये प्रवास अयुद्ध्या सिंग उपाद्याय यसोद्रा साक्ये तो भारत भालती ये मैथली सरंड गुप्त की हैं कामाइनी आसु इसकंद गुप्त और आजाद सत्त्रू ये आपकी जैसंकर पिसाथ की हैं संससे सडक तक ये धुमिल की अमरित और विस बून और समुद्र ये अमरित लाल सागर की हैं ठीक है उसके आगे है सिंदूर की सहली सिंदूर की होली ये लच्मी नारायन लच्मी नारायन मिस्च साब की जैपराजय ये उपन्दनाट अस्क चन्द कांतरा संतित्ती ये आपके देव की नंधन खत्री गोदान गवन रंग भूमी कायकल प्रमास याद रखिए जासी किरानी विंद्रावन लाल बर्मा त्याकपत सुनीता ये इसकी जैनेद कुमार निहारिका नीर्या यामा इस्तिपर्व ये महादेवी बर्मा साथ के और वर्ष्थी याकी रामधारी सिंग दिनकर सब्त हरिश्चन नाटक और भारत दोदसा ये भार्चन भारतेंदू हरिश्चन्द की है जूटा सच मेरी तेरी उसकी बाद ये इसपाल की है चितलेखा भगविती चरन बर्मा गुनाहों का देवतर धरंबीर भारती चांद का मुट्रेडा गजानन्द मादव मेला अचल फड़ी सुन्नाद रैनू चिंतामणी रामचंद सोक्ल म अध्राकमारी चोहान हल्दी की घाटी स्याम नारायन पांडे भहरवी सोहनलाल दोवेदी बिजय परव है डॉक्टर रामकुमार बर्मा कामधैनू कुबेर नात राय भूले विश्रेचित भगवती चरन बर्मा भासा एवं समाज रामविला सर्मा नदी के दूई एस एच वासायन अग्ये परिती परिकता फड़ी सोर नात्स रेंडू इसके लेकत हैं अगर उर्दू साहित की हम लोग बात करें तो इसमें सोजे वतन मैदाने बुआफा ए मुनसी प्रमचंद साके सोला ए नूर ए जिगर मुरादाबादी की है आवारा सज्दे ए कैपी आजमी अब्दूल्ला हुसेन जू ए सीर आनंदनारेन मुल्ला गुल ए नगमा और आतिस ए गुल ए फिराद गुरपुरुई साहब की हैं ठीक है इसके बाद उदास नसले हैं या आपकी अब्दूल्ला हुसेन आग का दरिया कुल कुरोड तल तुल एन हैदर की अब्गु खा की बक्री डॉक्टर जौकिर हुसेन कुलियात ए मीर मीर सेरेस और प्रोफेसर सम सुर रह्मान फरूकी की गुबोर खाते ए अब्दूलकलाम आजात तहसीर गालिब ग्यानचंद जैन बारा ए दारा मुहम्मद इकवाल बेकरा जगनात आजात हवाई के लिए एक केले की वाप प्या हिस्टी ओप रिचर्ड थेड एडमंड स्पेंसर की फैरी कुइन किष्टो पर मालो डॉक्टर फास्टस जीव ऑप माल्टा बिलियम सेक्सफियर की इनकी अगर किर्तियों की बात करें तो हैं हैंलेट हो गया और थेलो हो गया किंग लियर मैक वैथ रोमियो एंड इसा भी विलियम सेक्सपियर की हैं जॉन मिल्टन पेराडाइस लोस्ट पेराडाइस रेंगेड कोमन्स सेंप्सन एगोनिस्टर लिसी डास अलेक्जेंडर पॉप इनकी कौन कौन सी हैं दी रेप ओफ दी लॉक दी डैनिस एंट से ओन मैन ऐसे ओन क्रेटी सिन जॉनाथन स्वीप्ट ऑफ दी बुक सेंड की हैं जॉन बेनें फिल ग्रिम्स फ्रोग्रेस दी होली वार ओलिवर गोल्ड इस्मित की सी इस्टूप्स टू कंकर दी बीकर ओफ बैक फिल्ड दी टेलर और डेजर्टेड विलेज यसा भी आपकी ओलिवर गोल्ड इसमित साब की है जैन ऑस्टिन फ्राइड एंड पिजू दिस सेंस एंड सेंसेविलिटी एम्मा मैंस फिल्ड पर्क यसा भी आपकी जैन ऑस्टिन की ए चार्ज डेकेंस की बात करने तो ओलिवर ट्विक पेवर् फिल्ड एटल ओव टू शिटीच ग्रेट एक्सपेक्टेशन ओर्ड क्यूरो सेटी सॉप फर डेनियल डेफो की बात करने तो रोबिंसन क्रोसर हैंडरी फिल्डिंग टॉम जोंस चाल्स लेंग एसेज ऑप इलिया तैल्स फ्रॉम सेक्सपियर वेनिटी फियर हैंडरी और बिलियम थेकरे इनकी क्या है समंद्स दी निव कमर्स चार्लोटी बॉन्टे दी वर्जीनियंस जैन आयर एमली वरॉन्टे वुद्रेंग हाइट्स जॉन रस्किन मॉदरेंट पेंटर्स अन्टू दी लास्ट लेविस किरोल एलेसन वंडरलेंड जॉर्ज ऐलियर्ट मिल आ अनल्ड चलूचर एंग अनर्की वाटर वालत इसकोड चैनिथ कनलवर्थ वरेप्रावो ऑस्कर वाल्ड दी वरॉन्ट जॉर्ज मेरीद दी इगो इस्त ट्. इलियर्ट मॉर्ण एंडर इन दी चैथेडर्ल हैंडरी जैम्स पोर्टेट अफ दा लेडी टॉमस हाईडी फ्रॉम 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 दील मेंडिंग क्राउड टेस दी मेर आप कास्टर वीच ब्रेटान आप दी नेटिव एपेर आप डबलू बिलू आईज फिर सैमूवल की बात करें तो सैमूवल बट मी हाइड रोडड किपलिंग जंगल बुक यह भी आपकी कई बार पूच ली गई है रोडड किपलिंग के हैं जंगल बुक एसी कानन डायल एडवेंचर सब सर लॉक हम्स जोज वनार्ड सो एपल काट्ट मैन एंड सुपरमेन आम्स एंड दीमेन पिग मिलीन शेंड जॉन दी डॉक्टर्स डालीमा, बैक टू मैथ्यू सेल है, इस अभी आपकी जॉज वनार्ड सो की है, अल्डस हकले, दी मैन ओप डेस्टनी, मैसेज, वारेंज, प्रोफेशन, ब्रेव नीव वर्ल्ड, एप एंड एसे, जैम्स ज्वाइज, युलिस्स, जैम्स कार्वेट, मैन इडिटर्स अप कुमायू, बेक्रम सेट, एसुटेबल वय, गोल्डन गेट, एक्वल मुजिक, राजकमल जहां, विलू बैर्ड स्पीर, निरथ सी चादरी, एपैसेज तु एंगलेंड, ओटो विवराफी अन अनन इ गुंदार मेंड, मिर्डल, एसें डरामा अगांस्ट इस्टीम, मुहम्मध रजा पहलिवी, आंसर तो हिस्टरी, एम रिमार्ग, आल क्वाइट, वेस्टन फ्रेंट, वेस्टन फ्रेंड, वेस्ट अस्पेक्ट अप्रिकल ट्रेड, एंथिन बंगेस, वेस्टन अर्थली प और हीी, अ रएफस्टन पाली निर्स्टॉत माकलूछ्ण, कविकों भस्षान, रसेंडिए रश्टिम defense, लूइव स्विस– डीन्यॉव जज़प्रीघ, यार्व श्वार्ण अकलम केंड, ऍयू लिजूद, तर श्लिव शिठ bestimm दिश्टॉर्ट, लंवेस्ट परेंड, फॉ इन दारीवर इस्ठीपन रॉमन, और्टरनेटिव टू कम्यूनिज, कैपिटलिज्म एंड आई जन लॉइबॉल, दोनों ही एक ही पुस्तक है, जॉन जॉर्ज आरवे, एनिवल फार्म, यह आपकी कुछ महत्पूर पुस्तक हैं, और उनके लेकरते, अब बात करते हैं, महत् पूचे जाते रहे हैं, बीमेन, लब एंड, एंड लाष्ट, खुसपंद से, बिंग्स ओ फायर, आदम कता है, अपके डॉक्तर, अब्दुलकलाम साब की, आपके डॉक्तर, अब्दुलकलाम साब की आदम कता है, इंडिया 2020, वीजर फो, बीजर फो, दा न्यू मिलीनियन, यह आपके एपीजे अब्दुलकलाम की है, एलोग बे, पीवी नजसेंभाराओ, इंडिया आप्टर इंडिपेंडेंडेंस, विपिन चंद्रा, मीदुला मुकरजी, और आदिक्त मुकरजी, रियोट, ससी थरूर, बहुत अच्छे बकता है, गोश्टा सौप, वसू गीता हरी हरन, माई एर्स थ्रूराज, तू स्वराज, टी एंड कोल, माई एर्स बिद अपू, सत्जी थरे, फ्राइम, जैम्स, मिनोर, बेओंड कस्मीर, सल्मान, खुर्शी दे, एस्ट बेस्ट, सल्मान, रूस्दी, स्पेट एंड अर्दर, टर्न्स, राम्चंद ग्वा Muslim Law and the Constitution, नियामूर्थी एम, भट्टा चार, The Songs of India, तरोजनी नाइडू, साहब बेवी और गुलाम, बिमल्पित, मेवें समस, मुलकराज, अन्द, माई एक्स्पेरिमेंट विद तूरूथ, M.K. गांधी, यानि की महत्मा गांधी, महत्मा चंद, माई प्रेशिदेंशियल येर्ज, आर बेंकत रवन, ए हार्टफोल ओवाडन, डिजिनेरेशन ओफ इंडिया, T.S. सेशन, दी पेरिफ्रिल्स ओफ डेमुक्राशी, P.C. अलेक्जेंडर, संस्कार, यूवार, अनंत मूर्थी, तारीक ए मुजाहिद्दीन, डॉक्टर साध सेशन, इसके बेंजर्ज, आईज, सिप संकर पिल्ले, नांग मंडला, ग्रीस कार्णाड, बेयोंड दा पार, डॉक्टर सीता कांत महापात, आवर फिलिम्स, दियर फिलिम्स, सत्य जी त्रे, आइडल्स, सुनील गवस्का, उसके बाद आगे हैं आपका, आई फोलो दी महत्मा के अमोंसी, आटो बाइग्राफी ओन दी अनन इंडियन, नीरज सी चोधरी, आधिय दूरे मोहनराकिस, और दी ब्राइम मिनेस्टर्स मैं जदा, जनार्दन ठापू, एकोनोमेक पिलानिंग इन इंडिया, असोक में था, एकोनोमेक्स ओप दी थर्ड वर्ड, एस के दे, इंटरनल हिमालायच, विजर हप एस अहलुवालिया, इंडिया ओप दा, आफ अवर देम्स, M. V. कामत, इंडिया चेंजिंग, तारा जिनकिन, इंडिया दी क्रिष्टी क्रिटिकल इयर्स, कुल्दीप नेर, इंडियन फिलोसपी, डॉक्टर S. राधा किष्णन, इंडिया प्राइसलेस हेरिटेज, ए एन, सोरी, एन ए पालकीवाला, इंदराराज इंडिया, S. निहा पायतुल्ला, एपैसिट टू एंग्लेंड, नेरसी चौदरी, अगनी बीडा, इसकी लेका कें, काजी नजुरूल इसलाम, व्रेड, व्यूटी एंड, रिवूलिवसन, ख्वाजा एहमत अब्बास, विल्जववाज इट, इन देट, डार, मेनू मसानी, बलेक, वैडन सड प्रेमिला, केलहन, मितुन जाए, विरेंद कुमार भट्टाचार, माई इंडिया, एस निहाल सी, माई ओन बोस वेल, एम हिदायतुल्ला, माई हदेच, आरकी नारायन, माई ट्रूथ, इंदरा गांधरी, कौनसे, इंदरा गांधी, माई लाइफ एंड टाइम्स, बीवी ग गंदी, सेकंड रेंड, अरुन्च सूरी, यायाती, बीएस खांडिकर, कुरूचेथ, टू कार्गिर, कुल्दीप सेंग, यस्टरडे एंड टूडे, केपी एस मैनन, केपी एस मैनन, केपी एस मैनन, फिर आपके बात है, टूल, लिप्स एंड, एवड, इसके लिए लेका क डिप्लोमेसी इन, पीस एंड वार, टी, एंड कोल, डिस्टेंट, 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 ड्रम्स, मनुवर्म, मलगाओंकर, ना हनेयती, मैती दीवी, निसीत, उमासंकर जोसी, निकेट, ट्राइंगल, बलवंत, गागी, वीडियो स्टोरिज, मीरा, नाहराड, ब्र ऑसार गंदी, इस्टेंट, पॉंड, पॉंड, हर्ट, कपल देव, अनिमल्स, पॉल, निस्टेंट, इनट, रमासिंग, रमासिंग, रमानन, कोटल, यार्ण, यार्ण, ऑल्विर्शिं, शेह, बलिग इट, मैवे, सेचन तेनलूबका रोवरिया, मजूंदा, तर्क श्तर, दा लॉनलिनेस अब दा बिंग राजिस्कन्ना, एक गोतम चिंतामडी की है, एक आइड टू प्राइविट एकोटीच, निया भोवनिया, इद रिस, कीपर अब दी लाइट, अनीता नायर, बेवी मेकर, गीता आर्वामुदन, रेचिंग फोर दा स्टार, इंडिया जर्नी ट भीकेड, दा इंद्रा गांधी इयर्स, पेड़ो मुकर जी, फोर्च, योर फ्यूचर, एपी जी अब्दूलकलाम, दा फर्स्ट, नक्सल, बपादित पूल, पैसन फिलोवर, साहरस मिस्त्री, वेन गोर्ड एच, एट्टेवलर, अरूधती सुबह मन्य, दोहजार चौदे दा इलेक्शन, देट चैंज इंडिया, राजदीब देशाई, सर्देशाई, यह पत्तिकार है, खर्यापकी, नो गुड मैन, अमंग, दा लिविंग, अमेरिका, दा तालिबान एंड वार्ड, थ्रो अफगान, आज, ए आनंद गोपाल हैंस के लिए का, हैंड बुमेंड, क तसीर, ओन एंड फेडिलिटी, इंडियाज मिलिटरी कंटिवियूशन टू दी ग्रेडवार, कैप्टन अमरिंदर सीं, इंडिया सास्त, रेफ्लेक्शन ओंदे, नेशन इन आवर टाइम, ससी थरूर, किसकी है, ससी थरूर की है, उसके बाद है, सेंट ओब एक गेम, किसकी ह यह आपके हैं, रागाओ चंद्रा, इट हैपन्स फोल ए रीजन, प्रीती सिनोय, दी बुक ओप कॉमन साइंस, असोक स्रीनवासन, वर्थ ओप सिनेमा, एनगो का लाओ, ध्यान चंद, दी बजायड ओप होकी, लुईस फर्णांडीज, माई जर्नी ट्रांस्फोर्मिंग, इन्टो एक्षन, एपीजी अब्दूलकलाम, ए मैटर ओप रेट्स, ए सोट बियोग्राफी ओप पतना, ए अमिताव कुमार, अमिताव कुमार, भेरी तल्स एंद, फिप्टी, उपमन्निव चतरजी, बेर्दा लांग, ग्रास बैर्ट्स, नीला वासवाने, नीला वासवा फ्रयाप के बाद, मैंडेट, विल अब दा पीपोल, भी संग भी, आल देट, कुड हैब बीन, महिस्वाट, टू एस एंड मंथ, एंड ट्वेंटी, एट नाइन, एट नाइट्स, सलमान रुफ्ती, इडिटर, अन प्लेग्ड, मीडिया, मैगनेट्स, निजाज एंड मी, ह आमल नाइन बजाज, आर्किटेक्ट अब दी बजाज गुरो, गीता पैरामल, दा इंडियान पार्लियामेंट, एक क्रिटिकल अपेजल, सुधापई और अभिनास कुमार, दा फ्रेंट रो, कन्वर सैसन अब सिनेमा, अनुपमा चौपडा, फ्रांगली फ्रेंटियस, दी सेक्रेश्टी ओप मुंबई, टेरर अटेक्स, सरोज कुमार पत, दा के ओस बिदिन, आसमयाच चालिया, इंडिया पार्लियामेंटरी डेमो, डेपलोमेसी, स्पीकर्स पर्पेक्टिव, मीरा कुमार, फेशिच एंड, पिलेशिच, दीबगनाय, कैपीटल, रामदास, गु कुई जीशन लो, जैराम रमेश, ग्रें सेंगलर, जैराम रमेश, एट दी हल्म, बी किष्णामूर्थी, सौराब गांगोली, क्रिकेट, कैप्टैंसी, एंड, कंटोवर्सी, ए सब्त रिशी सरकार, एट उप इंडिया, दी मुसलिम सागा, सल्मान स्कुर्सी, ए सूटेव इसलिए आप अच्छे से उसी टाइम देख लिया करिए, एक दो बार पढ़ लीजे, कि अगर आता है तो थोड़ा याद बना रहे है, और बाकी जब चर्चा मेरा रहता है जो भी उसे देखते रहे है, दा कंप्लीट स्टोरी ऑफ इंडियन रिफॉर्म्स, टूजी पावर एंड प्राइबिट एंटरप्राइज, पिदी बेजल, दी पास्ट बेपोर अस, रॉमिला थापर, दा हॉस ऑप हेड़न मदर्स, बीराग स्याल, फिलेड और फा दा ओर और फेंज, फोर वर्स, साइने एंटोनी, आहम्दाबाद, एट रिटी इन दा वर्ल्ड, अमरता साह, नहरु एंड एटेवल्ड, लिक्रेशी, आर एंट पीसी, कस्मीर एबाचपी, एर्स, एस दोलत, वन इंडियन गर्ड, चेतन बागत, दा मिलेटरी ओप अन्मो अडिगा, नीचे भी आपकी कुछ मत्मून पुष्टरें दीए हैं, और चर्चित पुष्टक उनकी विदेशी लेकक हो गए, इन्हें भी देख लीजे, बिलेड अंगेश्ट, दम, स्रोथ, जोनाथन, ग्रेक गेसन, ग्रेक सन, एंपाइर फॉल्स, रचर्ड रोसी, इंस समंस, जोन्स, ग्रेसम, बॉलीवर्ड, बॉय, जस्टन, हरी, बैड मैंस, वेस्ट, रोलेंड, पेरी, हरी पोर्टर एंड दी फिलोसफर्स, स्टोन, जेकेर, रोलेंड, दी साइलेंट, क्राई, कैनेजाबुरो, कैनेजाबुरो, ओय, लास्ट पुष्ट फॉर्ट विलाद जिर जिर्नोर्षकी, मातमा गांदी नन वालेंड, पावन इन एक्षन, इन एक्षन, देनिस डाल्टन, लिवर्थ, लियो निद, बिलिजनेव, रेज अप एंजिल्स, सिद्नी सेल्डन, रेड स्टार ओवर चाइना, एडगर स्नो, दी सांट एंड फुरी, बिलियम पॉक् सेबन लेंप्स ओफ आर्खिटेक्चर, जॉन रस्किन, सेंचुरी, सेंचुरी एए बिलियम कॉफनर, सोहराब एंड रोस्तम, मैथू अनोल्ड, स्टोरी ओप दा रियल मैन, याकी निकुलाइव, पुरे वाई, स्टोरी ओप माई लाइव, मॉसी दयान, स्मॉल लेंड, ल दा लाइंग देज, नादिर गाइडीन मत, दा लॉंग सेटो, स्ट लाना एलिल, यूओ, हाव ट वाज, हाव लेंड, जैम्स केल्में, केल्में, बेंड पीस, रिचर्ड नेक्षन, प्रेंसेस इनलव, एं पास्तनाथ, दा प्रेंस ओप बेल्स, जोनाथन, दिम्बलावे, कॉफली एक्ट, ओफ लॉयल्टी, जराफ्फ्रे हो, दा फिलवी फाइल्स, जैनरिक बोरोविक, अर्थ, एमाइल जूला, आइलेंड इन्दा स्ट्रीम, अनेस्ट हेमिंग वी, आइसा विला, जान कीट्स, ओर्स, ओटम लिवज, ओप उल्ला, ओप हुमेंस बोडी, डबल समर्शेट मॉम, उसके बाद है, देयर डोकुमेंट्स, इर्विंग बेलेस, ओल क्वाइट, अन्दी वेस्टन फ्रेंट, एरिक मेरिया, रिमार्ग, ओल तिंग्स विराइट, अन्द ब्यूटीफॉल, जैम्स हरियट, इंडिया डिस्करवर्ड, जान कीए, इंडिया चाइ इन मेमुरियम, अल्फिर लॉर्ड तैनिसन, इन सर्च अप गंधी, रिचर्ड अतन्मरू, इन विजिवल मैं, एच जी वेल्स, एंटी मैसी, जीन, पालसात, इंफावर्टेंस नेश अप बिंग, अन्स्त, ओस्कर वाल्ड, इवानाहो, सर्वाल्टर स्कोर्ड, यर अप द हेंरिक की सेंजर, इलियट, फेवडर दोस्तावस्की, एक क्रिटिक और प्योर रिचन, इमानुएल कांट, दी गाइड फोर दी परफ्लेक्ष्ट, ए एफ समाकर, ए चाइना बैसेज, जोन कीनेत गालब्रे, ए डॉल्स हाउस एप्षन, ए देंजर रस प्लेश, ए देंजर प्लेश, आपके डैनियल पैटिक मोईनी हन, ए परस्नल एडवेंचर, थियोडोर एच राइट, अंकल टॉम्स किविन, हैरियट बीचर इस्टो, अगस्त उन्नीसो चौदै, एलेक्जेंडर सोल्जे नित्सिन, अधर साइड ओप मिडनाइट, सिडनी सिल्टन, अन्ना केरी केरी, केरी नीना, लिल तॉल्स स्टो, विलर्ड लाइड, उन्नी सिल्टन, ब्लाइन बीुलीटी, बॉरिस पास्टनाट, मधर मैक्सम गोर्की, मधर इंडिया, कैथरीन मिव, धी माउजर मॉलीरे, धी मैजर मॉलीरे हैं, धी मेड्सम ग्राउंड, मारगरेट डेवल, मेन क मूनलाइट सुनाटा एल्बी बिथुवन दी मेकिंग ऑप ए मिड्समर नाइट्स ड्रीम डेविड सेलवन मैजिक मांटेन थॉमस मान थॉमस मान फिर आपका मैन ओप डिस्टनी जॉज वरनाड सो ए भी पूछ सकता है मैंटकाइंट अधर आर्थ अर्नाल्ड तैनवी मरेज और मॉर्ल्स वंतें रसल मॉर्स एम पोस्टर यॉलिर्स सिस जैमस्वाइस राइटर सोप मैं थामस्वें राइटिंग दी स्टाम हेरोल्ड मेलन जीन किस्टोफर रोम्या रोला जैन आयर जैन आयर चालूट ब्रांटी टाइम मसीन एच जी वेल्स तारजन ओप दी एप्स एडगर राइस तू बेमन अलबर्टो मॉराविया ट्रॉपक अपकाइंसा हैन्री मिलर दीटराइल फ्रेज फक्का कपका ट्रेनिटी लियोन यूरिस डाइलेमा ओग अबर टाइम हेरोल्ड जोसफ लास्की डॉक्टर जीवागो जीवागो वोरिस पास्तरनाग डॉन जोन लॉर्ड वायरन डॉन क्वी क्योजोट मेगवल डी सेवेंटीच डेवेकल एमायल जोला डिवाइन कमेडी एलली घेरी दानते देस्ट अप मैन चाल्स तर्वीन डेथ पिट्याट आई ए हरिंटन तलिसमन सर्वाल्टर स्कॉत तर्ण वर्ट कोलन में किलू थैंक्यू जिप्स पीजी बॉड़्टाउस त्रुदी इंदियन लुकिंग्वागो देवल सल्वान दस पेक्ट थैंक्व थैंक्यू जीप्स थुट्टा फैडरिक विलहम नीसे दास केपिटल कार मास्क ये भी आपकी पूँच सकते हैं दी प्रिजिनर ओप जैंडा एंथनी ओप उननिस उचारे एलशी जॉर्ज और्बेल नाना एमाइल जोला दी नेकेड फ्रेश सिड्नी सेल्डन पाकिस्तान दी गैदरिंग स्ट स्टीपन होकें साहिब की है ठीक है हरी पोर्टर एंड दी हाफ ब्लेड फ्रेंस जेकी रोलिंग हरी पोर्टर एंड देथली हालोग्ज की जेकी रोलिंग एन अमेरिकन ड्रीम नॉर्मन मेलर इली नोर इमार्ग एलाइव राचल हॉम्स वल्दी फाइटस एम मैं मुईलर लीडर्शिप इन वार एंड पीस लेओन पिनेटा एवं जिम नुटन किये दब बॉन क्लोक्स देविड मैसल दारेट साडी जेवियर गुरी चैंजिंग तो मॉरू सिदिनी शल्डन एचिवित एपास्ट एहम्दाबाद एथर डेविड एथर डेविड एष्थर ब्रेट एप इसकंडरल संडरा ब्रांट एमधि एफेक इन साड नरेंद मोधिच चंपन तो ट्रांस पर इंड लांस प्राइस एबुक अप्रिंपल लिविग ब्रेप नोट्स फ्रम देह रसकेंबंड मैसल ओमा दालाइव पितर सलेविड गंधि एफर्स एप्स एविव इसके बाद दमधि एफेक इनसाइड नेंद मोधि केंपियंड तो ट्रांस प्राइस ब्रांस प्राइस ब्राइब। लाइब एच डबलू ब्रांस पुति ने जिम रसिया एंड इट्स फ्यूचर विद दी बेस्ट वाल्टर लेक्यूर सिक्समसीन सिक्समसीन आई डॉन्ट लाइट क्रिकेट आई लव इट क्रिस गयल की है किसकी है क्रिस गयल की एथी कुछ आपकी मत्कून बुक्स और उनक कि नाम कि अब आपका सब्द संचेब कि सब्द संचेब अंग्रेजी के अब वेईशन का हिंदी रूपांतर है इसकी उत्पत्ती सरप्थम लेटें भासाब से हुई थी पैरा में इस रूप में मानता मिली किन्तु धीरे-धीरे विक्सित भासाओं में संचेब नाम का प्र IAD इसका पूरा नाम का है Association of Domestic Companies Affected by Dumping, AMC Asset Management Companies, APC Agriculture Frices Commission इससे भी आपके डारेक्ट कुस्चेन कई बार बनते आए हैं One Day Exam में इस तरेकी कुस्चेन अधिक पूछे जाते हैं SOCHAM यानि की A-S-O-C-H-A-M Associated Chamber of Commerce and Industries का पूरा नाम है BIFR Board for Industrial and Financial Reconstruction BIS Bureau of Indian Standards BOLT BOLT Build Operate Lease Transfer BSE BSE Bombay Stock Exchange Bombay Stock Exchange CAPART BCRT Council for Advancement of People, People's Action and Rural Technology CII Confederation of Indian Industries C-CRISA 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 Central Research Institute for Dry Land Agriculture CRICIL इसका पूरा नाम है Credit Rating Information Services of India Limited C-R-R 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 को क्या बोलते हैं C-R-R को क्या बोलते हैं C-R-R को क्या बोलते हैं C-R-R Ratio E-C-P E-C-A Essential Commodities Act Commodities Act ECGC, Export Credit Guarantee Corporation, EEFCA, Exchange Earner, Foreign Currency Account, EPCH, Export Promotion Council, Forehand, Handicrafts आँगे हैं आपका EPZ, क्या कहते हैं थे? Export Processing Zone, FCNRA, Foreign Currency Non-Resident Account, FCRA, Foreign Contribution Regulation Act, FEMA, FEMA, Foreign Exchange Management Act, फ्रे आपका FICI, इसका पूरा नाम है Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry, FII, Foreign Institutional Investor, FIPB, Foreign Investment Promotion Board, GST, Goods and Service Tax, GST को क्या बलते हैं? Goods and Service Tax, होड़को यानि की HUDCO, इसे कहते हैं Housing and Urban Development Corporation, IFCI, Industrial Finance Corporation of India, IFFCO, इसका पूरा नाम है Indian Farmers Fertilizers Corporate Limited, MMTC, इसे कहते हैं, पूरा नाम है Minerals and Metals, Tadding Corporation, MRTPC, Monopoly and Restrictive Trade Commission, नाबाड, इसका पूरा नाम है National Bank for Agriculture and Rural Development, फिर उसके बाद है NAPED, इसका पूरा नाम है National Agricultures Co-Operating Marketing Federation, NSSO, National Sample Survey Organization, PAN, Permanent Account Number, Sensex, Sensivity and Dex of Share Price, SLR, Stash Tutorial Liquidity Ratio, इसका पूरा नाम है, फिर आपके अंतराष्टी है, क्या है, अब कुछ अंतराष्टी है नाम है, APEC, APEC, Asia Pacific Economic Corporation, इस संगठने याद रखिए, इनके बारे में हम लोग बहुत बिस्ताल से पढ़ चुके हैं, जो आपके मतरण संगठनों के सुची बनी हुई है, उसमें डले हुए हैं, बहुत बिस्ताल से बताये गया है, पूरा ये किक करके, तो आँ जाकर देख सकते हैं, ASEAN, Association of Southeast Asian Nations, इसका पूरा नाम इसमें कौन-कौन से दिस, बंगलादिस, इंडिया, म्यानमार, स्रीलंका, थाइलेंड एकोनोमिक कोरॉपरेशन कहते हैं से, CIA, Central Intelligence Agency, इन सब को अगर आप जानना चाहते हैं कि यह हैं क्या के, तो आप वहाँ जाकर देख सकते हैं, एक एक करके सब को बताये गए हैं, CIS, Commonwealth of Independent States, EFTA, European Pre-Trade Association, ESA, European Space Agency, ESCAP, A, आपका एकोनोमिक और सोशल कमिशन फोर इन असिया और पेसिफिक, FAO, Food and Agriculture Organization, FBI, Federal Bureau of Investigation, IAEA, International Atomic Energy Agency, IATA, International Air Transport Association, इसका पूरा नाम है, आपका IBCC, International Bureau of Chamber of Commerce, ICJ, International Court of Justice, ICPD, International Conference on Population and Development, ICRC, ICRC, International Committee of the Red Cross, IDA, International Development Agency, ILO, International Labour Organization, IMF, International Monetary Fund, Interpol, Interpol Policy, IORARC, Indian Ocean Rim Association for Regional Corporation, IPU, International Interpolarlementary Union, IRC, इसे कहतें International Red Cross, ITU, International Telecommunication Union, उसके बाद है, आपका KGB, क्या, KGB, कौमी तेत, गोशुट डार्स्ट बेनोनी बीजो पास नोस्ती, नाप्ता, North American Freighted Agreement Area, NATO, North Atlantic Treaty Organization, OAPC, Organization of Arab Petroleum Exporting, OPEC कहते हैं से, OAU, Organization of African Unity, OECD, Organization of Economic Co-Operation and Development, उसके बाद है, साप्ता, SAFTA, South Asian Freighted Area है, साप्ता है, साप्ता है, साप्ता है, साप्ता है, प्रेश्ट प्रेश्ट बार्स्टाइड अग्रेमेंगा, UIA, Union Internationalist Advocates, फ्रयापका, UNCED, United Nations Conference on Environment and Development, फ्रयापका, UNC-LUS, United Nations Convention on the Law of Sea, उसके बाद आगे हैं आपका UNCTAD, यह है आपका United Nations Conference on Trade and Development, UNEP, United Nations Environment Program, UNESCO, United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization, UNFPA, United Nations Population Fund, UNICEF, UNICEF, United Nations International Children's Emergency Fund, UNIDO, United Nations Industrial Development Organization, WFTU, World Federation of Trade Union, WHO, World Health Organization, WMO, World Meteorological Organization, WTO, World Trade Organization, BIMCA, Young Men's Christian Association, फिर आते हैं आपके विज्ञान से सम्मंदीत कुछ मात्पून सब्सक्राइब, ABC, Atomic Biological and Chemical Warfare, Audit Bureau of Circulation भी इसे कहते हैं, ABM, Anti-Valistic Missile, ACAS, Airborne Collision Avoidance System, उसके बाद हैं आपका ACD, क्या है, ACD, टकराओ पितिरोधक उपकरन, I, AICTE, All India Council of Technical Education, फिर आपका AIDS, ये आपका Acquired Immunodeficiency Syndrome, MS, AIMSM, All India Institute of Medical Science, ASLB, or Augmented Satellite Launch Vehicle, BCG, BC, Bacillus Calmaty Guirin, फिर आपका CAISS, Committee for Authorizing the Staff Establishment and Operation of Indian Satellite System, CD, Compact Disc भी कहते हैं, Certificate of Deposit भी कहते हैं से, CFC, Chloro-Chloro Carbon, CISC, Complex Extraction Set Computering, Cosmet, Communications Satellite Corporation, CBR, Cockpit Voice Recorder, DDT, Dichloro-Dipenyl, Tricloro-Ethane, फिर आपका DNA, Deoxy-Ribonucleic Acid, DOS, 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 DESK, DESK Operating System, DPT, Dephtheria, Pertussis and Tetonis, DSP, Digital Signal Processing, Email, Electronic Mailing, EEG, Electro, इनसे, Flowgram, EL, Electroluminescent, ELINT, ELINT, Electronic Intelligency, ELISA, Enzyme Liquid Immunosorbent, ELISA Test, ENIC, Electronic Numerical, Integator and Calculator, ESP, Extrasensory Perception, ESR, Electron Spend, Rojo Resonance, EVM, Electronic Boating Machine, जिसका अफ्लो, बोर्ट डालते हैं जिसे, EVR, Electro Video Recording, परावका App, BTR, Fast Video Test Recorder, Fire FIRE, Fully Integrated Robotized Machine, FM, Frequency Modulation, GEMS, Gateway Electronic Mail Services, GIAS, Gateway Internet Access Service, GMRT, Giant Meter Wave Radio, Telescope, GMT, Greenwich Mean Time, GP, SS, Gateway Packet Switching System, GSLV, Geo Synchronous Satellite Launch Vehicle है आपका, Upgrade भीजने बाला, फरे आपका हाल, यह आपका हिंदोस्तान, Aeronautics Limited है, HBB, Hepatitis B Virus, HIV, Human Immunodeficiency Virus, HMT, Hindustan Machine Tools, HRPT, High Resolution Pictures Transmission, फरे आपका ICBM, Intercontinental Ballistic Missile, IMAP, Internet Mail Access Protocol, INSAT, Indian National Satellite, IntelSAT, International Telecommunication Satellite, IRBM, Intermediate Range Ballistic Missile, ISDN, Integrated Services Digital Network, IBF, In-Vitro Fertilization, IBM, In-Vitro Maturation, Meteorological Satellite मौसम उग रहे हैं, यह आपके कुछ खेलकून से सम्मदित, short form दी गई हैं, उनके full form, AAAA, 4xA, Asian Amateur Athletics Association, AAFI, Amateur Athletics Federation of India, AGF, Asian Games Federation, AIFA, AIFA क्या है, All India Football Association, AKFI, M4 Kabaddi Federation of India, BCCI, Board of Control for Cricket in India, कई बार सुनते रहते हैं, आपको, CCI, Cricket Clip of India, Cricket Club of India, FIFA, International Football Federation, FIH, Federation of International Hockey, IBM, International Badminton Association, ICC, International Cricket Council, IOA, Indian Olympic Association, IOC, International Olympic Committee, MCC, Melbourne Cricket Club, NIC, National Institute of Sports, SAI, Sports Authority of India, कुछ बिवित और दिये गए हैं, इनने भी देख लिजे, AAD, N-O Domini, A-M, Antimeridium, Award, A-B-A-R-D, Association of Voluntary Agency for Rural Development, BC, Before Christ, BC को क्या कहते हैं, Before Christ, CBI, Central Bureau of Investigation, CVSC, Central Bureau Board of Secondary Education, CID, Criminal Investigation Department, CIS, CISF, Central Industrial Security Force, के लास, इसका पूरा नाम क्या है, Computer, Computer Literacy and Studies in School, CMDRO, Central Marine Design Research Organization, फिर आपका, C-O-F, M-O-W, M-O-W, इसका पूरा नाम है, Central Organization for Modernization of Berkshop, C-U-P-U, Sorry, C-O-P-U, Parliamentary Committee on Public Understanding, C-S-I-R, इसका पूरा नाम है, Council of Scientific and Industrial Research, फिर आपका Direction यानी की D-R-E-S, Department of Renewal Energy Sources, इर्था यानी की I, Sorry, E-R-D-A, Energy Research and Development Administration, FTII, Film and Television Institute of India, GSI, Geological Survey of India, आँगे आपका, HMI, इसके क्या कहते हैं, हिमालाय माउंटें रिंग इंस्टिट्यूट, IARI, Indian Agriculture Research Institute, ICAR, Indian Council of Agriculture Research, ICCR, Indian Council of Cultural Relations, उसके बाद है, ICMR, Indian Council of Medical Research, अभी जो भी कोरोना पर आप देखते हैं, जाच चलती है, वैक्सीन की बात करती है, तो इसी का जिकर आने लगता है, ICSSR, Indian Council of Scientific and Social Research, IDPL, Indian Drugs and Pharmaceuticals Limited, IDSA, इसका पूरा नाम किया है, Institute of Difference, Studies and Analysis, IIAR, Indian Institute of Agricultural Research, IPC, Indian Panel Code, ITDC, Indian Tourism Development Corporation, NCERT, इस सब्दे से आप पर्चित होंगे, अगर आप Civil Service की तयारी कर रहे होंगे, या पर State PCS की, National Council of Educational Research and Tending, क्योंकि NCERT आप लोगों के लिए, अगर आप वो IIS या PCS बनना है, तो यह आपके लिए राम बाने, इसके बिना आप कुछ नहीं उखाड सकते हैं, ठीक है, अगर अच्छा अच्छे से क्वालिफाई करना है, हो सकता है, State PCS आप निकाल दे में आप, NCEIT पढ़े हों, लेकिन मुझी नहीं लिखता है, कि Civil Service को भी निकाल पाएगा, बहुत ज़रूरी बुक्स हैं यह आपके लिए, और State PCS में भी काफियत तक पढ़ना पड़ चाहिसे भी, NDDB, National Dairy Development Board, उसके बाद है अपका, नेम, यानि कि NIEM, इसे क्या कहते है, National Elementary Education Mission, NFDC, National Film Development Corporation, NEPT, यानि कि NIFT, National Institute of Fashion Technology, यानि कि OIL, वाल इंडिया लिमिते, PAC, Public Accounts Committee, PAC, मतलब, Public Accounts Committee, PCI, Press Council of India, PDS, Public Distribution System, PIV, Press Information Bureau, PM, Post Meridium, PTI, Press Trust of India, RAW Research and Analysis, BING, RMS, Railway Mail Service, CELL, Steel Authority of India Limited, UGC, University Grant Commission, UNI, United News of India, इस सब्दों को भी आप बाको भी समझते हैं, UPSC, Union Public Service Commission, BVP, BELU Paypal Post, FRCS, Fellow of the Royal College of Surgeons, RGS, Fellow of the Royal Geographic, Geographical Society, Society, फिर आपका, आँगे बास करते हैं, Get, General Agreement on Tariff and Trade, ब्यापार से सम्बंद देते हैं, GIF, Global Environment Fund, GPS, Global Positioning System, GSP, General Light System Preference, TRIMS, यानि कि, TRIMS, इसका पूरा नाम है, Trade Related Investment Majors, तरहाखका, WW, World Wide Web, यानि कि, World Weather, वाज भी कहते हैं, जॉब फेन, ZOPAN, John of Peace, Freedom and Neutility, AIIB, Asian Infrastructure Investment Bank, ATT, Arms Trade Treaty, अमरत, AMRUT, Attal Mission for Rejuvenation and Urban Transformation, BIPS, Base Erosion and Profit Sharing, CCAMLR, Commission for the Conservation of Antarctic Marine Living Resources, CE-MDE, The Center for Environmental Management Ecosystem, फिर आपकी, CISMOA, Communications and Information Security, Memorandum of Agreement, फ्रयापका केफराल, यानि कि, C-A-F-R-A-L, The Center for Advanced Financial Research and Learning, C-A-I-T, The Confederation of All India Traders, D-O-M-W, The Difference of Sets Management, E-L-S-S, Equity Linked Savings Scheme, फिर आपका, F-I-P-R-E-S-C-I, The International Federation of Film Critics, या आपका, फसा, यानि कि, F-S-S-A-I, Food Standard and Safety Authority of India, F-S-A-I, The Food Safety Standard Authority of India, दो वाद दोरा दिया गया है, यानि कि, G-A-I-N, The Global Alliance for Impured Nutation, फिर आपका, G-I-A-N, Global Initiative of Academic Network, हिर्दय, यानि कि, H-I-R-I-D, A-Y, Heritage Development and Augmentation Union, I-N-A-P, India New Bond Action Plan, I-I-I-F, Indian Inclusive Innovation Fund, मानस यानि कि, M-A-N-A-S, मौलाना आजार नेशनल अकेडेमी फोर इस्कल्स, फिर्यापका, M-O-O-C, Massive Open Online Courses, M-U-D-R-A, Micro Unit Development Refinance Agency, N-A-C-W-C, National National Authority Chemical Wapens Convention, नेशनल इस्टिटीट फोर ट्रांस्फोर्मिंग इंडिया यानि की नीति आयों जो देखते हैं उसी की बाद के जा रहे, N-G-A-C, National Judicial Appointment Commission, N-G-O-O-C, National Games Organization Committee, E-R-P-A-P, National Electoral Role Purification and Arthetication Program, फ्रेयापका N-G-A-C, National Judicial Appointment Commission, N-E-L-P, New Exploration Licensing Policy, N-P-T-I, National Power Training Institute, P-S-S-I, Power Sector Skills Council, फ्रेयापका सेगी, यानि की S-A-G-Y, संसा दादस ग्राम योजना, जब सुरू में चलाई गई थी तो बहुत इसके तहर गाउं गोद लिये गए थे, लेकिन फिर पता नहीं क्या हुगा कि अब घटते घटते, अब ना के बराबर बच्चे हुए हैं, और जहां है भी तो हां भी इस्तिती वहीं डाली डाली है, STEM यानि की S-T-E-E-A-M, Science, Technology, Engineering, Educational, Agriculture and Medicine, S-P-C, 7th Pay Commission, U-S-T-E-A-D, Upgrading the skills and training in traditional efforts, crops for development, फिर आपका यह हो गया आपकी अभी तक, जितने भी short form थी, और इनसे भी questions आपकी बनते रहते थी, यह आपकी मत्पूर्ट तित्ही आएं, सब्टाइवर्स, एभूं दसक, जन्वरी माय की देख लिए आप लोग, याद रखे इसके जो भी दिवस मनाय जाता है, उसका ठीम रहती है जो, उसे भी आप लोग जब भी, जैसे 2020 में आप पेपर देंगे, तो उस सहल में जो भी आपकी थीम सरही है, उनके बारे में याद भी रख लिया करेगा, ठीक है? एक जन्वरी को आपका नागालेंड दिवस, आर्मी मेडीकल कोर स्थापना दिवस भी मनाय जाता है, आठ जन्वरी को आपका अफीकी राष्टिय कॉंग्रेस की स्थापना दिवस मनाय जाता है, नौ जन्वरी को विस सहास दिवस, प्रवासी भारतिय दिवस के रूम में भी मनाय जाता है, लालवादो साच्तरी की पुन्ड तिथी 11 जनवरी को 12 जनवरी को राष्टी युवा दिवस स्वामी विवेक अनन्द की जनमतिथी की रूम में 15 जनवरी को थल सेना दिवस 20 से 25 जनवरी के बीच भारतिय परहतन सप्ताय मना जाता है 21 जनवरी को मेगाले दिवस मडीपूर दिवस और तिपुरा दिवस यानि कि इस दिन इनका नए बनकर राज आये थे जैसे आपने देखा होगा मद्धपेदेश दिवस एक नवंबर को बनाये जाता है क्योंकि मद्धपेदेश एक नवंबर को आपका 1956 में बना 21 जनवरी मेगाले दिवस मडीपूर हो गया है और तिपुरा 23 जनवरी देश परेम दिवस सवास्चन बोस का जनम जनम दिवस जो बड़े गयते हैं आप होई 24 जनवरी की राष्टिय वाल का दिवस 25 जनवरी को अंतराष्टी उतपात दिवस अंतराष्टी सीमा कर दिवस भारतिय परेटन दिवस राष्टिय मतदात दिवस राष्टी मतदात दिवस याद रखिए 25 जनवरी को मनाये जाता है क्योंकि आप जानते हैं 26 जनवरी 1950 को आ पहांसेक रूप से लाग हुआ था कुछ पिराहधानों की साथ 28 जन्वरी लाला लाचपत्राय का जनम दिवस 28 जन्वरी 1836 में हुआ था थीच जन्वरी को सहीद दिवस मादमा गांधी की पूर्णती थी राष्टी कुष्ट रोग निवारन दिवस और राष्टी शक्षत दिवस मना जाते हैं उसके बाद आता है फरवरी, डाग जीवन दिवस, बीमा दिवस, तटरक चक दिवस, दो फरवरी को स्री लंका का राश्टी ये दिवस, चार फरवरी को विसकेंसर दिवस, छे फरवरी को संतरवीदास जैन्ती, जमू कस्मीर दिवस, नो फरवरी को डॉक्टर जाके रोसेन का जनम दिवस, बारे बारे फरवरी को उत्पादता दिवस, भारती पर रेटन विकास नेगम, गुलाब दिवस भी आपका बारा फरवरी को मनाया जाता है, जो आप गुलाब दिवस मनाते हैं न, आजकल कुछ जानदा ही मनाया जाता ह तो आप भी याद रुखिए पर 14 फरवरी आती है तो सेंट वेलेंटाइन डी दिवस मना जाते हैं प्रेम दिवस जो आप देती रहते हैं मिसाइल है अपनी अपनी है चली अच्छा है पर आपका 20 फरवरी आउड़ाचल पिदेश दिवस मेजोरम दिवस 21 फरवरी विसमात दिवस 24 फरवरी केंदिये उतपास सुल्क दिवस 28 फरवरी राष्टिय विग्यान दिवस सीवी रवन जैनती इसी दिन रवन पिरवाह की खोज़ भी वी थी 29 फरवरी मुरारजी देशाई का जनम दिवस राष्टिय अनसा मुक्ती दिवस इनका जनम दिन चार सालों में एक बार आता है मार्च की बाद अगर हम कहें तो चार मार्च को आपको राष्टिय सुरक्षा दिवस 6 मार्च को विस्वधन्त चिकरसक दिवस 8 मार्च को और अंतराष्टिय महला दिवस 11 मार्च को अंडवान निकवार दिवस 12 मार्च को केंद्रीय उद्धोगिक सुरक्षा बल 20cak वियस मार्च को विस glioreya दिवस 20 से खोशाँलागर दिवस तीजसरा रवी और हुअ बार्थ 20 तकक रूमनाय जाता हुआ मैं की की कि बस अंतराष्टी र χारामनुह सा बढून इससा कि और और था याद रंश cursed विश्व जल दिबस मनाए जाते हैं, तेईस मार्च को अपका विग्यान, विश्व मौसम विग्यान दिबस मनाए जाते हैं, 24 मार्च को विश्वर तपेदिक दिवास और गिरामीड डाग चीवन वीमाद दिवास 27 मार्च को विश्वरंगमंच दिवास और 28 मार्च को राष्टिय नौबहन दिवास 30 मार्च को राजिस्थान दिवास फिर आता है अपरेल तो एक अपरेल को उड़ीशा इस्थापना दिवस और मूर्ख दिवस जो आप बनाते रहेते हैं उसी भी बात कराऊं पाँच अपरेल सम्ता दिवस राष्टिय समुद्धिक दिवस साथ अपरेल को विश्व स्वास्त दिवस महिला चिगिस्सा दिवस नौ अपरेल को राहुल सांकितयायन जैंती मना जाती हैं दस अपरेल को जलसा साधन दिवस दस अपरेल को डॉक्टर हनी मैन जनम दिवस हॉमित पैथी चिगिस्था के पद्धिति के जनक हैं इव माने जाते हैं ठीक हैं आप जानते हैं कि 13 अपरेल 1929 को यह घटना घटी थी 14 अपरेल डॉक्टर भीमराव मेड कर जानती अगनी समक दिवस वर्तमिलाडू दिवस 14 से 20 अपरेल यह अगनी समक सप्थाय की रूम में मना जाते हैं 15 अपरेल हिमाचलपित दिवस 17 अपरेल विस से हीमोपोलिया दिवस 18 अपरेल 20 विरासत दिवस आजाधिंद भौ्ट दिवस 22 अपरेल 20 पित्भी दिवस 23 अपरेल 20 पुस्तक दिवस और कोपीराइट दिवस 26 20 April चेरनोबिल दिवस फर चलते हैं आपके मैmern मैं एक मै अंतराश्टी सैमिक दिवस मैं दिवस सैमिक दिवस महार ई MIC गुजरात UP 2 मैं दिवस अस्तमा दिवस सत्य जीततुरे की जैठी माई दिवसètres प्रेश स्वतन था, चार मई के बाद 5 मई, विस सूर दिवस, छे मई मौतिला नहरू दिवस, आठ मई, विस प्रवासी पक्षी दिवस, विस रेड क्रोस दिवस और पित्थ दिवस, मनाया जाता है आपका आठ मई को, दूसरा रवीबार आपका मई का मात्र दिवस के रूम म मनाया जाता है, 11 मई को आपका राष्टी प्रवद्गी की दिवस, जन संख्या इस्थरी करन दिवस, मद्विदे सासंद्वारां घोसित किया गया था, सबसे पहले, जन संख्या इस्थरी करन दिवस, 12 मई, विस नर्स दिवस, 13 मई, भूर्थपूर राष्टी ए, दिन मनाया जाता है, आपके राष्ट्पती रहे चुके हैं, उसके बाद 21 मई को आतंक वाद विरोध बलीदान दिवस, राजी गवांदी की पुन्नितिती की रूम में मनाया जाता है, 23 मार्च को तिबबच छोडो दिवस, 24 मई को राष्ट मंडल दिवस, 26 मई को राष्ट सावरिक जैनती और 29 माई को मांट एवरिष्ट दिवस, 30 माई को पत्तिकारता दिवस, 31 माई को विस से धुम्मान यानि कि तम्माक को निसे दिवस मनाया जाता है, उसके बाद चलते हैं जून महिने में, 4 जून को आपका थेन मैन दिवस, 5 जून को विस परियावण दिवस यह भी आपका कई बार पूंच लिया गया, विस परियावण दिवस, 5 जून को, 6 जून को आईवोसी यानि कि अंतराश्टी ओलंपिक सम्ती इस्थापना दिवस, गल्लु धारा यानि कि पंजाद दिवस, स्यामा पिकसाद मुकरजी जैनती मनाया जाती है, 6 मैट, 6 जून क 9 जून को विर्शाम उंडा की पुन्निती थी, 11 जून को रामपिसाद बिसमिल का जनम दिवस, 18 जून को गवाकरान थी, 21 जून को अंटार किटी का दिवस, पित्त दिवस और अंतराश्टी यह दिवस, 22 जून को अल इंडिया परवर्ड बिलोक पालिटी का इस्थापना दिवस मनाई जाते हैं, 23 जून रख्त दान दिवस, 26 जून अंतराश्टी नसामुक्ती दिवस, नसीली दवाओं की दो रुपियों, उनकी तसकरी की विरोध दिवस मनाई जाते हैं, 27 जून विसमदूमे दिवस, 28 जून गरीब दिवस, 29 जून आपका सांगी की दिवस के रुम में मनाई जाते हैं, तिराता है जूलाई, 1 जूलाई, चिकस्षक दिवस और डॉक्टर बीसी रायकां जनम दिवस मनाई जाते हैं, याद रखे, 4 जूलाई को आपका अमेरिका आजा दुआ था, अमेरिका दिवस मनाते हैं, ठीक है, 11 जूलाई को विस जनसंक्य 29 जूलाई को इंतराष्टी भाग दिवस और 31 जूलाई को मुंसी प्रेमचंद जैनती, पर बात करते हैं, अगस्त, 1 अगस्त को नवजास सिसुगों के लिए विस इस्तनपान दिवस और पिथम रभीबार को, अगस्त की पिथम रभीबार को मित यानि की फ्रेंटरिसिप ज्री किरू में मनाते हैं, 6 अगस्त को हीरोह नौ सीमा दिवस, 20 से सांती दिवस, 1 से 7 अगस्त को विस इस्तनपान सपता, 9 अगस्त को नागासाकी दिवस, भारच खुड़ो अंदोलन दिवस, 20 आदिवासी दिवस, 12 अंतराष्टी युगा दिवस, 14 अगस्त को अर्थोब का विलह देवस ऑन 17 अगस्त कोफुटवाल प्रेमी देवस 19 अगस्त को डॉटोगराफ़ी देवस डॉक्टर बीवी ग्री जैनती 20 अगस्त को सदवाउना जैनती, राजिव गांधी जैनती के रूम में संकल्पना देवस 24 अगस्त को कलकत्य कोलकाते वरसकांट देवस फिरे आपका सेप्टमबर, एक सेप्टमबर को गुटनर बेक्ष दिवस, चार सेप्टमबर को दादा भाई नोरोजी जैनती, पांच सेप्टमबर को सिक्छक दिवस, डॉक्टर एस स्वाग, एस राधा किंटन का जनम दिवस, एक से साथ अगस्त राष्टी एपु साहर सप अगस्त को, सौरी, अगस्त आ गया हम, इस अभी आपकी सेप्टमबर के हैं, ठीक है, याद रखिए, आठ को विस साक्छरता दिवस, ग्यारे को पेगंबर हजरत मुहम्मद साहब, जनम दिवस, आचार बिनोबा भावे, तेरे को आपका, तेरे सेप्टमबर को विस भाई चारा दिवस की रूम में मनाया जाता है, 14 सेप्टमबर को हिंदी दिवस, 14 सेप्टमबर तराक्ष्टी है हिंदी सप्ता है, 15 सेप्टमबर संचेई का दिवस, अभी इंता दिवस, विस विस वरिया का जनम दिवस मनाया जाता है, 16 सेप्टमबर को विस ओजोन दिवस, मनाते हैं 16 सेप्टमबर को 18 सेप्टमबर आतंगबाद विरुदी एक जुटता दिवस 22 सेप्टमबर राश्टी गुलाब दिवस 24 सेप्टमबर विस हिदय दिवस और विस बधे दिवस 25 सेप्टमबर सामाजिक निया दिवस पंडिदीन दयाल उपाद्य जनती भी मनाई जात सरई के लिए क्योंकि पानी बहुत जरूरी रहता है इसलिए गहता हूँ आपसे कि सुबह उठी है और एक लीटर के करीब पानी पीजिए जिससे आपका पेट साप रहेगा और आपको कई बीमारियों से चुटका भी चुटकारा भी मिलेगा एक अक्टूबर को विष्ट प्रोंड दिवस, विष्ट संगीत दिवस और राष्टी सवक्षिक रख्तदान दिवस दो अक्टूबर को गांगी जैनती, लाल बहादो सास्त्री जैनती, दो से आठ अक्टूबर को वन जीप सपता है तीन अक्टूबर को विष्ट प्राक्तिक दिवस, चार अक्टूबर को विष्ट पसु कल्याड दिवस और राष्टी अखंडता दिवस 5-6 अक्टूबर को 20 आभास या परिवेश दिवस 6 अक्टूबर को 20 वनजीप प्राणी दिवस मेगनाग सहा जैन्ती और 20 साकाहर दिवस मनाए जाता है 8 आगे हैं आपका अक्टूबर का 8 अक्टूबर 12 वाइव सेना दिवस 20 वायो दिवस 9 अक्टूबर को भारती परादेश सेना दिवस 20 से डाग दिवस और हंगुल दिवस 9 से 15 अक्टूबर की वीच राष्टी डाग सत्ताय की रूम में मनाए जाता है 10 10 अक्टूबर को 20 समानसिक स्वास्त दिवस 11 अक्टूबर को जैपकास नारायन जैन्ती 12 अक्टूबर को कॉलंबस दिवस अक्टूबर का दुतिय जो बुद्दबार होता है इसे अंतराष्टी प्राक्तिक आपदा रोग्थाम दिवस के रूम में मनाते है 13 अक्टूबर को आपका विस आपदा नियंतन दिवस 14 अक्टूबर को विस्मानक दिवस लाला हर्दयाल जन्ती भी मनाते हैं 15 अक्टूबर को सफेथ छडी दिवस दरश्टी इनों की मदद देतु 16 अक्टूबर को विस्खाद दिवस एवी आपका कई बार पूँच लिया गया है 17 अक्टूबर को अंतराष्टी निर्दनता उन्मूलन दिवस 20 अक्टूबर को राष्टी एकता दिवस 21 अक्टूबर को पोलिस सिस्मार दिवस 24 अक्टूबर को साइवतराष्ट संग इस्थापना दिवस 23 अक्टूबर को विस्मितवेता दिवस पेकती सप्टूबर को राष्टिय रेडी डीकेशन दिवस इंद्रा गांधी की पुन्यतिती मनाई जाती है फिर चलते हैं आप लोग नमंबर की महिने में एक नमंबर को चतीश गड इस्थापना दिवस पाच नमंबर को चितुरंजन्दास जैनति साथ नमंबर को सिसू सुरक्षा दिवस नौज नमंबर को उत्तरांचल उत्त्राखंड जैसे आप लोग उत्तराखंड कहते हैं यह उत्तरफिष से से अलग हुआ तक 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 इससे पुत्रांचल कहते थे उसके बाद उत्राकंड कुछतिन में बन चुका 10 नवंबर को परिवान दिवस, 11 नवंबर को मौलाना अवुल कलाम आजाता जनम दिवस 12 नवंबर को राष्टिय पक्छी दिवस, सलीम अली का जनम दिवस इस दिन मनाया जाता है क्योंकि सनी सलीम अली को पक्षियों से बारो बड़ा ही प्रेम था इसलिए इनी के जनम दिवस पर राष्टी पक्षी दिवस भी मना जाता है 14 नवंबर को बाल दिवस पंडी जवाहलाल नहरू के जनम दिवस के रूम में बाल दिवस को मनाते हैं समधू में दिवस भी आपका 14 नवंबर को मनाए जाता है 14 से 20 नवंबर तरह आपका राष्टी है पोस्टक सप्तार मनाते हैं से 15 नवंबर को जहार घंड इस्था अपना दिवस 21 अलाहक्र की 13 नवंबर को विस जहात दिवस 18 नवंबर को विस से वयस के मिर्गी दिवस मनाते हैं 1824 कि विशापका राष्टिय फार्मेसी सप्ताघ के मरू में मना जाते है 19 नवंबर अंतराष्टिय नाग्रेक्त दिवस वेंदरा गांधी जहन दिवस मनाते हैं 1925 विश्ट्र तक कौमि एकता सप्ताघनि निक भारत में मनाते हैं 25 नवंबर को अंतराष्टी महिलाहिंसाव नूलन दिवस और 20 मासाहर रहित दिवस गुरु नानक जैनती भी मनाई जाती 25 नवंबर को 26 नवंबर को विस्ट पर्यावन सक्षण सर्रेक्षट दिवस और समिधान दिवस 29 नवंबर को अंतराष्टी एक जोट था नूलन दिवस तीन नवंबर को भॉपाल ग्रास्ति भॉपाल गैस्त रास्ती इसमेथी दिवस डॉक्टर राजन परसाथ जैनती उवेश्ट से बिकलांगता दिवस भी मनाते हैं क्योंकि आपने देखा था मैथायल आइसो साइनाइट साइनेट के कारणिया एक सेना सफ्तार आपका 9 सेना सफ्ताई की रूमें भी मनाते हैं फिर आपका साथ दिसमबर ससक्त सेना का जंडा दिवस आट दिसमबर 16 CC 6 30 संगटन दिवस 9 दिसमबर अंतराष्टी विट्टाचार निरूत दिवस 10 दिसमबर 20 मानाओधिकार दिवस इंतिफादा दिवस फिलि दिवस, सोवा मन्यम भार्थी जैन्ती भी, 14 दिसंबर को आपका राष्टी उजा सनरक्षन दिवस, 15 दिसंबर को सफेधी चड़ी दिवस, द्रश्टी इनों की मदद दितू, 16 दिसंबर को आपका विजय दिवस, और उसके बाद 18 दिसंबर को राष्टी धार्तू बेग्ज् दिवस, अल्व संक्यक अधिकार दिवस और अंतराष्टी पिरवासी दिवस भी, 19 दिसंबर को गवा मुक्ती दिवस, गवा दिवस, 22 नमबर को स्रीनेवास, रामानुच, जैन्ती, 23 दिसंबर को किसान दिवस, यानि की चौदरी चर्ण, सींका जनम दिवस, की रूमें किस सांदिवस मनाया जाता है, 25 दिसंबर को मदन मोहन माल भी है, जनती भी मनाते हैं, ये आपके कुछ अंतराष्टी ये दसा क्यानिक की सैउक्तराष्ट महासाबादवारा सुई किते हैं, सन 2001 से 2010 बच्चों के लिए सांती ये वं एहिंसा की संस्किती के लिए अंतराष्टी दसक मनाये गया, 2001 से 2010 के बीच उपने वेसपात के उनुभूलन के लिए दूतिय ये अंतराष्टिय सतक मनाये गया, 2003 से 2012 के बीच नसा खोरी की विरुद सैउक्तराष्ट दसक मनाये गया, 2005 से 2015 के बीच जीवन के लिए जल हेतु कारवाही दिवस यानि की जल के विती जाग 2008 से 2017 निजद्धा नुभूलन के लिए सैउक्तराष्ट का दूसरा दसक मनाये गया,akter आपका 2010 से 2010 से 2020 तक मरुस्थल तक मरुस्थली करण के लिए विरुद सैउक्तराष्ट दसक मनाये गया, 2011-2020 तक उपने वेस्वात की उन्मूलन के लिए तीसरा अंतराश्टी दसक जबेवित्ता पर सहिपतराश्ट दसक सडक सुरक्षा के लिए कारवाही का दिवस मनाए गया 2014-2024 सब के लिए धानी उर्जा का सहिपतराश्ट दसक है 2016 से 2025 पोसंट पर कारवाही का सयुक्त राष्ट देवस 2018 से 2018 जल के लिए धायने विकास सयुक्त राष्ट दसक या आपके अंतराष्टी वर्ष है कुछ इनसे भी कुश्चन आ जाता है 2001 महला ससक्ति करण वर्ष भारत में 2002 अंतराष्टी परवर्ष भर्ष खाद्यमों किर्सी संगठन अंतराष्टी परयावटन परयावरन परयाटन वर्ष भी मनाएगे इसके बाद 2003 में अंतराष्टी स्तोद जल बर्ष मनाएगे 2004 में अंतराष्टी चाबल वर्ष, 2005 में अंतराष्टी बहुतकी वर्ष, अंतराष्टी खेले उमसारीरिक सिक्षा वर्ष, 2006 में आर्थिक सुधाय वर्ष, IMF द्वारा, 2006 में अंतराष्टी मरूस्तल, मरूस्तली करन वर्ष, UNO द्वारा, ओहरते बाजारों को वर्ष भी आलू बर्स, स्वास्त रक्षा फर्वर्स और भासा बर्स मनाएगे 2009 में प्राक्तिक फाइवर बर्स 2010 में अंतराश्टी जेबिवित्त बर्स 2011 में अंतराश्टी वन बर्स, अंतराश्टी रसायन बर्स 2012 में जल इवं खाद सुरक्ष बर्स 2013 में जल सरक्षन वर्ष भारत द्वारां गुसित 2014 में अंतराष्टी किष्टोलोग ग्राफी वर्ष अंतराष्टी फैमली फार्मिंग वर्ष 2015 में अंतराष्टी मिर्दा वर्ष अंतराष्टी पिकास एबं पिकासिय तक्नीक वर्ष 2016 में अंतराष्टी दलहन बर्स 2017 में विकास के लिए धार्णिये का अंतराष्टी पर्याटन दिवस के रूम में मनाई गया यह थी आपके कुछ महत्कून बर्स डेटे जो मनाई जाती है ठीक है वैसे आप लोगों के लिए एक सामान जानकारी दे देते हैं कि मैं बता चुका हूँ कि आपके जो भी राष्टी है और अंतराष्टी है संगठन है अगर आपको लगता है कि इससे जानदा आपको विश्तार में पढ़ना है तो मत्पूर्ण संगठनों के नाम से जो पिले ल दो अगर еньकाभर करते है तो आपका सिबिस में भी कोई भी कुछंचा 1 साहता है लिखने के लिए फिर चाहे हैं आपका प्रिलेम समय आए सबको आप लेख सकते हैं वहाँ से सॉल्ट कर सकते हैं सबसे पहले हम लोग चलते हैं सहिवत्व राष्ट कि तरफ उसके बाद की गई थी आपके राष्ट संग की, याद रखी यहां राष्ट संग है राष्ट संग की असाफल कारवाई और दूतियवे से उद्धिस से विस्थ में फैली असांती मंदी आदी के भज़रूर विस्थ में सांती स्थापित करने के उद्धिस से आपकी 26 जून 1945 को सैन फ्रांसिसको संभिलन में UN का UNO का भूषनापत त्यार किया गया है जो आपका 24 अक्टूबर 1945 को लाग हुआ और आप सभी जानते हैं कि 24 अक्टूबर को पिती वर्स 24 अक्टूबर को सैवत्राष्ट संग देवस भी मनाया जाता है क्योंकि सैवत्राष्ट इसी देन अस्तित में आया हुआ था 1945 में दस फरवरी 1946 को लंदन के वेस्ट मिनिस्टर हॉल में सैवत्राष्ट संग की आप सभाक की पहली बेठक वी थी सैवत्राष्ट संग की घोष्णापत में नेमलिकित पहलूंगा पर बल दिया जाता है कौन-कौन से हैं पहलू अंतराष्टी सांति यवं सुरक्षा को बनाये रखना राष्ट्यों के वीच एक दूसरे का सम्मान और मैती पूर्ण संबंद बनाना आर्थिक सामाजीक सांस्कितिक और सैक्षडिक समस्याओं का विशिस्तर पर निवारन करना राष्टों को आत्म निर्वर आत्म नेड़े और उपनेवेस ब्याद विक्टन की फिक्रिया को गति देना ने रस्ती करन और नई आर्थिक बिवस्ता की इस्थापन करना भी इसका उद्देश है सयुक्तराष्ट की प्रमुक सिध्धान्त निम लिखे थे कौन पर से यह सभी सदस्य देशों की स्थम प्रिवुरता की समानत पराधारिते सभी सदस्य देश गोशनापत में बरडित अपने कर्टबवों का निर्वाग करेंगे सदस्य देश किसी भी अन देश के भरैलू मामलों में हद्चे नहीं करेंगे लेकिन आप देखते हैं कि कई देश इसे मानते भी नहीं है और इसका उल्लगन करते रहते हैं क्योंकि एक तो कड़ी इसमें सजा नहीं है कोई कि तगडे से सजा दी जाए आप जानते हैं कि तगडे से सजा दी जाती यह काद दो देशों को पिती बंदित कर दिया जाता तो सहे इस तरह इसे अच्छे से माननेते हैं सयुक्तराष्ट संग की कारिकारी भासा अंग्रेजी और फ्रेंच है एवी कुश्चन कई बार पूछ लेता हैं सयुक्तराष्ट की कारिकारी भासा कौन सी है अंग्रेजी फ्रेंच सयुक्तराष्ट संग की अधिकारीक माननता प्राप्त भासाओं में अंग्रेजी फ्रेंच चेनी अर्वी रोसी इस्पैने से इन्हें याद रखना सयुक्तराष्ट का दोच की यानी की जहन्दा की बात करें तो हलकी नेली पिष्ट भूमी पर सोयत रंग से सयुक्तराष्ट संग का पितिक है पितिक जेतून की दो वक्काकार साखाएं जो उपर खुली हैं उनके बीच में विष्वेका मानचित भी इस्तेत हैं सन 2000 में पिसांत महासाकर के छोटिस द्वी तुबालू को 189 वे वर्स 2002 में सुईजलेंड को 190 वे और पूर्वी तेमूर को 191 वे और 2006 में मॉन्टेगो को 152 वे सदस देशों की रूम में मानता दीगी और 193 वे सदस के रूम में दच्छडी सूडान को सयुक्तराष्ट सदस की मानता सदस्ता दीगई 2011 में से इस तरह अभी आपकी 193 वे देश टोटल इसके सदस्ते देश हैं सयुक्तराष्ट संग की सदस्ता के लिए नेड़े सुरक्चा पर्षट की पांच इस्थाई सदस्तों की सहमती और महासभा की दो तेहाई बहुमत के आधर पर लिया जाता है गोशनापत उलगन करने वाले सदस्त देशों को महासभा और सुरक्चा पर्षट की सिपारिस से दो तेहाई बहुमत द्वार निस्कासित किया जाता है सायुक्तराष्ट के अगर मुख्याले की बात करें तो नीवार्ग में हैं कहा है नीवार्ग में इसमें बात कर चुके हैं कि कुल अभी 193 सुदफ देश सामिल है सयुक्तराष्ट की महासाच्योगों की अगर हम बात करें तो इसमें ट्रगबे ली नौर्बे के थे याक के 1904 से 1952 तक रहें सोध स्वेम पद से स्थीपा दिया थे 1902 में डैग हैमर सोल्ट स्वेडन के थे 1953 से 1961 तक रहें हवाई दुलगाटना मेन की मिद्धी हुई थे युथांट ए मियानमार के थे 1961 से 1971 कूर्ट वाल्दी हिम ए ओस्टिया के 1972 से 81 जेवियर फेरेज दा कुई यार पेरू के 1982 से 1991 बुतरस बुतरस धाली मिर्स के थे 1992 से 1996 काफी अन्नान अंत्रान ए घाना के थे 1997 से सन 2006 तक बान की मून ए दच्चन कुरिया के थे 2006 से 2016 तक रहे फिर अभी एंटोनियो गुटरेस ए पुर्दगाल है एक जन्मरी 2017 से अभी करेंट में यही है अगर हम लोग सयुक्तराष्ट संग के प्रमुक्स अंग की बात करें तो महासवा जनल असेंबली या सयुक्तराष् पिदेग सदसराष्ट इसमें अधिकतब पांच पिती निदी बेश सकता है किन्तु पिदेग सदसराष्ट एक ही बोट देने का अधिकार होता है यानि कि हर किसी को एक बोट देने का अधिकार है महासवा सांती, निस्तस्तिकरम और आर्थिक विकास फर्माडू सकती का सांती मैं उपयोग सामाजी प्रवगती मानवी अधिकार इत्यादी सभी विश्वों पर विचाल करती है इसकी बैठक वर्ष में एक वार अवस्त होती है, किन्तु सुरक्षा परिश्वों के यहान पर इसकी आपातकाल बैठक कभी भी बुलाई जा सकती है मासरावा की पितिनिदियों द्वारा एक वर्ष के लिए अध्यक्ष और उपात्यक्ष का चुनाव भी किया जाता है सुरक्षा परिश्वों के दस आईस्थाई सदसों का चुनाव महासरा द्वारा किया जाता है सहिक्तराश संग का बजट में भी महासरा द्वारा पारित किया जाता है इसी में पितिक सदस के युगदान का नेड़े भी किया जाता है स्यूर्ट्षप्रिश सहेत सभी बिसेसंतियों की पीदीदविधन आम-सबा की विछार के लिए रखे जाते हैं मुक्क मुत्व और नेड़ दो त्याहि नहीं महूंथ। कि सुईकिती से और सेथ सामान बहूमत से सुईकित किये जाते हैं महासभा सुरक्षा परिशत के आस्थाई सदस्ट जिसमें आपने देखा है कि यभी भारत को सामिल करने की बात की जा रहे है 2021 से 2022 के लिए 2 साल के लिए रहेगा इसमें आश्थाई सदस्तों आर्थिक और सामाजिक परिशत के सदस्तों और नियासी परिशत के निर्वाचे सदस्तों को चुनती है अलतराष्टी नियालागेंगों सदस्तों को महासभा और सुरक्षा परिशत सेव्ट तूरूप से चुनती है सुरक्षा फिर्चल, सेकोर्टी कांसिल या सेवतराष्ट का संग की कारवाई का है इसमें 5 इस्थाई और 10 आरिस्थाई सदस सामेल होते हैं इसमें याद रखे इन्हें 27 सदसों को याद रखे 27 सदसों को ये लाव है कि बीटो पावर का उपयोग करते हैं बीटो पावर का उपयोग करने का मतलब सिधा सा है कि अगर 4 किसी नेड़े की पक्ष में एक भी अगर उस नेड़े की बिपक्ष में तो उस नेड़े कुमान अन्नात्ता नहीं मिलेगी यानि कि उसके पक्ष में आंगे नहीं बढ़ सकता है वो विदयक ठीक है इसमें इस्थाई सदस्वों की बात करें यह कई बार कुश्चन से बन चुका है तो अमेरिका, रूस, बेटेन, फ्रांस, चीन यह सभी सदस्थ हैं इनकी सदस्था इस्थाई आइस्थाई सदस्थों को महासभाद द्वारा दो वर्स के लिए सदस्थ राष्टों की रूम में चुना जाता है आइस्थाई सदस्थों का छेत्रिय वित्रण निमने पिकारे अफेगी एस्थाई सदस्थाई सदस्थों में से किसी का भी निर्स सदस्थ दातमक बोट ना हो यानि की कहने का मतलब एगर किसी एक ने भी इस पर आसाहमती जता दी तो वो आंगे नहीं बढ़ेगा ठीक है जो भी काम हो आधिकार और कारियों की बात करें तो सुरक्षा भर्शद महसबा की साथ अंदराष्टी नियाले की निया अधीसों को भी चुनती है या नए सदस्थों के प्रवेज पुराने सदस्थों की निस्कासन, नीलंबन और महसच्चीब की नियुक्ति की सिफारिश करती है सुरक्षा परिशन सेटराष्ट संग के उद्देशों यहम सिध्धानतों के अनकूल अंतराष्टी सांती और सुरक्षा को बना रखने का प्रयास भी हरती है सुरक्षा परिशन में जो बीटो पावर है बीटो का अर्थ होता है निसिधात्मक बोट सुरक्षा परिशन में पितिक्स इस्थाई सदस्को निसिधात्मक मत परापते यानि कि कहने का मतलब एक सी पावर उन्हें परापते किसी भी इस्थाई सदस्के द्वारा इसका प्रयोग करने पर कोई भी पिस्ताव सुईकित नहीं होता है आपने देखा है कि पाकिस्तान को अलग धलग करने के लिए भागत ने कई कोसे से की लेकिन चीन हर वार उस पर अडिगा डाल देता था सुरक्षा परिशा संपूर्ण वर्स अधिविशन की इस्तिती में रहती है अंग्रेजी वर्डमाला के अक्षरों में करम से सभी देश एक-एक माल के लिए सुरक्षा परिशत की अधिक्षता करते हैं सोवियस संप से ने बीटों का उपियुक सबसे अधिक्त बार किया किसने सोवियस संप ने जिससे आज आज आप रूस कहते हैं फिर आपकी आर्थिक ए यूएनों की ये भी आपकी संगटने उसली का भाग है आर्थिक और सामाजिक कुल्चर एकोनोमिक एंड सोसल काउंसिल इसमें आपके चंगुन सदस सामिल है जो महासाबा द्वारां तीन वर्स के लिए चुने जाते हैं कितने तीन वर्स के लिए अंतराष्ट संगी के आर्थिक और सामाजिक कारकलापों के लिए उत्तरदाई होना अंतराष्टी आर्थिक सामाजिक सांस्कितिक और स्वास्त संबंदी सेक्षडक विश्वों पर अध्यान पिती विदन अभी पिस्ताव पिस्तुत करना जाती लिंग भासा धर्म का पारेशट की बेटकों में बर्स में दो बार होती है अपरेयल में निवार्ट में जोलाई में जेनेवाों ॊसके बाद है न्यासी परीश परीशट शेडिव से सथेर्ष्ट का उन राश्टों की पिसासं एभन सुरक्षा से ऍससंभन्दित धायत ni जो दित्ती अभिसे होती की बाद भी सुतंत नहीं हो सकते पाई इसमें बरत्मान में 12 सदस हैं इसमें सिस चार प्यवंधन करता देश तीन सुरक्षा परिशत के 27 सदस होने के खारण 27 सदस और 5 निर्वाची सदस इसमें सामिल किये गए इसका प्रमो कार पितिक सदस देश की राजनितिक आर्थिकों सामाजी को नती करना उन्हें विकास की दिशा में दिखाना अंतिम नियाज चित पलायू द्वारा वर्स 1994 में सुतंता पराप्ती करने के बाद नियाज परिशत का कार लगबा समाप्त हो गया है फिर आपका अंतराष्टी नियाले क्या है अंतराष्टी नियाले International Court of Justice अंतराष्टी नियाले सिक्तराष्ट संका पित्धान नियाई कंगे इसमें आपके 15 नियादीस होते हैं वह जिनका निर्वाचन 9 बर्स की अउधी के लिए होता है यह भी कई बार पूँच लिया गया है कितने नियादीस होते हैं अंतराष्टी नियाले में 15 कितने बर्स के लिए 9 बर्स की अउधी के लिए महासाबह सुरक्षपषट की सदस्टिस में सामिल होते हैं किसी भी सदस्राष्ट को से दो नियादीस चुने जाते हैं यदि सदस्राष्ट कोई बितिवाद नियाले की समक्ष नेड़े के लिए सौपता है तो इसकी नेड़े उसे मानना पड़ता है महासाबह सुरक्षपषट कानून नी पिष्णों पर इससे परामस ले सकती है सभी बिवादों का पेसला नियादीसों के बहुमत की आतार पर होता है बरावत मत पड़ने पर अध्यक्ष का मत लिया जाता है जिस तरह आपने लोकसाभा में देखा होगा आपने याँ कि नेडायक मत होता है अध्यक्ष का इसी तरह इस सद्यक्ष करवी नेडायक मत होता है जब बराबर मत पढ़े हों दोनों पक्चों में नियालय की सामने लाए गए पिसनों पर उपस्ति नियादीसों की बहुत द्वारा नेडाय लिया जाना जाता है कम से कम नौ सदस उपस्तित रहने चाहिए इसमें वर्स 1946 में से अब तक अंतराष्टी नियालय की नेक अंतराष्टी बिवादों पर 1771 नेडाय दे चुका है इसके मुख कार्यालय की बात करें तो यह है नीदरलेंड में नियादी सपने में से एक अध्यक्ष और उपाध्यक्ष को तीन बर्स के लिए चुनते है नियालय की सरकारी भास आपकी फ्रेंच और अंगरेजी है इसका कार्यालय आप याद रखिए क्योंकि सब जितने भी इसके भागें उन सभी के कार्यालय साथ में इसके नियवार्त में लेकिन जो अंतरश्टीन अ कर नयाल है इसका कार्याल है हें नियदरलेंड में फिर आता है आपका शचीवाल्य यह सईवत्राश्ट का पिसासनिक अंगें स生वत्राश्ट संग की नित départितिदिन के कारेओं को करने के लिए एक सचीवाल है जिसमें लगबग 10,000 करमचारी कार करते हैं इसका सबसे वड़ा अधिकारी महासचिप होता है महासचिप की निवक्ती सुरक्षा परिशत के अभी विस्ताव पर महासबाद वारा 5 वर्ज के लिए की जाती कितने 5 वर्ज के लिए अगर हम महासचिप की कारियों की बात करें तो यह सबस्तराष्ट संकी सुरक्षा परिशत का ध्यान ऐसे विस्ताव पर की ओर दिलाता है जिससे उसकी राय में विस्त सांती के भंग होने की असंका हो या फिस सुरक्षा पर खत्रे की संभाव ना हो सेट राष्ट्र संग की कारियों के संबंद में एरवार से तथा पूरक पीती भी दन महासावा में पिस्थुत करता है विदान कार्याल है इसका निवार्ग में, कहा है निवार्ग में महासचेव वान की मूव दच्छिड कुरिया महासचप की साहता से आवन महासचेव और साहत महासचेव करते हैं अब रहे आप साइतराष्ट के विशिष्ट अभीकरन भी देख लेजें ITU अंतराष्टी ये दूर संचार संग इस संग की स्थापना 2865 में की गए तार टेलीफॉन रेडियो की सेवाओं और सेवाओं की उत्रोत्तर प्रिसार इवं विकास तता सबसाधरन को कम से कम दर पर इसकी सेवा सुलब कराने के लिए अंतराष्टी नियम बनाना इसका मुद्दे से और पिधान कार्याल है इसका आपको जैनेवा स्वीजेलेंड में देखने को मिलेगा 193 सदसिस से में आपको देखने को मिलेंगे फर है आपका विस्तो डांग संग UPU इसकी इतापना 9 अक्टूबर 1874 पूई इसके मुख देसों की बात करने तो संग में समले देसों में डा इने की दर नेयामी नेमादी निश्चितव करना होता है पिधान कार्याल है इतका बिष्ट पुट्टासी आर 301 15 सवीजेलेंड में यह आपका इसमें आपके 192 सदस स्यामिल है पर आपका अंतराष्टी है सरम संगठन आई एलो इसकी स्थापना 11 अपरेल 1919 को हुई थी कब 11 अपरेल 1919 को वर्सायद की संदीकिया आधार पर हुई थी 1940 में सेब्पराष्टन का एक पिसिश डवी करन बन गया मजदूरों की अवस्था और रहन सायन के इसतर में सुधार करना आर्थी केवं सामाजिक सुरक्चा भुबढ़ावे देना इसका उद्धिस है इसमें तीन पक्षों सरकार, नियूजक और कामकारों की पिती निदी भाग लेते हैं यानि कि तीनों पक्षिस में सामिल होते हैं एक मात संगठन है जिसमें तीनों पक्षे सामिल होते हैं बर्स 1989 में इस संगठन की सांती का नोबल परोषकार भी दिया गया था इसके इस्थापना 1925 में की गए इसका उद्धिस पर्याटन के मात्यम से आर्थिक वित्धी और रोजग्यार के उसर पैदा करना परयावन सरक्षन और पर्याटन के विकार सिस्थलों को प्रोसाहिड करना इनका काम है पिधान कार्यालय की बात करें तो मेट्डेट इस्प स्याओ को समाधान करना इसका काम है यह अंतराष्टी उटेंड विधियों एवं समझोतों को प्यारूप तेयार करता है पिधान कार्यालय की बात करें तो 1000 सेर्वो गली पश्च्चमी सीयोग 400 मॉन्टियल क्यूबे कनाडा में है है एच 3A2R सदस देशों की बात करें तो 19 सदस्तेश पर आपका खादेवं किर्शी संगठन एप ए ओ इसकी स्थापना 16 एक्टूबर 1945 को की गई इसका उद्देश अंतराष्टी किर्शी में प्रगित्ती के लिए फसलों के नई-नई किसमों के बीच तियार करने है तो बिग्यानिक अनुसंधान करना और विग्यान रख सकते हैं रोम इटली यही पूचे जाएगा इसमें सदस्तेशों की बात करें तो 194 सदस्तेश सामेल है फिर आपका अंतराष्टी मुद्राकोस यानि की आई-ए-ए-ए-ए-प की स्थापना 27 देसंबर 1945 को की गई बॉसेंग्टिन अमेरिका में हुई थी लेकिन ब्यापार पर संतुलन विकास करना बिनवैदरों में इस्थायत लाना बहु पक्षिय भुकतान की अवस्था बिवस्था करना उपिती कूल भुकतान संतुलन को टेक करना और साथी साथ आ संतुलन की मात्रायों आउधी में कमी लाना आई-ए-ए-ए-ए-प की अगर मुख यह बदलते रहती हैं इसलिए तो कहता हूं कि current जुड़े रहा करिएगा फिर आपका अंतराष्टी पुनल निर्माड विकास बेंग जिसे आप लोग विस्वेंग के नाम से कहते हैं इन दोनों को मिलाकर आप लोग विस्वेंग के नाम से जानते हैं विस्वेंग के धनी एवं निर्धन देशों का पिथम संम्मेलन वेटर सबोर्ड संप कॉनफेंट के पैडाम सोरूप सन 1945 में विस्वेंग की स्थापना की गई विस्वेंग ने अपना कार जून 1946 से स्तुरूट लिया कब जून 1946 से लेकिन इसकी स्थापना 1945 में हो चुई थी इस बैंक का उद्देश निर्धन साधन ही तथा विकासी देशों को वित्देवम तक्नीकी साहता उपलब्द कराना जिनसे उनका आर्थिक विकास हो सके बिस बैंक के सदस्देशों की संख्या 188 यह इसका प्यधान कारेल है बॉस्सेंग्टन डीसी यानि की अमेरिका में ठीक है और सदस्दों का ऐसा है कि जब बदलते रहते हैं तो आपको कभी कोई हट जाता है कभी कोई क्या हो जाता है तो इन्हें करेंट से जोड़ते रहे हैं सिक्षा विज्ञान संस्किती संबंदी संगतन यूनेसको यूनेसको की स्थापना 4 नवंबर 1946 को की गई इसके अगर उद्देसों की बात करें तो राष्टों के बीच सिक्षा विज्ञान संस्किती के छित में सहयुग बढ़ाना जिससे सांती और सुरक्षा की सक्तियों को बल मेरे सहयुग राष्ट संग के चैटर में घोष्णा की गई कि संसार के सब लोगों को जाती लेंग भासा या धरम के भेदभाव के बिना मानवी अधिकार मौलिक सुतंदाय पर आप तोगी इसके मुख्याला की बात करें तो पेरेस फ्रांस में 1951 सदस हैं और 901 सदस इसमें साम जल्पोत संबंधी प्रवादी समस्याओं की समाधान और अनुचित प्रबंधों को हटाकर विविन सरकारों के वीच परसपर सहयुग बढाना है इसे 1982 तक अंतराष्टी समुद्री परामस संगतन कहा जाता था पिधान कारयाले की बात करें तो चार्ल अलवट इंबैंक्म जाकर होगा कि उत्तर को र्या इतना लें इतना इतना रहता है फिर उसे खत्म क्यों ने किरते हैं अमेर्का चाहे तो इसे पलभर में खत्म कर सके यहीं संगतन हैं जो ढाटे रहते हैं हरसी बन lassड़ में लगाते रहते हैं और इसे लिए आपने देखा होगा कि कोई भी देश किसी पर हमला करने से पहले पचास बार सोचता है ठीक है फ़र आपका विजसे स्वास्त संगठन यानि की डबलू एचो की बात कर रहा हूं साथ अपरेल 1948 को इस्त की स्थापना की गई इसका मुख्ष देश जो है संसार की सभी जातियों की लोगों की स्वास्त का इसतर उच्चितम बनाना है इसकी सेवाओं में अनिक रोग ततां सिसु स्वास्त और पुष्टी कर आहार वातावरेंड की सुधता आधी की संबन्द में जानकारी देने के लिए परचारीकार और पिसीक्षन की विवस्ता बहुत मत्पून है पिधान कार्याल है आपका 1211 जनेवा सुईयलेंड में परादिसी कार्यालों की बात करें तो अलेक जेंडिया ब्राजविल कोपेंगन मनीला नई दिल्ली में भी आपका वोसिंग्टन में सदस्ते देशों की बात करें तो एक सो चोरामेस में सदस हैं याद रखें सदस्ते देशों हमेशा बदलते रहते हैं तो आपको करेंट से जुड़ना है जब पेपर देने जा रहे हूं तो आप लोग चेक करते रहा करिएगा कि वेस्व मौसम विज्ञान संग इसकी स्थापनापन की इसका उद्धिस मौसम विज्ञान संबंदी कारियों विभू निरिचन को बढ़ावा देने के लिए पितिवी पर इस्थान इस्थान पर स्थान और केंद स्थापित करना और उनके इस्तर को उचा उठाना इसका काम है यह संग सरकार के विभिन देशों को रितू पिग्ज्ञान संबंदी सभी आवस्थक सूचना देता है विधान कार्याल है आपका जेनेवा सुईजलेंड में देखने को मिलेगा एक तो एकानवे देश इसमें सदस्थ है फिर आपका अंतराष्थी परमाडू उर्जा अभीकरन आई ए आई ए ए इए इसके इस्तावना उन्नीस जुलाई उन्नीस संतावन को की गई इसके उद्देश की बात करने तो संसार में परमाडू सक्ती का प्रयोक सांती प्रयाता देती है विदानकार्याला इसका बेना और आउस्टिया में देखने को मिलेगा इसमें आपके 164 देश सदस्त देखने को मिलेंगे फिर आपका सयुक्तराष्थ उद्दोगिक विकास संगतन इसकी स्थापना नवंबर 1966 में की गई और वर्स 1985 में से सयुक्तराष् क्रमों में समर्वे स्थापित करना या अड़द्विक से तेवं विकासी देशों को उद्दोगिग विकास से संबन्दीद परावर्श देता है और उनमें उद्दोगिक विकास के लिए परसफर सही को पुरसायत भी करता है इसका आपको मुख्याला देखने को मिलेगा ब कव 1967 में इसका मुख्याला आपको देखने को मिलेगा जेनेवाद स्वीजेलेंड में इसका प्रमु कुद्देश है बहुत देख संपदाओं का आकलन और उनसे समधित समझोंतों को संपन कराना इसमें आपके 188 सदस्देश मिलेंगी इनकी डेट याद रखना है उद्देश याद रख सकते हैं अच्छे से और इनका मुख्याला आपको याद रखना है क्योंकि इनसे अधिक तरवार वंडेक जाम में कुस्चन्स पूंचे जाते हैं आपके तो आपका अंतराश्टी वि पोसाहार के साथ की साधन जोटाने में मदद करना होता है इसका जो मुख्याला है वो है आपका रॉम इटली में कहां रॉम इटली में 176 सदस्देश इसमें है फिर आपका डबलू टियो जैसे आप लोग 222 संगठन भी कहते हैं गेट वालताओं के दौरां दौर समाप्त ह होने की बाद गेट के स्थान पर एक जनवरी 1995 को एक जनवरी 1995 को 222 संगठन की स्थापना की गई तो यहादर की गेट को पिति स्थापित करके आपका उसकी जगए एक जनवरी 1995 को डबलू टियो यानि की 222 संगठन अस्तित में है यह विश्व व्यापाट पर नजर रखने बाला प्रमुकंतर राष्टी संग्या है इसका मुख्याला जो आपको जी नएवा सुजालेंड में देखने को मिलेगा इसमें सदस्देश 161 देखने को मिलेंगे आपको पिर आपका अंतराष्टी है बाल संकट कोस इसकी स्थापना इनिसफ यानि कि इसकी स्थापना ग्यारे दिसंबर उन्नीस सोचालीस को की गई ठीके यह संस्था आर्थिक और सामाजिक परिशाद की परवेचक में कार करती हैं यह संस्था संपूर्ण विसेशकर आविकसित द प्रिमारियों करने बारन पी सुल्टी का ग्रोहों, सिसू कल्यार के अंदरों की स्थापनाओं, सिसू आहार की विवस्था और दुख्द वितरन आधिकार कर किये जाते हैं, विधान कार्याला इसका निवार्थ है, सदस इसके 36 हैं, 36. फिर आपका सयुक्तराष्ट विकास कार्यकरम, UNDP, या सयुक्तराष्ट के अभी करनों में सरवादिक बेहद एवं बहु पक्षिये विकास कार्यकरमों में से एक है, इसका उद्दिस आर्थिक विकास और उद्दोगी विकास के कार्यकरमों के लिए बित्ती एवं तकनीकी सा सायता दिना है इसकी स्थापना 1965 में की गई कव 1965 में निवारिक में USA में इसका मुख्या लाए एक सो सद्तर देश इसमें मेंबर है फ्रयापका सयुक्तराष्ट सरणाती उच्चायुत इसकी स्थापना महसभाद द्वारा एक जन्वरी 1950 को की गई थी इसका मुख्यकार इस सरणातियों की रक्षा सौदेशी बापसी पुनरवास और रोजगार की पुनाहा पैरम करने के लिए सरणातियों की समस्या सुल जाने का प्यारतन भी कर रही है सन 1981 में संस्था को नोबल पुरसकार भी दिया गया था कब 1981 में इसका मुख्याले आपको जेने बास हो जलेन में देखने को मिलेगा अंठानवेस के मेंबर हैं सदस हैं एक बात आप लोगों को बता देता हूं कि जब भी जिस टाइम आप लोग देख रहे हो इस के लास को उस टाइम इन संगटनों में जो भी करेंट सदस होते है यानि कि बदलते हैं इनसे अगर डिफ्रेंट होते हैं बदलते हैं तो उसे नीचे लिख दिया करिएगा डेट डालकर संडालकर जिसे कोई अपना कोई अपना ही परिवार आता है परिवार का मेंबर तो वो अच्छे से देख सके ठीक है इतना तो कर सकते हैं आप लोग अन के बाइस सदसें बरतमार में वरफान सवन सदसों की बात करें तो अलजीरिया बहरीन कैमरून जीवूती में से एराग जॉर्डन कुवेद लेमनाल लेविया मौरिटानिया मौरक्को उमान कतर साउधी अरब सुमालिया सूडान फेरिया ट्योनिसिया से उपतरब अमिराद य काहिरा मिस्स में था लेकिन अब यह ट्योनिस में आ गया है ठीक है तो आपका दक्षे सार्ग जिसे आप लोग कहते हैं एक तो मैं बताओ ना कि आप जितने भी इनके नाम हुआ करें उन्हें भी याद रख लिया करेगा कई बार आपने देखा है कि दक्ष पूंच लेता ह कई बार नाम दे देता है सार्ग दे देता है और कई बार दच्षण ACI चेत्रिय सहयुक संग्र पूरा नाम दे देता है इसका तो आपको तीनो नाम इसके याद रखना है ठीक है इसकी स्थापना 8 देसंबर 1985 को भी थी धांका में कुलिस में 8 सदस हैं भारत बंगलादेश, सिरे रंका नेपाल, भूटान, माल्दी, पाकिस्तान, अफगानिस्तान लेकिन इस कोई सक्री ये जाना नहीं है संगट्टी ये संगटन और इसकी जगए बेमस्टेक को जाना मत दिया जा रहा है समय अभी कोरोना की टाइम इसकी मीटेंग हुई थी वरना उससे पहले जिवाला देखने को मिलीगा इसकी इस था अपना 8 दिसंबर 1985 को हुई थी से याद रखिए अगर इसके उद्देशों की बात करें हम दो तो दच्छेडेशिया चित की जनता की कल्याण और उनकी जीवन इस्तर में सुधार, दच्छेडेशिया की देशों की सामुएक आत् प्रिये सहयोग, एवं पारसपरी सहयता, अन्यवेकास सिल देशों की चार सहयोग की साथ सहयोग में बिड़ दी, अंतराश्टी मंचों पर आपसी सहयोग मजूद करना इस अभी है, फिर आपका ओपेक, जिसे और गनाइजेशन और पेटॉलियम एक्सपोर्टिंग कंट्र इस लेता है, ठीक है, 1960 के में बगदाद इराक में हुई थी, इसमें आपके कुल 13 सदस, अलजेरिया, एकवाडूर, गेवन, इंडोनिसिया, इराग, इरान, इराग, कोवेट, लीविया, नाइजरिया, कतर, साउधी अरब, UAE, क्या, UAE, और सेउट अरब, अमिरा, तथा ब बदलाओ किया है, इसके याद रखे का है कि अभी पहले 14 सदस थी, इसमें, क्या थी, 14 सदस थी, लेकिन आपने देखा है कि इसमें आप 13 सदस बच्चे हुए हैं, क्या बच्चे हुए हैं, 13 सदस इसमें बच्चे हुए हैं, जैसे इसमें आपका देखेंगे ओपेक के सदस्कों को देखेंगे तो जैसे एसिया वा मद्धपूर में इरान, इराक, साउधिय एरब, कोवेद, सहयुक तरब, अमिरात है और अफी क्या में आप इसमें अलजेरिया, अंगोला, लीविया, नाइजरिया, कांगोगर राज, दच्छन वेरिका में इसमें बेनेजुइला सामिल किया गया है, ठीक है, अभी यही बर्तमान में सदस्देश हैं, तो 13 सदस्देश बचे हुए हैं पहले 14 थी, ठीक है, आँगे चल्द, वो देशों के अगर हम बात करें, तो पैटोलियम ने रियात करने वाले देशों के, हितों की कसन रक्षन करना, तेल की कीमतों की कोई स्थिर्टा पिदान करना, और समय समय पर सदस्देशों की वीच, हित सम्मर्दन ये तू निर्दारन करना, बेना और श्टिया, इसका मुख्या लए, फिर आप सुनते हैं राष्ट मंडल, कॉमन बेल्थ, इसकी इस्ता 1926 में की गई थी, कब 1926 में, इसमें कुल 53 सदस्देश जिनमें बैटें एवं उसके उपनेवेश सामल हैं, जो अब सुतंत राष्ट हैं, संगठन का अंतिम सदस्दा सापका दच्छड थी जाता, जहां आपके गांदी जी भी कुछी दिनों तक रोके हुए थे, वो देश की संगठन की सदस राष्टों में परसपर पितिनियुक्त, राजनाइक पितिनियुक्त, उच्चायुक्त कहलाते हैं, ना कि राजदूत कहलाते हैं, फिर आपका CHOM राष्टमंडल देशों के सासानद्ध्यक्च का सम्मेलन होता है, पितेक दूसरे बार्स में आयुजित कि आजाता है, फिर आपका गोट निर्पेक्च आंदूलन, नॉन एलाइंड मुमेंट गोट निर्पेक्च आंदूलन, अत्वा निर्कुट आंदूलन, ये 1961 में बेल गरेट पूर्ख युगो सिलाविया में हुई थी इसकी स्थाफना, याद रखी 1961 में, इसकी उद्देश इसका गठन करने का, कि आपने देखा था कि हम लोग 1967 में आजाद होते हैं, उसके कुछ समय से आप देखते हैं कि सीटी उद्द सुरू हो जाता है, एक तरफ आपका सोविया संगरूस था और दूसरी तरफ अमेरिका, तो हमने दोनों में ना मिलकि हम कुछ देशों ने हमा परनाया, उसे हम लोग गुट निर्वेक चांदूलन कहते हैं, इसके इन सगठन की स्थापना की प्रमुक पेड़ा सरोत, इसके तीन संस्ता पक यूग उसलाविया, मिस्सा और भारत की तत्कान लिडाय ने था, किरमसा मारसल जोसेफ, बाठ्टिटू, करनल गमायल नासिर और पंडिजवालाल नहरू थे, इसमें कुल 20 सदस हैं, कितने 120 सोरी, एक भूल रहा हूँ, 120 सदस हैं, गुट निर्वेक चिता सिताथपर गुट बंदी से दूर है ना, जो इन दो समगूहों में, यानि कि दो महा सक्तियों में गुट बाजी चल रही थी, इन से हम लोगों में नम सामिल होके एक बीच का राश्ता हम लोगों ने चुना था, इस अंदोलन के पिरमोख कुछ लक्ष थे, सुतंत विदेशनीती, ओपने वेसवाद का विरोध, सैनिक गुट का सदसना होना, महा सक्ति के साथ सैनिक गडवन्दन ना होना, किसी महा सक्ति को अपने छेत इसल गायलों और योद कैदियों की देखबाल के लिए एक अंतराष्टी अजेंसी है, इसकी नेव हेनरी डूनांट के द्वारा 1863 में की गीती, कब 1863 में, या सांती की समय भी प्राक्तिक प्रिखोपों को सेकार हुए, लोगों की कष्ट दूर करने के लिए इसकार करती है इसका मुख्याल है आपको जेनेवा, सुईजालेंड में मिलेगा, इसे आपका तीन बार नोबल प्रोषकार भी दिया जा चुका है, ये कई बार पूंच लेता है, 1917 में, 1944 में और 1963 में, सांती का नोबल प्रोषकार दिया गया है, रेड क्रॉस सोसाइटी को, फर आपका आस मियानवार कमबोडिया, इसके इस्थापना 1967 में की गए, इसका सच्च्वाल है आपको मिलेगा, जकालता इंडोनेसिया में देखने में, और सदस देश इसके दस हैं, एक भारत इसमें सामिल लही है, फर आपका MST इंटरनेशनल या माना अधिकारों से संबंद एक विस ब् पांच लाग से अधिक सदस हैं, 150 देशों से इनमें 5 लाग से अधिक सदस सामिल हैं, 1900 मतलब एक देश से भी कई सदस इसमें सामिल हो जो सकते हैं, इसलिए इतना सदस हैं, बरना आप समझ रहे हैं कि अगर देश को किपल सदस बनाया जाता, तो फिर इतना ना हो पाता, बह प्रोबल सांती पर उसका भी मिल चुका है तो आप सुनते हैं एपी एसी एपेग एसी आप प्रिसांद आर्थिक सहयोग संगटन इसकी स्थापना 1989 में की हुए इसका मुख्याल है आपको सिंगापूर में देखने में को मिलेगा एक्स में 21 सदस हैं कितने 21 सद उद्देश की बात करें तो एसी आपिसांद शित में मुक्त एवं आवाद ब्यापार का विकास करना उद्दारी करन बिने उजस्तों विधाओं को प्रोसान करना सदस्तों के मद्ध आल्थिक और धखने की सहयोग बढ़ाना फिर आपका जीएट 1975 को निवार्ट में इसकी स्थापना हु बाली अमीर उद्दों की देशों की सदस्ता से हुआ है यह राष्ट नेमित रूप से सिकर सम्वलोनों की माध्यम से मिलते हैं और आर्थिक नीतियों एवं अनमुद्दों पर सामजस्त पूंट देश्टिकों अपनाते हैं जीएट उस जीएट ने समूप फायब की दायक अगर इसमें आपके वाश्टेलिया हो गया साउथ कोरिया हो गया उसके बाद रूस हो गया और भारत को सामिल करने की बात की जाएगे अगर यह सभी सामिल हो जाते हैं जी 11 बन जाएगा यह ठीक है अंगली मीटिंग में पता चलेगा आप लोग करेंट से जुड़े रहना अगर अंगली मीटिंग में बदला होता है अनमें तो आपसे कुष्टेंस 100% से पूँचा जाएगा क्योंकि इस तरह के कुष्टेंस पूँचे जाते हैं किसी ना किसी परीचा में दी एट डावलेफिंग एट इस थापना इसकी जून 1997 में हुई इंस्ताबूल में और्गिनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कॉन्फरेंस के आफ बड़ी जनसंख्या वाले देशों ने किया था इसमें साल आपकी सामिल देश थे तुर्की, इरान, इंडोनेसिया, मलेसिया, ना नहुचने वाले हैं, तो समझ रहे हैं, यह सब आठ देश मिलकर भी हमारी बराबरी नहीं कर सकते हैं, विस्त भ्यापार में सेब्त भागीदारी लगबग 4-30 की हो और सदस्संख्या आठ थेश में, पर आपका OCD, OECD, आर्थिक सही हो और विकास संगतन, इसकी स्थापना 1961 में की जाती है, मुख्यालाय पेरिस, फ्रांस में देखने को मिलेगा, इसमें 34 देश सामल हैं, ऑस्टेलिया, बेल्जियम, कनाडा, डेन्माग, फ्रांस, जर्मनी, ग्रीस, आइसलेंड, आयरेस, गडराज, इटली, लगचंबर, नीदरलेंड, नौर्वे, पॉर्दगाल इसमें स्वेडन, स्वेजलेंड, तुरिकी बेटेन, तत्ता सायुक्त राज, अमेरिका, उस्टेलिया, चेक गडराज, फिर्लेंड, हंगरी, जापन, कोरिया, मैक्सिगो, न्यूजिलेंड, नौर्वे, पॉलेंड, इसमें सामल हैं, इसके अगर मुख्यालाय की बात करें, तो ये पेरेश फ्रांस में देखने को इसका क्याला मिलेगा, और देश की अगर हम लोग बात करें, तो सदस्ट देशों के बीच आर्थिक सामाजी कल्यांड नीतियों का समनबय करना, और सदस्ट देशों को विकास सी देशों की कल्यांड के बिलिए विस्तित कार्य इसका उद्देश अंतराष्टी अपरादों की विरूदिक कार्य करना है, इसका मुख्याल है लियोन, फ्रांस में है, ठीक है, कहा है, फ्रांस में, उसके बाद आगे चलते हैं, जी पंद्रे, यह विस्तित के 17 विकासील देशों का एक संगटन, इसकी इस्थापना बेल ग इथम सिखर सम्मिलर में आपका 2 जून 1990 को किया गया, कौलालामपूर में हुआ था पहला सिखर सम्मिलर, गुरूप ओफ 15 अतवाजी पंद्रे नामक्स, इस संगटन के सदसराष्ट, आपके ब्राजील, मिश्र, ब्राजील, मिश्र, जमेका, मेक्सको, मलेसिया, अल्जीरि सेनेकल, बेनोजोयला, जेंबामबि, भारत को भी सामिल किया गया, चीली और इरान भी इसमें सामिल है, क्यान्या 1998 में इसका सदस बना, तसना स्रीलंका इसका नभीनतम सदस है, पर आपके जी सदसर या 134 बिकासील देशों का सभूर है, इसे जी सदसर भी कहा जाता है, क्य जेनेवा, सुजलेन में देखने को मिलेगा, ठीक है, फिर आपका नाटो, इसका पूरा नाम है North Atlantic Treaty Organization, उत्तरी अट्लांटिक संधी संगटन, इसकी इस्तापना आपकी 4 अपरेल 1949 को वाश्रेंग्टन अमेरिका में हुई थी, इसके अगर सदसों की बात करें तो, बेल्जिय प्रांस, लगजंबर्ग, बेटें, नीदरलेंड, नीदरलेंड, गनाडा, डेन्मार्क, आइसलेंड, इतली, नौर्बे, पुर्दगाल, सेफ्दरा, जमेश्का, इस्पेंड, पोलेंड, हंगरी, चैन्गर्राज, युनानी, तुर्की, इवन जर्मनी, इसमें अभी आपके 30 देशों हो गए, कितने 30 देशों हो चुके हैं, आपके, 30 बार सदस जो बनाए, मैसोडोनिया बनाए, ठीक है, याब रखिए, 6 फरवरी 2019 को बनाए, अभी आपके टोटल 30 है, इसके उद्देश की बात करें हम लोग, तो सदस देशों क पारसपरी सामरिक सहयुक से सोवियत बिस्तार को रोगना, किन्तु सोवियत संग के विक्ठन के बाद इसके नाटो कमो खुद्दी सौरोप पार्टनर से फोर पीस हो गया, इसके अंतरकर पूर्वी यूरोप के देशों को भी नाटो की चत्चाय में लाना है, इस संबंद म 27 माई 1997 को रोष ने एक संधी पर हस्ताक चरवी किये, इसका मुख्याला है बुरुसेल्स, बेल्लियम में देखने को मिलेगा आपको, फिर आपकी ACI, ADB, याने की ACI विकास बेंक, ACI, ACI Development Bank, इसका पहला प्रियाजन, एकापी ACI ततना सुदूरपूर्व के लिए आर्थिक परिश्यद में ने किया था, इसका कार 1966 में प्यारा हुआ, कब 1966 में, इसमें सदस आपकी सरचट सदस देश देखने को मिलेंगी, याद रखी ACI विकास बेंक रही, जून 1974 में ADB न सदस देश होते हैं, इनको रियायती दर पर उधार देना, यानि कि रड़ देना, मनीला, फिलेपेंस में इसका मुख्यालय देखने को मिलेगा, इससे भी कुश्चन सापके बनते आए हैं, फिर आपका CIS, Commonwealth of Independent, Dependent Status, सोविये संग के विखरने के वादिया है, संग बनाए इसकी स्थापना 1991 में सदस बारेट की साथ हुई है, Commonwealth की नीतिया राज परिशत परमुक और सरकार परमुक परिशत द्वारा तै की जाती है, CIS का मुख्याले वेलारूस की मिन्सक में हुगा है, फिर आपका है बिक्स, ब्रिक्स, ब्राजिल, रूस, भारत, चीन, चार इसका पुराना नाम है ब्रेक, जब इसकी स्थापना बस 2009 में की गई, इसमें चारी देश आपके सामिल थी, विराजिल, रूस, भारत, चीन, इसका पिथम सिकर सम्मिलन 16 जून, 16 जून 2009 को एके टरिन बर्ग रूस में हुगा था, 15 अपरिल 2010 में ब्राजिलिया में हुए इ इसमें और इस पेका दच्छन अपीका की सामिल होने के बाद इसका नाम ब्रिक्स पड़ गया है, जिसमें ब्राजिल, रसिया, इंडिया, चाइना, साउथ अपीका सामिल हुए, ठीक है, शुरुवाती 6 बर्सों तक इसकी अध्यक्ष था, भारत के पास रहेगी, तदू प 45 में, बोगोटा, कोलंबिया में आये जित अमेर्की राज्यों के नौबे अंतराष्टी एसमेलन में, वो ए-स का गोष्णापत अनुगोदित हुआ, 35 अमेर्की देश इसके सदस है, सबसे अधिक तागत बर, सबसे अधिकार बराबर है, जो इन में जितने भी देश सामिल उनके सबकी अधिकार बराबर है, पितेक का एक मता अधिकार होता है, इसका मुख्याले अगर आप देखे तो वोसेंग्टन डीसी में, इसका मुख्याले देखने को मिलेगा, फिर आपका औरगनाईजिशन औरब पेटॉलियम एक्सपोर्टिंग कंट्रीज, ओपी, इसकी इराक, कुबेथ, इरान, युएई, साउजियरस में सामयल है, ठीक, सदस देशों को बाद बार बोल लाओं कि इन्हें, जब भी चर्चा में रहा करें, इसलिए बोल लाओं कि न्यूच पेपर से जुड़े रहना, क्योंकि सदस बदलते रहते हैं, और बाद में आप नीच गटना चक काफी पूरी पड़ा दी गई है, और आप देखिए गटना चक के नाम से जो फिलेलिक्ट सुची है, उसमें सभी डलेव हैं, और जो भी अपडेट हैं, दोजार बीस में अपडेट हों, उने करते रहना, जानदा अपडेट नहीं होंगे, बस होंगे, देखते करेना, Organization of African Unity, अपी का एकता संगठन है, मई 1963 में इस्थापित किया गए, इसके संस्थापक 30 अपी की राष्ट अद्यक्ष थी, जिन्होंने अधिस अभावा में एकतित हुए, गोशनपत पर हस्ताक्षर किये, सभी अभी की देशों के लिए समयकत स्वर उठाने का एक पिर आप सुनते हैं, यूरोपेन संग, एक जनवरी, एक जनवरी 1958 को, इसकी स्थापना हुई, इसमें 27 देश बच्चे हुए, कितने 27, क्योंकि आप देखते हैं, यूरोपेन यूनियन, इसका उतिश यूरोप की सुरक्षा आर्थिक सामाजिक मसलों पर विचार करना है, यूरोपी ये आर्थिक समुदाय का मुख्याल है, आपकर जेनेवा में हैं, इसकी कुल जनसंख्या, इसकी कुल जनसंख्या, तीन सो बीस मिली आए, यहां मुझे एक पता है, इसमें बेटेन की निकलने की बात की जा रही थी, तो अगर वो निकल जाएगा, तो इसमें 27 देश बचेंगे, कितने 27, वरना इसमें 28 है, तो उसकी बात चल रही थी, तो उस पर याद रखिए, अगर वो निकलता है, इसमें से, तो आपको अपडेट बना रहे ना है, फिर आपका UT, Uratum, क्या है, Uratum, यूरोपिये प्रमाडू ओर्जा समुदाय की स्थाफना उनिस संतावन में की गई, रॉम में 69 राष्टों द्वारा हस्ताक चरिफ एक संदी के अनुसार हुई थी, जो EC, SC और EEC के संस्थावक थी, EEC के संस्थावं द्वाराई, Uratum के कारेओं का नियंतर होता है, Uratum का UT, सांती पूर्ण उद्देश के लिए, नावकी उड्जा का विकास करना है, इसका मुख्याल है आपका, Brussels, Belgium में है, इसके सदस्थदेश हैं आपके 28, फिर आपका, इसका इसलामिक संभीलन संगटन, इसकी स्थावनां 1971 में की गई, इसका मुख्याल है, जिद राय साओधी रम में मिलेगा, इसका उद्धेश, इसलामी एकता और राष्टी विकास के अंदर चित्रों में सहयो, और विश्विसान्ती में यह उदान देना है, ठीक है, तो यह थे आपके प्रमुक संगटन, और अगर आपको कुछ जानदा ही संगटन पढ़ना है, तो आपके वहाँ डले हुए हैं, 2445566 मनेट की बीडियो हैं, देख सकते हैं आप लो, ठीक है, जो आपका यूरोप है, उससे वेटेन का निकलना, आपका बेकजिट कहलाता है, उसके बाद आपकी सत्ताइश देश बचेंगी, याद रखिए इस पॉइंट गों, ठीक है, विस्ति की पिथम महिला, अगर हम लोग बात करें, तो यह हैं अलिया वेथ, विलेक, वेल, अमेरिका की है, जो लोग कहते हैं ना की, महिलाएं कुछ नहीं है, कम आगते महिलाओं को, वो इसमें देख लें, विस्ति में पिथम महिलाएं क्या-क्या हुई हैं, उसके बाद किसी मुसलिम देश की पिथम महिला, पिधान मंत्री, बेंजीर भोट्टो, पाकिस्तान, गुठ निरपेक, चांदूलन की पिथम महिला, अत्यक्ष, ऐस भंडार, नार्के, स्रिलंका की थी, विस्ति की पिथम महिला राष्टपती, मारिया एस्टेला, रजावेल, ए अर्जिंटीना की थी, विस्ति की पिथम महिला पिधान मंत्री, एस्ट भंडार, नार्के, स्रिलंका, आपके देश में तो, बाद में इंद्रा गांदी बनती हैं, उससे पहले, स्रिलंका में बन चुकी थी, एवरिक्ष पर चड़ने वाली विस्ति की पिथम महिला, जिनको तेवे ये जापान की थी, अंतरिक्ष में जाने वाली विस्ति की पिथम महिला, बेलेंटीना तेरे सेखोवा रूस की थी, विस्ति की पिथम सम्मानित महिला, वेटेन की राजनी एलीजा वेट, वेटेन की रानी एलीजा वेट, इंग्लेंड की पित्थम महला पिधानमंत्री ए थी मार्गेट थेचर विस्व मैं सयुक्तराष्ट महासाबा की पित्थम महला सभापती ए थी आपकी देश की स्रीमती बिजयलचमी पंडिशा उत्री और दखेरी धुरुप पर पहुँचने वाली पित्थम महला एन बेंक्रोट अंटार किटी का महाधी पर पहुचने वाली पिथम महला जैकी रोने बेटिंग की पहली महला पहली रानी यह थी जैन जैन कनाड़ा की पिथम महला पिथान मंत्री किम केंपवेल तुर्की की पिथम महला पिथान मंत्री तांसू सिलर इंग्लेश चैनल तेर कर पार करने बाली पिथम महिला गर्ट रूड एड़ले ठीक है अब चलते हम लोग पूरस की तरब क्योंकि पूरस भी गुस्ते हो गया होंगे तो वो भी देख लें कि उनमें कितना तागात है विसमें पिथम पूरस पिथम अंत्रिक्ष परियाटक ड दोनों एक रत के पईये हैं यानि कि कोई कम नहीं है दोनों बराबरे इसलिए कभी किसी को कम मता करिएगा जेट वायुएन की पिथम प्रायोगिक उडान भनने वाला ब्यक्ति फैंक हेटवल हेबटल वायुपोत की पहली उडान भनने वाला ब्यक्ति हेंरी गिफ़र्ड गुबारिश अट्लांटिक महासागर पार करने वाला पिथम व्यक्ति रिचर्ड वरानसान सबसे अधिक उम्म का अंत्रिक्ष यात्री काल जी है नीजे सबसे कम उम्म की का अंत्रिक्ष यात्री गेरेमान इस्तेप पानोविच तितोव सर्भाधिक मुचाई से छलांग ल जाने वाला एवं अंत्रिक्ष दुर्गटना गस्तेकार बनने वाला पिथम कॉस्मोनोट इसे बिलादी मीर कॉमा रोग अंत्रिक्ष में जाने वाला पिथम व्यक्ति यूरी गागरेन एबूदपूर सोवेश संग के थे 1965 में आप पहले जानते ना कि जो रूस है आज उस अंत्रिक्ष में चलने वाला पिथम व्यक्ति अलेक्सी लियोनोव ये भूटफू सोवेश संग का था चंदमा पर पैर रखने वाला पिथम व्यक्ति ये नील आरुमस्टांग थे 1970 की बात है सूर की चारों और गिरहों की गूमने और पिथवी की चाल की बारे में जाने संपूर्ट तथ्यों को विष्थित करने वाला पिथम व्यक्ति निकूलस कोपर निकस था पूलेंड का था कहां कह था पोलिंड का ब्रह्मंड की फेलने की बारी में सरव विथम तप्थ देने वाला बेक्ति एड्विण पोर्विल हमले अमेरिका कह था दो बार अंत्रिक्ष अप्तरा करने वाला पिथम अंत्रिक्ष परियटक चार्स सिमोनी 2007-2009 अमेरिका था एक बाद आप लोग हमेशा याद रखी जिस तरह से अभी आप परियाटक के लिए जाते ना कि एक देश से दूसरे देश हमारे देश में भी विदेशी आते एक दिन अब संभव होने लगा है चलने भी लगा है इस तरह का कि अब अंतरिक्ष यात्री भी जाया करेंगे यान कि गूमने के लिए आप सुचें कि चलते हैं अंतरिक्ष यात्रा करके आते हैं ऐसे ही संभव हो जाएगा सभी देश लगे हुए हैं ऐसी में वाई उयान से पहले ही उडान भरने वाले ब्यक्ती राइट बंदू, ओविल और विलवर राइट इन दोनों के नाम थी साद बार अंतरिक्ष में जाने वाला पिथम अंतरिक्ष याथी Jerry Rose था उत्री धुरूप पर पहुचने वाला पिथम व्यक्थी Robert Ferry अमेरिका के था दच्छीरी धुरूप पर पहुचने वाला पिथम व्यक्थी Ronald Emondison नौर्विके दोनों दूर्बों पर जाने वाला पिथम ब्यक्ति डॉक्टर अलवर्ड पी केरी माउंट एवरिष्ट पर चड़ने वाला पिथम बिकलांग ब्यक्ति टॉम हिटकर बिना ओक्सीजन की माउंट एवरिष्ट पर चड़ने वाला पिथम ब्यक्ति थूदोर जी सरबाधी कुम्ब में Mount Everest पर चड़ने वाला भेखती यूचिरो, मियूरा, जापान की थी बिस्ट में चारों और यानि कि खहने के मतलब सीधा साई कि बिस्ट की चारों और बिस्ट के चारों और परइक्मा करने वाला बिस्ट का वितम भेखती Fardinand, Magaland मेगिलन काउंटी क्रिकिट में एक ओबर में छे चक्किल लगाने वाली पितम बल्ली बाच जॉर्डन क्लार्ट बिम्ब लडन ट्रॉफी जीतने वाला पितम आस्वीद बिक्ती और्थर एस एवरिश्ट सिकर पर पहुँचने वाला पितम बिक्ती सिर्पात तेंजिंग भारत का असर एड मंड हिलेरी न्यूजी लेंड की फिर आपका बिसमे पितम आन जैसे पुस्तक मुद्दित करने वाला पहला देश चीन कागी मुद्रा जारी करने वाला देश चीन पितम देश जो आप लोग तैयारी करते हैं इसी की बात की जाड़िया बिस्त का पहला धरम सनात धरम भारत पर आखमर करने वाला पितम इरोबासी सिकंदर बिसमे किसी देश की पितम मैला राष्टपती मारिया एटेला रजाबेल ए अर्जिंटीना की पितिभी का मांचित बनाने वाला पितम इन्थेक्ष सरबादी उम्मे में एवरिष्ट चड़न में वाला पितम इन्थेक्ष साहत्य के पितम नोबल प्रोस्कार से सम्मानित ब्यक्ती पुंधो पुरुधोन सली सांधी की छेत्य में पितम नोबल प्रोस्कार से सम्मानित ब्यक्ती जियान हेनरी दुनांत एवं फेडरिक पासी सेगतराज अमीर का के पितम राष्पती जॉज बॉसिंटन बैट्रेन का पितम पितान मंत्री रॉबर्ट वालपोल स्युक्तिराश्ट्र संग का पितम महा सचे ट्रेगविली नौर्वीग थे सिक्षा को अनिवार करने वाला पितम देश प्रसा पितम फुटबाल विसकब जीतने वाला देश रोगवे सम्हिधान निर्माट करने वाला पितम देश सैवद्राच अमेरिका पाकिस्तान की पितम गवर्णर जनरल मुहमद अली जिनन गोटन निर्पेक चांदोलन की पितम सम्मेलन का आयोजन स्थल वेल ग्रेट चीन पहुचने वाला पितम येरोपियन मार्को पोलो वाईवयान से पहली उडान भरने वाला ब्यक्ती राइट बंदू विस्तेगे चारों और समुद्री यात्रा करने वाला पितम ब्यक्ती हडीनेंड मैगिलन वैसे देश चोके हांगे हम लोग फिर भी आपका रिवीजन होता रहेगा क्या भरपड़ता है किंति मोगराय को अंत्रेक्ष में पिच्छेपन करने वाला पितम देश रोज आधुनिक ओलम्पिक खेलों का आयूजन करने वाला पितम देश यूनान चेन गडराज की पितम राष्ट पती ये थे डॉक्टर सन्याद सेन पितम नागर जिस पर परमाडू बम गिराया गया था हीरो सीमा जापान का है सरबादिक पसुम बाला देश भारत बेट बैंक नोट जारी करने वाला पहला देश सुईडेन विष्ट का पितम विष्विध्याले तक्चला विष्विध्याले आपका जो आपके आए न ये आपका आटसो बीसी के करीब का है चंदमा पर माराव भेजने वाला पिथम देश सर्थराज अमेरिका अंतरेक्ष में भेजा जाने वाला पिथम अंतरेक्ष सटल कोलंबिया एवरेट पर चड़ने वाला पिथम ब्यक्ति जुंके तिवाई जापान की थे विस्तिका पिथम देश जहां ब्यक्ति को एक्चिक, मित्यू, कादिकार पिदान किया गया है नीदरलेंड यानी क्यों होलेंड यहां एक्चिक का मतलब होता है यही कि अपनी इच्छा की अनुसार कभी भी वो खतम हो सकता है अपने आपको कर सकता है बहुत एक बिग्यान में पिथम नोवल पुरुषकार से सम्मानित ब्यक्ति डवलू के रुएंट जैन रसाइन बिग्यान में पिथम नोवल पुरुषकार से सम्मानित जे एच वेंट हॉप पिथम नोवल पुरुषकार से सम्मानित ब्यक्ति जिकर साब उऍग्यार में पिथम नूवल पुरुषकार से सम्मानित ब्यक्ति रेग नर फ्रेस और जौन टिन वरगन अब चलते हैं विस्टो में सरवाधिक बड़ा, चूटा, लंबा और उंचा इस तरह की भी questions आपके direct पूँच लेते हैं सबसे लंबी नदी नील नदी है कहां miss सबसे बड़ी नदी चोड़ी एबं बहाव की दिर्ष्टी से बात की जा रही अमेजन है दच्छित अमेजन का नदी याद रखे सबसे लंबी पूचे अगर लंबाई में तो नील नदी है और सबसे बड़ी अगर चोड़ाई में बहाव की दिर्ष्ट में आमेजन है ठीक है दच्छित अमेजन है सबसे चोटी नदी डी नदी है सेउक्दरा जमेका सबसे बड़ा सागर सबसे बिसाल उपसागर हडसन उपसागर सबसे चोटी रा पक्ची हम्मिंग बर्ड सबसे लंबी साग नदी मेडिरा अमेजन की साग नदी है सबसे ब्यस्त ब्यापारिक नदी राइन नदी है जर्मनी की अन्ता सागरी नदी क्रॉम बेल धारा सबसे बड़ा महासागर फिसांत महासागर सबसे गहरा महासागर फिसांत महासागर याद रखिए जो जितना बड़ा होता है उतना ही सांत रहता है यह आप अपने उपर भी लागू कर सकते हैं आपने देखा होगा कि वही कहते हैं ना कि वह बरतन बोलते हैं जाना जो खाली ह होते हैं कभी आपने सुना होगा कि जो बादल गर्षती हैं वर्षती नहीं है तो इसे भी अपने उपर लागू कर सकते हैं कम बोलिए जिद्वी रहेगी हर ज़गे सबसे बड़ा नगर छेदफल की दरष्टी से लंदन ग्रेट वेट हैं सबसे बड़ा देश छेदफल की दरष्टी से रोज सबसे छोटा देश छेदफल की दरष्टी से बेटिकन सिटी सर्वादिक जनसंख्या का देश चीन, सर्वादिक निर्बाचक संख्या का देश भारत, निउन्तम जनसंख्या गनत अंटार किटिका, सर्वादिक जनसंख्या गनत वाला देश सिंगापूर कौंसा सिंगापूर सरवादीक आवादी बाला नगर टोकियो जापान सबसे कम आवादी बाला नगर वेटिकन सिटी सबसे लंबी सीमा बाला देश कनाणा सबसे छोटी सीमा बाला देश जिब्राल्ट सरवादीक सीमा बाला देश चीन आपका 13 देशों से सीमा लगती है चीन की सबसे बड़ा द्वीब ग्रीन लेंड, सबसे बड़ा प्राधी अरब प्राधी, सबसे बड़ा द्वीब समू इंडोनेसिया, सबसे बड़ा नदी द्वीब मजुली ब्रंपोत नदी असम में, सबसे बड़ा डेल्टा सुन्दर्वन भारत, सबसे लंबा मोहाना ओव नदी क का मौना रोज में आपसे एक ही बात कहूंगा कि जो हम लोगोंने मैपस वाले मैपस देखाता ना आपका विस्ट का पूरा से विस्ट को ध्यान में रखते हुए तो उस पर पूरी वुक्स पढ़ाई गई थी तो उसे जाकर देख लें अगर मुझे लगता है कि उससे कवर कर लेते हैं तो आपका जो जोगरफी है इसे आपको सब्तर से पचातर परसेंट और कहीं असी परसेंट तगात की कबर हो जाएगी जोगरफी और पूरा मैपस का सहारा लेकर वही बताय गया है तो कुश्टेंस गलत होने के भी चांस कम हो जाएगे तो अच्छे से देख लें जो कीनों से मांचित के नाम से जो फिलेलिष्ट सूचिया, उसी में डले हुए सब, सबसे बड़ी नदी स्वेज नहर्ष अघैयल किल नहर सबसेबडी जील सबसे बड़े बड़ी तायेपानी कीजीजिए सोपिरियर जील अमेरिका सबसे घहरी जील वेकाल जील रोज जील के अंदर जील menitoinander सरवादीक मुचाईपरिस्ट जील नौकान होकरों तछल अमेरिका में सबसे बड़ा लेंगू लेगूदा य। अपने देखा होगा खियो के आप कई सहरों के नाम सुन लें पर भी आप भूल जाएंगे अगर उन सहरों में से आप घूम लें अगर वहां जाकर तो आप जिंदिगी में कभी मरते दम तक भी नहीं भूलते हैं इसके लिए कहता हूँ कि मैप्स का सहारा लेकर पढ़ा करिये उसमें बता दिया जाता है कि सबसे बड़ा जो डमलर जल डमरू है वो आकिर है कहां किस किस के बीच है तो आप वहां दिख जाता है कुछ डेविस जल डमरू है सबसे बड़ा जल डमरू एक ग्रेन लेंड और बैफिन दुईप के बीच है सबसे सक्रा जल डमरू युनान एवं युविया दुईप के मत इस्थ थे एंजीन सावे में सबसे बड़ा गल्ब मैक्सको का गल्ब सबसे विसाल जलसंदी टार टार जलसंदी रोष्ट एवं सखाली दुईप की मत ग्रीन लेंड एवं बीफिन दुईप के मत इस्थ सबसे चोड़ी जलसंदी डेविस जलसंदी ग्रीन लेंड और बैफिन दुईप के मत इस्थ सबस कंचन जंगा देख लिए आप लो सबसे उंची परवत माला हिमाला एसिया में सबसे लंबी परवत माला एंडीज दच्छनवीका में याद रखिए सबसे लंबी परवत माला पूछे तो एंडीज अमेरिका है दच्छनवीका में और सबसे उंची पूँचे तो हिमाले में, ठीक है, हिमाले यह सी आमें, सबसे उंचा पठार, पामीर तिबबत का पठार, सबसे नीचा पहाड़ी यह आपकी, बोकिट टामसन बुनेई की, सरबादिक ज्वाला, सरबादिक उंचा ज्वाला मुखी, मांट कोटो पैक्सी, ए रोगोंस्की उजवेक्रिस्तान, सबसे बड़ा बांध कंकीट का, ग्रांड कूली बांध, कोलमिया नदी, अमेरिका में, सबसे लंबा प्लेटफॉर्म, रेलवे प्लेटफॉर्म, गुरपूर उत्तरविदेश बाहरत का, सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन, ग्रेंड शेन विस्व का सबसे बड़ा टैलिसक इसको अब दुर्वीन फास्ट या पकचीन द्वारा निर्मित है सबसे बड़ी रेल में सुरंग या किये सीकन रेल सुरंग जापान में सबसे बड़ी सड़क सुरंग सैंट गुथाईएर्ड इस स्वीजलेंड में सबसे उच्ची सड़क लेह मनाली भारत के सबसे बड़ा सड़कपुल वांदरा वरली सीलिंक मुंबई भारत सबसे बड़ा दूसरा सड़कपुल मातमा गांदी सितु पटना भारत सबसे बड़ा राजमार ट्रांस केनेडियन राजमार सबसे मुच्छा नगर वेंचुआन तिबबत में सबसे मुच्ची राध्धानी लापाज बोलिविया की सबसे विशाल दलल एप्रिपेट पेट दलल साइबिरिया चित में सबसे बड़ा रेगिस्तान सहारा अभिरिका में एसिया के सबसे बड़ा रियागिस्तान गोवी मंगोलिया चप्षे ठंडा पिदेश बोस्टॉल अंटार्टिका सरबादिर बुद्धिमान पसू चिंपान जी सबसे विशाल मंदिर अंकोर वाट का मंदिर कंबोडिया में सबसे बड़ी मूर्ति स्पेंग ट्रेंबल बुद सबसे बड़ा पुस्तकाले कॉंग्रिस पुस्तकाले बॉसिंग्टन युएसे में इसकी इस्थापना अठारे सो में हुई थी सन अठारे सो में सबसे बड़ा चडिया घर एक क्रोगर नेशनल पार्क दच्छे डविका में सबसे बड़ा महाकाप महावारत सबसे बड़ा बोडो अफैलो नेशनल पार्ट कनाड़ा में सबसे बड़ा तिले नेटोरियम मिया जाकी जापान सबसे बड़ा राजपरसाथ इंपिरियल पैलिस विजिंग चीन में सबसे बड़ी कार्याली इमारत पेंटागन सहीगतरा जमेजिका सबसे लंबा बैक्च सिकोया का बैक्च कैलिपोनिया में सबसे पसू उँचा सबसे उँचा पसू तो यह आपका जिराप है सबसे बिसाल काय पसू बिलू भेल है सबसे बड़ा पक्ची ओस्टिच सत्र मोग है सबसे बड़ी मस्जित की अगर बात करें हम लो तो मस्जित अलहराम है यह मक्का साउधी एरब में सबसे उची मस्जित की बात करें तो सुल्तान हसन मस्जित काहरा में समय है सबसे उची मीनार कुतम मीनार भारत की है सबसे बड़ा गिरजाग है बैसिलिका ओप सेंट पीटर वेटिकन इटली में, सबसे बड़ा गिर जाग है बेटेन वेटिकन सिटी पैलिस इटली में, सबसे उची बिल्डिंग बुर्ज खलीपा, याकी 839 देसमलो 84 मीटर है, सबसे लंबी दीवार, चेन की दीवार, सबसे बड़ा इस्टेडियम, इस् इस्थान, यह आपका मासेनरम मेगालय में है भारत में, सबसे बड़ा घंटा गर, दागरेट बेल जाली मास्कोर्यूस में इसमारक इस्थान वड़िये देश Statue of Liberty Newark में US है किये Newark में स्थे थे US Kremlin Moscow, Rose Eiffel Tower, Paris, France Imperial Palace Tokyo, Japan Christ, Reed Ramar, Dirmar Rio de Janeiro Brazil, Opera House Sydney, Australia ठीक है फिर मुख देश की राष्टी पितीक आप लोग मैप्स वाला इससर देख लें तो मेरी इप्चाईएगे तो आप बहतर तरीके से रहेंगे ये तो तब के लिए है जब आप पेपर देने जाया उस टाइम आपके पास टाइम नहीं रहता है तो आप इससे रिवेजन के तोर पर देश सकते है ये आपका देश हो गया ये पितीक हो गया नुजीलेंड शर्दन क्रोस फंड कित्वी नौर्वेज सेर पाकिस्तान स्टार एंट क्रिसेंट सूडान एगल इटली व्राइट फाइब पॉइंट इस्टार डेनमार्ट कोट और आम्स में तीन सेर जापान क्राइस सेंथे सेंथे मम बेल्जियम सेर सेरिया हॉक रोस डबल हेड़ एगल तुर्की चांतार नीदलेंड सेर थ्रांस फिवलर दी लिच ऑस्टलिया वेटल फंगलादिश कमल वाटर लीड जर्मनी एगल आइवरी कोष्ट हांती अमेरिका बोल्ड एगल इस्कोटलेंड थेसल इस्पैन फिलर्स ऑप हर्कियुलीस कनाड़ा मेपल लॉप लीड यूनाइटिट क्रिगन उप सेर ट्यूमर ट्यूदा रोस इरान सेर बारत असोग चक्र बारत कभी याद रखिया असोग चक्र राष्टथ राष्टथ्ध्यक्ष शासंसनद्यक्ष के अधिकारिश निवास इस्थान और कारिस्थन ये आपकी राष्टथ्ध्यक्ष सासनद्यक्ष और जतने यह स्थान गया के भारत और ती राष्टपती राष्टपती नई डिल्ली में हैंए बारत के पदंतरी साथ लूग out अदिल में कर्णारा कर्णाद मंतरी 24 सॉसेक्स डरराइब पोटा वां मेंटेंं पदान मंतरी 10 डावनिंग डावनें candidate consider इतली राष्ट्रपती एक के करीनल पैलिस रोम में सरुक्द्राज अपरीका गे राष्ट्रपती राइधिस वाइडवाड़ हॉस वर्सेंटन डी से में मैंक्सिको राष्ट पती लॉस्पैंब सेंट आयलें राष्ट पटी आरास एन वास्तारेंड डबलीं इस्पैन राष्ट पथी पेलिसी ओ दीला मुना मुनान कोलूं मेड्रेट बेटन महारानी बगी बगिंगम पेलिस लंदन में जर्मनी चांसलर फैरलर चांसलर्स ऑफिस वहलें इंडोनेसिया राष्ट पती इस्ताना म पाकिस्तान राश्ट्पती इवान एक सदर इसलामाबाद पुर्दगाल राश्ट्पती पहले सीओ डी बेलें लेसवन और अस्टेलिया पिधान मंत्री दी लाज कैनवरा में का बेल्जियम नरेस चैटिव डी लाचें बुसेल्स में फिर आपके अगर आपके दच्छिट कुरिया के राश्ट्पती की बात करें तो बिलू हाउस में रहता है सेओल में दच्छिट अफिरिका के राश्ट्पती यूनियन बिल्डिंग में पिट्टोरिया सुरिलंका के राश्ट्पती पूर्पित में पिधान मंत्री टैंबल ट्रेग में र कुछ सरकारी दस्तावीज है कुछ देशों के सरकारी दस्तावीज व्राइट पेपर व्राइट पेपर जो आपका व्राइट पेपर है भारत की सरकारी रिपोर्ट जो तथ्थों से प्रकासित की जाती है एलो वोक फ्रांज सरकार की रिपोर्ट या प्रकासन है बिलू वोक ये बेटिस सरकार की रिपोर्ट या फिर पिकासन है, ग्रीन वोग, ये एडली और इरान सरकार की रिपोर्ट या पिकासन है, ग्रे वोग, ये जापान तथा बेल्जियम सरकार की रिपोर्ट या पिकासन है, Joint ये दो या फिर अधिक सरकारों का सयुक्त दस्ताविज होता है Right book ये पुर्दगाल चीन तथा जर्मन सरकार की रपोर्ट या पिकासन है Orange book ये आपके नीदरलेंड सरकार की रपोर्ट या फिर इसमें पिकासन होता है इसके जरीए ठीक है फरे आपकी विस्ट की पिरमोग समाचार एजेंसिया है ए एजेंसी होगी ये देस होगी है Writer ये आपकी वेटेंड किये Agency France प्रेस ये फ्रांस की United प्रेस इंटरनेशनल अमेरिका की International News Service अमेरिका की Association प्रेस अमेरिका की तास आपकी रोश की अंतारा इंडोनेशिया की Arab News Agency ये आपकी अरब देश की है Globe News Agency नीदरलेंड सेत्रा स्लोबाकिया New China New Agency ये चीन सिन हुआ ये चीन की तांजुग ये यूगोसलाविया क्यूडो जापान बतारा जॉर्डन बेलगा बेल्जियम इर्ना ए इरान की है मैना मिस्स की है इंगोप अंगोला की है जीजी ये आपकी जापान की जियाना जिम्बाम्बे रोम प्रेश रोमानिया अंसा इटली परना मलेसिया की है सी एस टी के ए चैकडराज की इतिम ए इजराइल की कुना कुवेद की नोवोस्त की नोवोस्त की नोवोस्ती ए आपकी रोस पाप पोलेंड प्रेला क्यूबा सापा ए दच्छडफी का सिप स्वीडन यूनहाप दच्छड कूरिया बी एसस वंगलादिस डी एपी जर्मनी नौटी मेक्स मैक्सको नान नाइजेरिया वाफा फिलीपिन्स फिलिस्तीन ए ए ए पी ऑस्टेलिया यह आपकी प्रमुख देश की गुप्तचर एजेंसिया है देश हो गए गुप्तचर संस्ता हैं जैसे इसराइल की है मुषाथ मिच्छी अ मुखवरात जापान की है माईचो इरान की है सावाथ शैट्राज अमेरिका की बात करें तो सेंट्रल एजेंसी इंटेलिजन्स प्रपो टी एजन सी अभी अमेरिका की गुप्त सेक्टराज अमेरिका की गुप्त कर एजन्सीश हैं फिर गास करें तो Central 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 थे स्ट गतर्ल लेजा डेपाट्मेंट मिनिस्टि फेस्ट कॉर्टि punti इराग की बात करें तो अल्मुक वराद फ्रांस की बात करें तो DGS डारेक्टर जनल डी सेकॉर्टी एक्स्ट्री कर CUR इस्पेन की बात करें तो CESID और क्यों बात करें तो DGI DGI Director General D Intelligence फिर आपके बात उस्टेलिया के अगर बात करें तो उस्टेलिया की आपकी Australian Security and International Intelligent क्या है Australian Security and Intelligence Organization जर्मनी की बात करें तो BND है रूस की आपकी KGB है कोमितेट गोसुद रस्त बिन्नोई बेजोपास्त नौस्ती GRU भी है इसकी दच्छे डफीका की बात करें तो Bureau of State Security कनाडा की बात करें तो Security Intelligence Service बेट इन की बात करें तो MI Military Intelligence 5 इवं 6 Special Branch, Ultra Joint Intelligence Organization इसा भी आपकी बेट इन की हुए पाकिस्तान की बात करें तो Inter Services Intelligence ISI ISI ठीक है यह आपकी है बरतमार में विस्ट के पिर मुख समाचार पत यह समाचार पत हो गया, पिकासन रिस्थर हो गया ठीक Daily News आपका Newark USA Newark Times यह आपका Newark USA Miami Herald Miami USA Boston Post Boston USA Los Angeles Times यह आपका Los Angeles USA Chicago Tucson Chicago USA Boston के लोग Boston USA Christian Science Monitor Boston यह भी आपका USA से निकलता है Wall Street का General यह आपका Newark USA USA Today यह आपका अर्लिंग तन यूसे फिला डेलफिया इनको फिलाडेलफिया सबसे पुढ़ाना देने के गार्जीएन भीकली लंदन यूखे से नीवक इस्टेट में लंदन यूखे डेली मेर लंदन यूखे टाइम्स ओप लंदन ये आपका लंदन यूके से मैंचेस्टर गार्जियन ये मैंचेस्टर यूके डेली टेलिग्राप लंदन यूके डेली एक्स्प्रेस लंदन यूके डेली मेल लंदन यूके इंडिपेंडेंट लंदन UK, सन लंदन से UK से, टोडे लंदन, फाइनेंशियल लंदन UK, ग्लासगो हेराल्ड ये भी ग्लासगो हेला UK से निकलता है उसके बाद गिलोप एंड मेल, ये आपका टुरंटो कनाडा, टे डेली टेलिग्राफ मिरर, सिड्नी ऑस्टेलिया, सन व्रिस बैन ऑस्टेलिया, हराल सन एज मेलबर्न ऑस्टेलिया, डेली निउच दर्वन दच्छिडपीका, इस्टार जहानश्वर्ग दच्छिडपीका से ला रिपब्लीका इस रॉम इटली, ला गजेटा डेलो, मिलान इटली, स्पोर्ट्स, ला मुंडे, इपेरेश फ्रांस, लीबिप, फिगारो, प्रेश फ्रांस, क्वेश्ट फ्रांस, जरनेश फ्रांस, वेल्ड, हैंबर्ग, जर्मनी से उसके बाद वर्लिंग जितुंग, ये बर्लिंग, जर्मनी से, सवा है, ये इंस्तावूल तुर्की, अलफायस, मेटरेश रिष्ट पेन, एक्सपरेशन, इस्टाखम, स्वेडन, डॉन, कराची, पाकिस्तान का है, डेली जंग, ये भी आपका इस्लामावास से निकलता है, पाकिस्तान का है, पाकिस्तान टाइम्स, ये राउल पिंडी का है, ये आपका पाकिस्तान का है, डिुमा, सूफिया, बुल्गारिया का है, प्रेश, प्राक्चेगडराच, पीपोल्स टेली, बिजिंग, चीन, साउथ चाइना, मॉर्निंग, होंग कोंग, चीन का है, एस्य मर्दान तेहरान का है इरान का प्रावदा मॉस्को रूस जिवस्था मॉस्को रूस इजबेश्टिया मॉस्को रूस ट्रूद मॉस्को रूस मैंची सिंबुन यो मेरी यो मेरी ये आपका सिंबुन असाही सिंबुन ये टोक्यो जापान उसके बाद राइजिंग नेपाल समय यव काठवान्डू नेपाल का, पॉलिटिका, बेलगेड युगो सिलाविया, डेली एक्सप्रेस, कौलालामपूर, मलेसिया, दा आइलेंड सन, कोलंबो, स्रीलंका का, खलिज टाइम, दोबई, युवेई, कुरिया हेराल्ड, सियोल, दच्छिर कुरिया का, चाइना टाइम ताइपे, चाइना, ताइवान का है, अल्साव, अल्जिरिया, अल्जिरिया का है, इस्टन सन, सिंगापूर, नियान डौन, हनोई, वेतनाब, बंगलादिस ऑपजर्वर, एड़ा का बंगलादिस से निकलता है, ठीक है, अब हम देखते हैं, एक से अधिक राजधानी वाल की लेजे, सबसे पहले, तो इसकी राधधानी पिक्टोरिया है, जो, इसकी कैप टाउन है, जो इसकी बैधानिक राधधान ओर विलोम फोटन टीन है, जो नहायक राधधानी है, तो इन तीनों को याद रखे है, अगर हम लोग स्रिलंका की बात करें, तो स्रि जै वर्धन पुरा यह आपकी पिसासनेक राध्धानी है इसकी कोलम्बो व्युसायक राध्धानी यानि की वाडेचिक राध्धानी है सिलिलंका की अगर हम लोग बोलीविया की बात करें तो इसकी भी दो राध्धानी है सुक्रे यह अधिकारिक संब्धानिक राध्धानी राष्टी न नेयाइक संस्थान हैं और दूसरी है वेल फिराजू ए आपकी राष्टीयदानीक काल आईबरी कोष्ट योमो साउक्री यह आपकी अधिकारिक राद दानिया दूसरी है अविध जान मलेशिया की बात करें तो कौला-लामपूर इसकी एक कौला-लामपूर जो अधिकारिक एकी आपके देश हो गए राजनेतिक दल, इसे भीक भी बहुँ पूंच लेता है, बालत की बात करें तो भारतीय राष्टी कॉंग्रेस और भारतीय जंता पाइटी यहां दो मुख बाकी हैं राष्टीय दल भी है हमारे और छेत्रिय दल भी है लेकिन मुख दो ही पाइटी है जो अभी तक केंद में सरकार बना पाई है एक भारतिय राष्टी कॉंग्रेस और एक भारतिय जनता पार्टी पाकिस्तान की बात करें तो Muslim League और Pakistan People's Party चीन की बात करें तो Communist Party of China एक ही पार्टी यहां है स्री लंका, United National Party और Freedom Party याद रखिए जहां एक से जानला पार्टी यहां होती हुआ आपके पास बोट दैने के लिए मद्दाता के पास अधीक ऑप्सन होते हैं लेकिन आप सोची यह की पार्टी होती है आपके हैं कोई भी तो आप किसी को बोट देते या ना देते उसकी जीत पकी थी ना तो इस तरह से लोक्टंट नहीं कह सकती हैं आपन क्योंकि कि हमारे पास option ही ना हूँ कुछ तो लोगतंत में जी रहे हैं कैसे कह सकते हैं अगर दच्छिड अफीका की बात करें हम लो तो यहां अफीकी national congress national party इंका था freedom party देखने को मिलेगी United Kingdom की बात करें तो conservative party, labor party, liberal democratic party भी देखने को मिलेगी नेपाल की बात करें तो नेपाल, नेपाली communist party, नेपाली congress party देखने को मिलेगी यहां आपकी ठीक है उसके बाद अगर रोस की बात करें हम लो तो liberal democratic party, रसाज 24, communist party, united russia party उसके बाद सयुक्तराज अमेरिका की बात करें तो republican party और democratic party, एराग की बात करें तो वाथ party इसराइल की बात करें तो liberal party, liquid party, और हदास party और saas party फ्रांस की बात करें हम लो, socialist party, national front union, for french democracy, औस्टेलिया, liberal party, liberal party, यह औस्टेलिया में बंगलादेश की बात करें तो बंगलादेश, national party, आवामीली, जातिये party इसके बाद आपके पिछले चिन्न है, उनके आर्थ हो गए, यह भी आपके कभी भी पूंची सकता है, यह पिछले चिन्न हो गए इनका आर्थ, जैसे काला जंडा आप लोग देखते होंगे, जब बिरोध पिदर्शन होता है, कहीं, तो काले जंडे का प्रियोग करते हैं, इसका है, बिरोध का, इसका अर्थ होता है, बिरोध करना, लाल जंडा, एक खत्रे का चिन्न और करांती का पितिक होता है, लाल तेकोंट, एक परिबार नियोजन के लिए उपयोग होता है, रेड क्रॉस, डॉक्टरी सायता, अस्पताल के लिए इसका उपयोग होता है, ला कि आको राठ्टी सोक मनाय जाता है। आट में आक सी पटि भांदी स्थी हाथ में तराजववी ए आप नियाले में देखते हैं, एह नियाय का पितİक है हरा पिकास रांचता सापDas के सिंगनल cargo, अले ब्रांच, इसांती का पिती, बाहे की काली पट्टी, बिरोध या फिर दुक्कापिती, डव, फाक्ता, इसांती कविती, दो हड्डियां तथा एक दूसरे की काट्टी भी, यह आपने देखा का खत्रा का बिजली के खमों पर इस तरह के चिन्दम बने रहते हैं फिर आपका सोइत जंडा, यह उन जहाजों पर लगाया जाता है, जो संक्रमा क्रोक से पीड़े तुरोगियों को ले जाती है, सितारे और पट्टियां ओल्ड गिलोरी, एक अमेरिका का राष्टी यह जंडा है, किसका अमेरिका का अब बात करते हैं, बिस्तु में सरवाधिक राष्टों की सीमा को इसपर्ष करने वाले देश, जैसे चीन, इसकी सीमा है 14, कहीं आपको 13 देश में लेंगी, कहीं 14, तो आप लोग याग रखिए, जरूस की बात करने तो इसकी सीमा हैं भी 14 देशों को इसपर्ष करती है, ब इसकी आठाठ देशों को इसपर्ष करती हैं सीमा है, अब बात करते हैं विसके प्रमुक आतंगवादी, उगवादी, अक्तिवादी संगठन, पाकिस्तान की अगर बात करें तो हरकत, उल्मुजाहिदीन, जैसे मुहमद, लस्गरे तेवा, लस्गरे जांगवी, तहरी के तालिवाद, इस अभी ही पाकिस्तानी अतंगवादी संगठन, साउधी अरब की अगर हम बात करें तो अलकायदा हो गया, अलकायदा इन अरिवियन पैनिसूला, उसके बाद आपने सुनाओगा, अलकायदा इन इस्लामिक मदरीव, यह भी साउधी अरब का ही है, स्री लंक इसलामि, फिलिस्तीन की बात करें हम लो, तो यहां आपको देखने को भी लेगा हमास, इसलामिक जिहाद, पैलेश्टाइन लेवरेशन फ्रेंट, अभू निदाल गुट, अल-अक्सा माइटियस विगेट, सिरिया की बात करें तो इसलामिक इस्टेट और इराक एंड सिरि अल-फिलिपिन की बात करें, तो इसलामिक लेवरेशन फ्रेंट, अगर इस्पैन की हम लोग बात करें तो बास्क फादर्ल्रेंड और इराक की बात करें तो जमाल, जमाद अल- तोहित वल-जिहाद, सुमालिया में आपका अलसबाब लीविया में लीवियन इसलामिक फाइटिंग ग्रोप एलाई एपजी तर्की की बात करें तो कुर्दिस्तान वर्स पाइटी पीके की इस्पेंड की बात करें तो वस्क फादरलेंड एंड लिवर्टी ETA इस्राइल की बात कहाने चाहिए इरान में आपका जुन्दा अल्ला है युगांडा की अगर बात करें तो यहां लार्ट्स रेजिस्टेंस आर्मी नाजीरिया में आपका बोको हरम कॉलंबिया में आपका रिबो लेसनरी आम्स फोशर और कॉलंबिया अब चलते हम लोग बिस से पिसित याक्त्री और उनकी उपलब्दिया सबसे बहले बात करते हैं किस्टोफर कॉलंबस साहब की बारे में यह इटली के निवासी थे अमेरिका की युगा और पिट्टोरी को और विष्टिंडीज की कोज इनो ने की थे किसने किस्टोफर कॉलंबस ने फिरावक के रॉबर्ट फेरी ये भी अमेरिका के थे उत्तरी दुर्ब की कोज 1909 में इनो ने की थे चार्ल्स विलेंक सन ए अमेरिका के थे अंटार के टीका की कोज 1840 में इनो ने की थे बासको टीगा मा पुर्थकाल के थे मेडा गासकर की तट और भारत के लिए समुद्री मार्ट की कोज 1498 में की जैम्स कोक वेड़िन की थी पूरे विस्क का तीन वार भिमर किया निउजिलेंड और और उस्टेलिया के तटों परमान चित्रिये अनभेशन किया जैम्स कोक ने ही ऑस्टेलिया और निउजिलेंड के तटों का नाब निउजिलेंड वेड़िन की खोज भी आपके जैम्स कोक ने ही की थी उसके बाद हैं आपके जॉन डेविस ये बेटेन के थे ग्रेन लेंड की यात्रा इन्होंने 1585 में की डेविस इस्टेट की खोज की थी अन्टार्किटिका की धर्थी पर कदम रखने वाला पिथम यात्री था कौन जॉन डेविस साथ परवरी 1881 फ्रांसिस डेख बेटेन का था विसकी जल यान द्वारा परिक्मा करने वाला पहला अंग्रेजी था मेखाइल पील ला जा रहे हो यह रोस का था अंटार्किया की मुक्भूमी पर पहुंचने वाला पिथम यात्री था रोयल्ड एहमोंडेशन यह नौर्बे का था दच्छी दुर्प की या खोच की इसने 1911 में उत्तरपश्मी और उत्तरपूर भी रास्तों की यात्रा करने वाला विसका पिथम बैखती था अमेरिगो बिश्चू बिश्पोची एक इटली का था अमेजन नदी की मुहानी की खोच और दच्छन अमेरिका की तट की खोच और अमेरिके की नाम पर अजिश्थी की नाम पर अमेरिका का नाम पढ़ा था वास्को नंज दा बालगुगा इस्पैन का था सरपे था पिसा एक बात मुझे समझ में नहीं आई या अंटार्क अंटार्क्टिका की धर्ती पर कदम रखने वालों पित्थम यात्री था तो साथ फर्वरी 1821 कैसी हो सकता है यहां आपका दिया गया है 1850 तो इस डेट को अटाइए इसे इतना याद रखिए अगर बात करें अब इसकी पिरमुक धार्मिक इस्थलों की अमलोग तो येरुसलम जैसा कि आप जानते ही कि यहूदी इसाई और मुसल्वानों का इस तीर्थ स्थान है 1967 की यहोत्त के बाद यह जिरायल की अदीन आ चुका है यहां अल अक्सा मस्जित इस्थ जिसे उन्नी सो नत्र में यहूदियों ने जला दिया था यह बिलिंग बॉल भी इस्थे यहां आपकी बिलिंग बॉल भी इस्थे थे तर्यापकी अबूस सिंबल अस्वान बांध की निकट बनी यह मस्जित बहुत पुरानी है जिसका पुनर निमार कराए गया इफेसस एस्या माइनर के तरप पर इस्तिति है नगर डायना की मंदिर के लिए पिसित है कैंडी स्री लंका की इस नगर में बॉद्धों का पिसित बिहार है जहां पक्षेस का मुख्याला यहां इस्थाफित किया गया है फिर आपका बैतलेहम यह इसराइल का नगर है जहां इसा मसी का जनम हुआ था ठीक है बैतलेहम इसराइल में 21 दिसंबर 1995 को फिलिष्टीन सरकार को सौंप दिया है लेहासा यह तिब्वित में से इस्तित दलाई राम की महल पोटाला के लिए पिसित है ठीक है उसके बाद है आगे आपका बैटिकल सिटी यह पोप की नगरी है यह पोप का महल है और सैंट पीटर गिरजागर इस्तित है यह विसका सब से छुटा देश है बैटिकल सिटी बाली यह एंडोनीसिया का एक दूइप है जहां भार है धाका धाका आपकी बंगलादेश की राध्धानी वे किदवंती के अनुसार बंगलादेश की राध्धानी धाका का नाम धाके सुरी के मंदिर के नाम पर पड़ा था धाका मद्दकाल में मद्दकाल तक सूती कपड़े यानि की मलमल और चांदी और सोने की तार को की बस दानी भी ढाका हुआ करती थी पुर्दगाल फ्रांसीसी और डच ब्यापारियों ने सोलेवी और सत्रवी सताब्दी में अपनी ब्याबारी कोटियां यहां बनाई थी पर आपका है मक्का अरम में इस्ते थे मक्का पुराचीन बक्का या फिर मक्कोराव पश्मी साउदी अर मुहकर की और सिरात परवर पर इस्ते थे आपका मक्का या सरवादी पवित्त मुसलिमों का सहर है किसका मुसलिमों को सबसे पवित्त सहर है इसलाम की संस्ताबक हजरत मुहमद मक्का में जर्मी थी यहीं वह धार्मिक केंदे जिसकी और मुहकर के मुसल्वान पिती दिन पा राष्टिय पसूर देश्ट विराष्टिय पसूर युनाइटिक कंग्डम सेर जापान रकुंडॉव निव जिलेंड कीवी भारत बाग ऑस्टेलिया कंगारू कानाडा उत्रिय अमेरिका वीवर नैपाल गाय अब समझे आपकी अपना कितना संबंद है नैपाल से सांसकिति समझ हमारे बहुत मिलते जुलते हैं नैपाल से गाय आपके यहां की लोगों की नाम भी वहां आपके यहां जैसे ही बढ़ते हैं और आपने देखा कि कई लोगों की साधी भी नैपाल में अपने हासे की जाती है विसके साथ नए आश्चे साथ अगस्त 2007 को लिग थे ताजमहिल आगारा भारत इसका स्थापना शूले सो यहां में कई अचीन में इसकी स्थापना सानंसो ईशा पूर में की घई ती पैट्रा जोर्डन मेर के स्थापना तीनसोफारे में क्राइश्ट ता रीडीमर की मूरति ए बेले में 1931 में माचू पीचू के इंकान खंडर पेरू यह आपका 1438 में है चेचेन इतजा पेरामिड यूर्केटन मैट्सकू 600 इसवी की बात है रोमन कोलोसियम यह आपका रोम इटली में 770 इसवी में इसकी इस्थापना की गई थी अब बात कर लेते हैं भारत में पित्वम महिला इनसे भ कादामनी गंगुली एवं चंदमुकी बासू यह बात है आपकी 1883 की और उसके दो साल वाद आपने देखा होगा कि कॉंगरिस की स्थापना हुई 1885 में पित्वम महिला इसना तक पितिष्ठा एक कामनी रोय थी 1886 में भारत रतन से समानित पित्वम महिला आपकी इंद्रा कोश्का Γishuری किनन वेती पित अमाहिला मुख मंत्री सचेता किपलानी उत्तर परदेश की पित्वम महिला कैंद्रीयमंत्री राज्कमारी एमरात कोर पितम महिला कॉंग्रेस सद्र्ष डोक्टर एनई पैसेंट बायुशना में पितम महिला पालीट यांकी हरिता कोर काउंती मारसद पीब बंदुपाद्याए इसलिए कह रहा हूं कि एक सरल कुष्चन है फिर भी इनसे पूचे जाते हैं और हम सौल कट नहीं कर पाते हैं गलत करके आ जाते हैं तो अच्छे से याद कर लिजी दो भारत की पिथ्थम मैला लोग सबाध्याष्च मीराकुमार भारत की पिथम मैला राजेसबा अत्पत्याष्ट वाइलीट अलवा उसतरहे के에서도 संशने जाते हैं उस तरह कि हमें याद भी कम होते हैं भारत की पिथम महिला सामसत्स राधा भाई भाराम रायन यसे भारत की पिथम महिला राजपल सरोजीनी नाइडू उत्तर पिदिश की थी। UPSC की पिथम महिला अध्यक्ष रोज मेलियन बेत्य। भारत का पिथम महिला सास्क्या रजिया सुल्तान। भारत की पिथम महिला आईएस अन्ना जोर्ज। सुप्रीम कोट की पिथम महिला नियादीस मीरा साहिब फातिमा बीबी सुप्रीम कोट की बात कर रहा हूं उच नियाले की पिथम महिला मुख नियादीस यहां आपकी महिला नियादीस थी के वाल मुखनयादी से याथ लीला सेटे, यह उच्छ नियालाई की है, याद रखी हाई कोट की, हे माचल पे दिसकी थी, देश की पितम महिला सत्तनयादी स, अन्ना चांडी यह किरल की थी, असोक चक्य पाने वाली पितम महिला नीज्या भानोट, सेटराष्ट संग की पितम महिला भारती राज्दू, बिज्याल अच्मी पंडी, इंग्लिक्प्लाव कर्णने वाली पिथम भारती मैला 8. साः नौलबल पुरोस्कार पर्राप्त कर्ने वाली पिथम भारती मैला बधर टेसा एवरेश्ट शेकर पर पोहुचने वाली पिथम मैला बचम aquest पर दृसी मрах reflected हम लोग पुरू समझ बैठते थे पहली मेश युनिवर्स बनने वाली पितम मैला सुसी मिता सेंड अर्जुन पुरसकार पाने वाली पितम मैला एन लंप्डेंड होकी में उननीस सेक्समे ओलमपेट में कोई पतक पाने वाली पितम मैला काईम मले सरुई एक कास पतक अर्जो नेवम राजीब गांदी खेल रतन दोनों पुरुसकार पाने वाली पितम महिला कुंज रानी ग्रांड ओल्ड लेडी पितम महिला मेर ताराचीरियन चैन्नाईगी पितम महिला चेयर परसन ओप इंडियन एरलाइन्स सुसिमा चावला अंतिरिक्ष में जाने वाली पितम भारती महिला कलपना चावला अमेरिकी नागरे ओसकर पुरुसकार जीतने वाली पितम भारती महिला भानु अथेयर ACI खेलों में स्वःट पदक जीतने वाली पितम महिला कमल जी संधु दच्छिडी धुरुप पर पहुँचने वाली पितम भारती महिला रीना कोसल धन्व सक्टू गोवी रहगिस्थान पर पार करने वाली पितम महिला सुचेता कड़े नातकर राजसबा की पिथम महिला मासचे बी एस रामास्वामी राजसबा की लिए नावांकित होने वाली पिथम महिला फिल्मी अभिनेत्री नर्गिस दत अंटार किटी का पहुचने वाली पिथम भारती महिला मेहर मूसा साइग तकादमी पुरुसकार जीतने वाली पिथम महिला, अमरता पितम उलम्पिक खेलों में भाग लेने वाली पितम महिला, मैरी लीला राओ भारतीय सिनमा की पितम अभिनेतरी, देवक्यारानी, रोरिक राष्टिये महला आयोक की पिथम महला देर्च जैन्ती बटनायर दूरदसन समाचार वाचक पिथम भारती महला पिथिमा पुरे विस बैडमिंटन चेंपियंसिम में महला एकल का खिताब जीतने वाली पिथम महला पीवी सिंदू तो ये आपकी कुछ जनरल नौलेज के लिए कुश्चन्स है ये हैं आपके भारत में पिथम पुरुस अब पुरुसों को क्यों पीछे छोड़ें वरना बुरा मान जाएंगे समझ रहे हैं नीती आयुक का पिथम अध्यक्ष नरेंद मौदी साहब क्योंकि आप जानते हैं कि योजन आयुक को पिथी स्थाबित करके एक जन्वरी 2015 से आपका नीती आयुक आ चुका है ये उजन आयुक की तो नरेंद मौदी इसमें पिथान मंत्री को ये अध्यक्ष बनाए जाता है नीती आयुक की पिथम उपाध्यक्ष की वाद करें तो प्रोफिसर अर्वेंद पंगडिया भारत के पिथम राष्टपती डॉक्टर राजन पिसाब भारत के पिथम मुसलिम राष्टपती डॉक्टर जाकिरो सेंड याद रखिए इन सब की बारे में वाइग्योराफी साब भारत का पिथम उप्धान मंत्री ओगरे मंत्री शर्दार बल्लब भाई पटेल साब जिनकी नाम पर अभी आप देखते हैं कि राजनीती होती रहती है और इनकी सबसे उची चोटी वह मूर्ती भी बनाई गयी है गुजिरात में एहमदावाद में ठीक बारत के पिथ 20 मंडल से इस्थीवा देने वाला पिथम मन्त्री स्याममापिसाद मुकर जी नितिसों बच्रास की बात है पिथम Chief of Year Staff, Year Marshal Sir Thomas M. Hurst भारत का पिथम बायू सेनाध्यक्ष, Year Marshal S. मुकरजी भारत के पिथम नो सेनाध्यक्ष, Vice Admiral R.D. कटारी पिथम Chief of Army Staff, General S. राजिन सीं सुतन्द भारत के पिथम कमांडर इंचीत, General करीपपा पिथम फील इमार्श, General मानिक सौब लोगसाभा का पिथम अध्यक्ष, यह आपके हैं गडेश्ट बासुदियो मावलंकर, भारत का पिथम चुनाव इफ्थ सुकुमार सेन्द, भारत का पिथम मुक्षनयादीष, Justice हीरालाज, जेकानिया, भारत का पिथम गवर्नर जनर, Lord William बेंटे भारत का अंतिम गवर्नर जनर और पिथम वायस राइए, लौड कैनिया, भारत का अंतिम वायस राइए, Lord और सरवपल्ली राधा किष्णा भारत रतन से सम्मानित पिथम विदेशी नागरिक यह थे आपके खान अब्दूल गफ़ार खान भारत रतन से सम्मानित होने वाले पिथम विदेशी नागरिक थे खान अब्दूल गफ़ार खान ग्यानपीट पुरुसका से सम्मानित पिथ पिखने वाले एक लाड़ी अभी ने बिंदा 10 मीटर एयर राइफल में 2008 में बेटी संसत का सदस्त बनने वाला पिखम भारती है दादा भाई नौरो जी बारत में पिखम समाचारपत्य सुरूं करने वाला बैक्ती जैम से हिक्की भारत में पैंटिंग पेस का फिशलन करने व भारत की पिखम मुख नियादिस याद रखिए 1947 की बात हैं 29 सेप्टमबर 1907 एह नियाबारती सरोष हॉमी कपाडिया एसेच कपाडिया याद रखिए भारत सुतंत भारत में जन्मी थी हैं अंतराष्टी नियाले में पिखम भारती नियादिस अध्यक्ष थे डॉक्टर न नगेंद नागेंद सींग अंतराष्टी नियाले में पिखम नियादिस बैनेगल रामाराओ भारती राष्टी कॉंग्रेस की पिखम अध्यक्ष बेहम चंद बनरवी भारती राष्टी कॉंग्रेस की पिखम मुसलेम अध्यक्ष बदरूत नेंते अपची राष्टी 1913 में गीता अंजली के लिए दिया गया था बारत के पितम नोबल पुरुषकार बिजरीदा की बात करने तो सीवी रमन साहब बहुत की किछित में कि मैक्सिस अवर्ड पाने वाले पितम भारती है ऐ अचैर बिनुबा भावी सांफ इश्टालिन पुरुषकार प्रात करने वाला पितम भारती है शेफदीन कीछलू गोल्डेंड गिलोब अवर्ड जीदने वाला पितम भारती है ए आर रह्मान ICS में सफल होने वाला पितम भारतिय सत्यन नाट टेगोर अंतरिक्ष में पहुंचने वाला पितम भारतिय राकिस सर्मा थे कौंते राकिस सर्मा इंगलेश चैनल को पार करने वाला पितम भारतिय मेहर सेन थे पाकेस्टेट तराकी पितियोगुता जीतने वाला पितम भारतिय बैदनाथ बिनाव उक्सीजन के एवरेष्ट की चोटी पर पहुँचने वाला भारतिय सिर्पा अंग्त दोर्जी भारत का भिर्मट करने वाला पितम चीनी यास्त्री फायान मोगल दर्बार में आने वाला पितम अंग्रेजी हॉकिन्स भारत का भारत आने वाला पितम अमिर्की राठ्वती डिवाई डेविड आईजन हॉवर भारत आने वाला पितम बैटिस पिधान मंत्री हैराल्ड S. M. C. Milon भारत आने वाला पितम रोसी पिदार मत्री, निकोलाई ए बुल्गारिन बात करते हैं भारत में पितम पितम बोलती फिलिम थी आलमारा ये आपकी 1931 में, आरदे सर एराने भारत का पितम टेक्नी कलर्ज फिलिम जासी किराने, भारत का पितम 3D फिलिम, माई डियर कुट्टी चातन, भारत का पितम हाई स्पीड ग्रामीड प्रोडपेंड नेटवर्क की सुरुवाद इदुक्की केलल की बात की जारे पितम प्रायोजिस सीडियल हम लोग ये आपकी 1984 की बात है भारत का पितम समाचारपत की बात करें तो बंगाल गजट ए 1770 की बात है पितम महला रोजगार कार्याल हे जैपूर में भारत का पितम खुला विश्विद्याल हे अंत्विदिस खुला विश्विद्याल हे पितम ACI खिलकाई उजन दिल्ली मेंcionalं बारत का पितम विस्विद्याले, नालंदा विस्विद्याले, भारत का पितम दूर्जदर्शन के अंद, नई दिल्ली में, देश में पहली बार दूर्जदर्शन में रंगीन कारिक्रमों का पिसारन, 15 अगस्त 1982, पितम मूख फिलिम, राजा हर्ष्चन, निर्माता फाल की 1992 92 की बात है भारत का पितम परमाडू रियक्टर अरने मरंसरा पितम परमाडू भन्गी संब्स अगनी बहत का पितम आडवीकेंद इतारापुर में बात करते हैं भाइरत में सर्वादी कबारा लंबा उंच्छा यानि की सबसे लंबा पुल भूपैन हजारिका सेतु ब्रंपुत नदी पर डोला और सदिय घाट के पीछ यह भूपैन हजारिका वही व्यक्ति है जिन्हें भाधतरतन दिया गया है 2019 पेड़ा मुखर जी के साथ सबसे लंबा दूसरा सड़क पुल यह आपके बांदरा वर्डी सील सबसे लंबा तीसरा सड़क पुल मातमा गांधी सेतु पठना सबसे बड़ा पसुओं का मेला सौनपूर बिहार में लगता है सबसे उची मीनार को तुमीना दिल्ली में आपको बताना है कि किसने बनवाई थी से ठीका नीचे बताई लिखकर सबसे बड़ी जील बोलर जील जम्मू कस्मीर में सबसे मुचा गुर्तुयवां भागडावां पंजाब सबसे बड़ा रेगिस्तान थार राजिस्तान सबसे बड़ा गुफा मंदिर केलास मंदिर एलोरा सबसे बड़ा लीवरपुर या आपके हावडा बिरिच कोलकाता सबसे लंबी नहर इंद्रा गां में देखने कोई लेगा सबसे बड़ा चिडिया अगर ये भी आपका जी लोजीकल गाइडन कोलकाता सबसे बड़ी मस्चित जामा मस्चित दिल्डी सबसे उंची चोटी गौर्डविन ओस्टेन केटू सबसे लंबी स्टुरक चड़क ये जवाह सुरंग है 2.85 किलोमीटर ज सबसे अधिक बनोकाराच मध्विदेश और सबसे बड़ा कोरीडोर रामेशुरम मंदिक तमिलाली सबसे उच्छा जर्ना जोग या फे गर्सुपा करनाटक में सबसे लंबी सड़क ग्रेंट टैंक रोड सबसे उच्छा दरवाजा बुलंद दरवाजा सबसे लंबी नदी गंगा नदी सबसे बड़ा अजायब घर कोलकाता अजायब घर सबसे लंबा गुममच गोल गुममच वीजापुर में सबसे उची मोर्ती गौमते सोर करनाटक में सरवादिक बर्षा वाला इस्तान एविस्व में सबसे जानद बर्षा होती है यहां मासिन राम मीगाले में सबसे लंबी तड्रेखा वाला राच गुजरात है 16 सुकली मीटर सबसे लंबा समुदरी तडवाला मेरीना बिर्च चैन नई में इसे आप सुनते होगी कि बिहार का सोग भी कहा जाता ईसे सबसे बड़ी किंतिम जी गोविंत सागर भांगड़ा नागर सबसे गहरी नदी भांगेड़धी अलग नन्दा डेल्टा ना बनाने वाली सबसे बड़ी नदी नर्वदा ओतापी याद रखिए जो पश्चिम की वो नदियां बहती हैं और अप सागर में जाकर मिलती हैं यह एस्चुरी बनाती हैं क्या डेल्टा नहीं बनाती हैं जो बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं वो डेल्टा बना सबसे उच्छा हवाई पतन ले लद्दाग में सबसे बड़ा राजिस्थान राज्च छेतपल के इसाब से राजिस्थान है सबसे बड़ा जिला कच्छ गुजराथ सबसे तेज चलने वाली टरेन्ट गतिमान एक्सप्रेस सबसे अधिक आवादी वाला सहर मुंबई महराश् सबसे लंबा रेल माढ डिपूगर से कन्याक मारी सबसे बड़ा पिराक्तिक वंदरगा मुंबई महराश्ट सबसे लंबा राष्टिय राजमाग एनेच सेवन बराड़सी से कन्याक मारी सबसे लंबी तडरेखा वाला राज गुजराथ देखी चुले के हालो यह आपका 1663 किलोमीटर लंबी है इसकी तटरेखा खारे पानी की सबसे बड़ी तटिय जील की बात करनेच चिलका जील उडिशा में देखने को मिलेगी मीठे पानी की सबसे पड़ी जील बोलर जील यह आपको जंबू कस्मीर में देखने को मिलेगी बारत की सबसे लंबी सायट नदी यूमना नदि, धच्छन भारत की सबसे लंबी नदि, गोधबरी, सबसे लंबा बाद, हिराकुंड बाद, उड़िसा, भारत का सर्वोज सौर सम्वान, परम्बीर चक्र, भारत का सर्वोज सम्वान, भारत ततन, सबसे बड़ा गुरुद्वारा, सुर्डमंदीर, ही निक का जनमें देवस हो गए सत्यन दनाद बॉस एकजन मरी कि इनका जनम देवस मनाए जाता है इनका जनम हुआ था आपका 1894 से उन्नीस चौत्तर तक इनकी जिन्दिगी रही है इन्हें आप देख लेन स्वामी वेवेकानंद 12 जनमरी को इनकी जनम देबस मनाय जाता है सुवाश्यन बॉस्ट तेज जनमरी लाला लाजपत्राय 28 परवरी डॉक्टर जाकिरूम ट्रेंड 8 परवरी स्तरोजनी नाइडू 13 परवरी रामकिष्ण परमंस 20 परवरी गुरू रवीदास 15 परवरी स्वामी दयानन सरसुती 24 परवरी उसके बास स कि वी रमन 28 परवरी को मुरार जी देशाई 29 परवरी आप जानते हैं कि 28 परवरी को बिग्यान दिवस के रूम में भी मनाय जाता है मुरार जी का नाम याद रखिए इनका चार साल में एक वार जनम दिवस मनाय जाता है क्योंकि आप जानते हैं कि 29 परवरी चार साल में एक किते आयन 9 प्रेल, डॉक्टर बी आर अम्वेड कर 14 प्रेल, सर सेयद एहमद खान 17 प्रेल, सत्य जीत राय दो मई, मौतिलाल नहिरू 6 मई, रवेन नाट्य गोर 7 मई, गोपाल किष्न गोकले 8 मई, और चत्पती सिवाजी 12 मई, क्वेन का जनम दिवस मनाय जाते हैं, फिर आप पंत सावरकर 28 मई, स्यामा पिसाद मोकरजी 6 जून, क्वेन पनिकर 21 जून, डॉक्टर बिधान चंदराय, एक जुलाई डॉक्टर्स दिवस के रूमे भी मनाय जाता हैं, इनी की नाम पर, ठीकर, कामराज नडार 15 जुलाई, बालगंगा धर तिलक 23 जुलाई, मुनसी प्रे 19 अगस्त, राजी ब्यांदी 20 अगस्त, ध्यान चंद 19 अगस्त, राष्टी खेल दिवस के रूम में भी मनाय जाता हैं, इनके जनम दिन को, यह बता चुका हूं कि MPPSC में बहुत बाल कुश्चन्स बन चुका हैं, और MP में इससे कई कुश्चन आ चुके हैं, कई परिक्षा दादा भाही नौरू जी, 4 सेप्टमबर, डॉक्टर सरपली दादा कृष्चन, 5 सेप्टमबर को अब चानते हैं कि इनके जनम दिवस को, सिक्छक दिवस की रूम में भी मनाते हैं, गोविंद बल्दब पंथ, 10 सेप्टमबर, बिनुबा भावी, 11 सेप्टमबर, दीन दया दिवस 2 अक्टूबर को और लाल बहादुर भी सास्त्री का भी 2 अक्टूबर को, यानि कि दोनों लोग 2 अक्टूबर को बैदा हुए, मेगनाचा 6 अक्टूबर, जैपिकास नारायन 11 अक्टूबर, लाला हर्दयाल 14 अक्टूबर, सरदार बल्लब भाई पठल 31 राजिन पिसाथ 3 अक्टूबर, स्री राजगोपालाचारी 10 अक्टूबर, सुबह मन्यां भारती 11 अक्टूबर, स्री नेवास रामारुज, 22 अक्टूबर, चरन सींह 23 अक्टूबर, मदन मुहल मालविये 25 अक्टल विहारी वाच्पई 25 अक्टूबर, गौतम बुद, बैस गौतम बुद का 563 इसापूर में जनम हुए था, 483 मिन की मित्ति हुई थी, वैसाक पूरिमा के दिन, याद रखे, गौतम बुद को वैसाक की पूरिमा के दिन, जनम हुए, मित्ति हुई वैज्ञान परापती भी इसी दिन हुई थी, फिर आपके भगमान राम, चैद सु रवियोल अब बल्ले की बारवी तारिकों, गुरु नानक कार्टिक पूरिमा, गुरु गोविन सिंग, पूच सुल्क सब्तमी, काली दास, कार्टिक सुल्क कादसी, कभीर दास, जेश्ट पूरिमा, और सुर्दास, बैसाक सुल्क दसमी, तोजसी दास, सेवन सुल्क सब्त दिन्हें और यह व्यक्ति यानि कीकारोत व्यक्ति सादी ने कितान की स्थापना मुधितलाल नहीं नहीं, जर्मन समराज की स्थापना Count विसमार्ट, भारत में कम्निष्ट पार्टी की स्थापना MN, रॉय, इसलाम धर्म की स्थापना मुहमत साथ, रेड सर्ट्स की स्थापना Gary Valti, अमेरिका में दास्पिता का उन्मुलन, अब्राहिम लिंकन, इनके बारे में बात करेंगे कुछ द याद रखिए एक बार इनकी आखमकता जरूर पढ़िये स्थापना की, अगर टाइम मिले तो, इंडियन एसोसियेशन, सुरेंदनाट वणरजी, बारती राष्टी कॉंग्रेस, एवो हुं, सर्वेंट आप स्थाइटी इंडिया सोसाइटी, गौपाल किष्ण गोकले, मु अब्दूल गफार खान, फर्वर्वर्विलो, सुभाष्चंद बोस, साइंटिपिक सोसाइटी सरसेयद अहमद खान, भक्ति आंदूलन, चेतन महापिर्गु, दीन एललाई, अकवर, ब्रह्मा समाच, राजा राम मुहन राय, आय समाच, स्वामी द्यानन्द सरसुती, सिक अधिक धरम, गुरु नानक, प्रात्म, प्रात्न समाच, के सव चंद सेंट, सक संबत, कनिस्क, बिदवा विवार, इसवर चंद बिद्या सागत, नियादर्सन, महिसी कोतम, सांक दर्सन, महिसी कपिर, योगदर्सन, महिसर पतनजली, रामकृष्ण मेसन, स्वामी बिवेकन सत्य पिथा की समाप्ती, बिलियम बेंटिक, राजा राम मुहन राई 20 में सामिल थे, ठीक है, असायू आंदूलन, मातमा गांधी, खालसापंद, गुरु गोवन सिंग, गदर पाटी की स्थापना, लाला हर दियाल, ये भी कई बार कुश्चेंज बन चुका है, भूदान स्थापना वेडन फावेल, रूसी करांती के जनक निकोलाई लेने, अपरमक ब्यक्तियों से संबंदित इस्थान है, ये इस्थान हो गया है, और ब्यक्ति का जनमाल लीजिया, जो भी रहे, ये इस इस्थान से संबंद रखती है, तलबंडी, गुरु नानक, कोर्शी का सेंट हेलेना, नेपोलियन, जेरूसलम, इसा मसी, कपिल वस्तु, बोध गया, लुम्मने, कुसी नगर, गौतम बुध, तीन मोर्ति पपन, जवाहलाल नहरू, मैसिडोनिया, सिकंदरिया, ए सिकंदर महान, मक्का मदीना, महम्मत साहब, टैप लगर, ए नेलसन, वाटलू, नेपोलियन, बार्दोली, सर्दाल, बल्लभाई, पटेल, चित्तोडगर, थल्दी गाटी, महरान पिता, पोरवंदर सामरमती, फीनेक्स, मादमा गांदी, जलियावाल अब बाग, ए जनरल डायर, पावनार आस्रम, आचार विनोबा भापि, बैलूर, स्वामी, रामकिष्ट परमन्स, फतेवर सिकरी, अखवर, औरेविले, अर्विंद गोस, सदाकत तास्रम, डॉक्टर राजन पिसाथ, आनंदवन, बाबा आम्टे, पिरमुक व्यक्तियों के उपनाम है, किंग मेकर, अल अब बार्विक, फादर अब इंगलिस पोईटरी, जियोफ्र जोफ्री चोसर, माडम और अडली, यस, जोन आप आर्ट, अल कांडिली, क्रांशिक्को, फ्रेंका, लेदी विद दा लेंप, फिलोरेंस, नाइट ट्रेंगल, डिजर्ट फोक्स, इर्विन रोमेल, मन अब बंड और्र, आर्टो, बान बिसमार्क, मैडन क्वीन, क्वीन ग् बिग बर्ड, जोएल, गार्नल, मास्टर विलास्टर, विवियन, रिचर्ड, हुमन लोको मोटिव, एमिल, जेट पक, एमिल, जेट पक, सोपरकेट, किलायु लायड, माताहरी, गर्दोड टेली, करनल, दिली बेंग सर्कर, मार्क ट्विन, सेमुल लॉंग, हर्ण, किलाय। ग्रेंड, ग्रेंड, ओल्ड मैन अब बेटन, बिलियम एवार्ट, ग्लेंड, ग्लेड स्टॉन, वार्ड, बार्ड ओप एवन, बिलियम सेक्सपीर, के ओप के, वीचनर ओप खार्थूं, लीकवाल, पाल एस वख, पिले ब्लेक डायमट, एडसन अराटिज डी, नांसी मत्मा गांदी के पांचवी पुत, जमना बसात बजार्श थे, राजिस्थान की मरू कोकल्या, गवरी देवी, राजिस्थान के गांदी, गोकुल भाई, बट, बागड के गांदी, भोगिलाल, पंड्या, स्वामी बेवेकनन, नरेंद, नादध, इनका कई बार यही नाम पूँच लिया गया, इनका बच्पन का नाम था, लेटिल मास्टर सुनील गवसकर, हर्यारा के हरीकेन, कपिल देव, हौकी के जादूर द्यान चंद, दिलीप कुमार यूसुप खान, नर्गिस जद्दन भाई, गुजरात जनक, रभी संकर महराज, बिद्रोही कभी, काज नजरूल इसलाम, बिद्यासागर, इस सुर्चंद, इस सुर्चंद बंदोपाद्या, बंगाल का बाद, आसूत तोस मुखर जी, देश परिये, यतिन्द मोहन सेन गुप्त, लोग परिये, बाल गंगाधर तिला, मात्मा बापु राष्ट पिता, नेकेड फकीर, नंगा फ संदू चितरंजाद दास, अन्ना, सी एन, अन्ना दुरे, सी आर, या फिर राजाजी, चकवर्ती, राजगुपालाचारी को कहते हैं, चाचा, पंडित जी, जवाहलाल लहरू को, जेपी, फिर्या, लोक नायव, जैबेकाश नारायन को, सांती पुरुष्ट, लाल माल भी है, इस पेरो, मेजर जनरल राजेंदर सेंगी जी, सेरे कस्मीर, सेक मुझ्मद अब्दुल्ला, भारत कोकिला, सरोजिनी नायडू, आंदकेसरी, टी पिकासम, टीटी के, टीटी किष्णम माचारी, लोविपुर्ग सर्दार, बल्ला भाही पटिल, बंगबंदू, स एक ख्वाजा, मुनुद्दीन चिस्ति, महमूद एलाही, सेक नजामुद्दीन अलिया, भारती इतियास के निप निर्माता, सियद बंदू, अब्दुल्ला खाँ, हुसेन खाँ, अली खाँ, हुसेन अली खाँ, तूतिय हिंद, अमीर कुसरो, भारती पुना जागरन की प बुद्गुप्त, भारत का सेक्सपियर, महकवी, कालिदाज, लाख बख्स, कुतुब बुद्धीन, एवक्को, पंजाब का टेगर, पूरन सिंग्को, पंजाब का टेगर किसी कहते हैं, पूरन सिंग्को, फर आपकट, कूब, बिम्पू, केवी, कुटपप, निराला, सूर्गांत्रपाटी निलाला, अग्रे, सचिदानन्द, हिरानन्द, वात्सायन, आधुनिक मीरा, स्तिरिमती महादेवी बर्मा, सही दे आजम, सल्दार भगस्ति, गैंड ओल्ड मैन ओप इंडिया, दादा भाई नोरोजी लाल बाल पाल, लाला लाज पत्राय बाल गंगधर तिलक, बिबिन चंद पाल, अंकल हो, होच ची मिन, लिटिल कार्पूरल, और मैन ओप डिष्टिनी, नेपोलियन बॉनापार्ट जी बी एस, जोर्ज वाइनाड सो, बिजोर्ड ओप दा नोर्थ, वाल्टर इस्कोर्ट, ग्रेंड कॉम्पनर, यंगर पेट, फिवर एडॉल पेटला, बात्साय खान, सिमाद गांधी, खान अब्दुल गफार खान, बिलेक गांधी, माइटिन लूथर किंग जुनियर, फ अब बचते हैं प्रमुक ब्यक्तियों की समाधी स्तर, इनसे भी आपके डारेक्ट कुस्चन्स कई बार पूँच लिए गए, राजगाट किसे संबंदी थे, इनकी समाधी स्तर है, यह मातमा गांधी साब की, सांतिवन, जबालल नहरू, बिजय गाट, लालबादो सास्तरी, सक्ति इस्तल, इंद्रा गांधी, किसान गाट, चौदरी चर्ण सिंग, अभै गाट, मुराजी देशाई, बिरभूमी, राजीब गांधी, समता इस्तल, जग जीवन राम, एकता इस्तल, ज्यानी जैल सिंग करम भूमी, करम भूमी, संकर्दयाज सर्मा, जन्नायक, चंद सेकर, इस्मेति स्तल, इंद कुमार गुजराय, संगर सिस्तल, देवी लाल, नारायन गाट, गुलजारी लाल लंदा, चैत भूमी, बियार अमिड कर, महाप पुरयान गाट, यानी मडी कर्ड का गाट, इनके बारे में हम लोग पीछे पड़वी चुके अच्छे से, फिर है आपका, पिन कोड या डाक सूचना अंग, डाक पिन कोड छे अंगों का होता है, कितना है, छे अंगों का, इस पेकार पहला जो अंग होता है, छेत को, छेत से सम्मन्दि, दूसरा अंग उप्छेत, त तीसरा अंतिम तीन अंग, बितना डाक घर की होते हैं, ठीक है, फिर आपके जन सचार, आजकल दिल्ली से हिंदी में पिकासित होते हैं, आजकल योजना, कुरूचेत, रोजगार, समाचारपत, बाल भारती, इस सभी पिकासन बिभाग, सूचना पिसान मंत्रारे द्वारा, रेल बंदू, रेल मंत्रारे, दैनेक जागनन, कानपूर, बनारस, पटना लखनव मेरट, गोरखपूर से, जनसक्ता, कोलकाता, दिल्ली, मुंबई, जन्डीगर, नावहराट टाइम्स, मुंबई दिल्ली, हिंदोस्तान टाइम, दिल्ली, पटना लखनव, मुझभ राजिस्थान, पत्तिका, जैपुर, बंगलोर, नई दुनिया, इंदोर, जैपुर, दैनेक बासकर, भोपाल, दिल्ली, एक बात याद रखिए, अगर वैसे आप जानते हैं कि सेल सर्विस में तयार ही गर रहें, तो आपको दाहिंदू मिल जाए, तो आरे इंडियन एक्स स्थिती ठीक हो, लेकिन अगरे जी के अंकिवार पढ़ने में बहुत टाइम लगता है, और समझ भे भी नहीं आता है, तो आपके लिए सबसे अच्छा है, दैनिक जागरन, दिल्ली एडिशनल इसका लीजे, राष्टी संस्करण दिल्ली, और ये आपके लिए बढ़ी टीक है, तो इसे ही बढ़ा करिएगा, ये आपके पाद जनस्त्या की सोगदा है, तो दूसरे नंबर पाद जनस्त्या को भी पढ़ सकते हैं, भारत की पिरमुख समाचार एजन्सियां, PTI हिंदी में भासा में, ए भारत में, UNI हिंदी भारता भारत, समाचार भारती भारत, हिंदुस्तान समाचार भारत, इंडियान नियूज सर्विस भारत, इंडियान नियूज एंड फीचर एलाइन्स भारत, यूनिवर्ता भारत, इस तरह से आप सोचिए कि किरान सामान ग्यान का एक बहुत बड़ा हिस्सा लगबग खतम हुचवा है, एक टॉपिक बचता है छोटा सा, खेल कून, इससे भी क्योंकि आपके कुश्चेंस हरवार आप देखते हैं, इससे बहुत कूचे जाते हैं, तो यही टॉपिक बचता है, तो इसे हम आगे बात करेंगे